हाँ जी। <clears throat> गुड मॉर्निंग। चलो जी, अब स्टार्ट करेंगे हम लोग रिवीजन। और रिवीजन जो होगा, सबसे पहला चैप्टर उठाने जा रहे हैं डेरिवेटिव्स। सबसे ज्यादा जो पूछने वाली बात ये थी कि सर रिवीजन जो आप करवा रहे हो, क्या उसमें स्टडी मैट के सारे क्वेश्चंस कवर है? यस। बेसिकली जो क्वेश्चंस उठाए गए हैं वो उठाए गए हैं मेरी एग्जाम ओरिएंटेड बुक्स। तो जिन बच्चों ने एग्जाम ओरिएंटेड बुक्स परचेस कर लिया, सॉरी एग्जाम ओरिएंटेड बुक्स किया होगा, कभी भी किया होगा, उन लोगों को notes, proper PDF, print out लेने की जरूरत नहीं है। उन्हें बस एक काम करना है कि बुक्स ओपन करना है और बुक्स के साथ साथ आपको कॉपी, और कॉपी में जो सॉल्व किया है वही मैं यहाँ आपको करवाने वाला हूँ। अगर आप एग्जाम ओरिएंटेड बुक्स आपके पास है तो एग्जाम ओरिएंटेड बुक्स में जो क्वेश्चन नंबर होगा वही क्वेश्चन नंबर यहाँ लिखा होगा, जो एग्जाम्पल नंबर होगा वही एग्जाम्पल नंबर यहाँ लिखा होगा। ठीक है जी, ठीक है। तो पहला चैप्टर। अच्छा, यहाँ वो भी बच्चे हो गए जिन्हें ऐसा लगता है कि यार डेरिवेटिव हमने कभी पढ़ा नहीं है और चलो समझ लेते हैं, आइडिया भी हो जाएगा कि सर कैसा समझाते हैं कॉन्सेप्ट्स। और अगर ऐसे बच्चे हैं जो डेमो देख रहे हैं तो रिवीजन कभी डेमो नहीं होता। मैं यहाँ आपको कोई कॉन्सेप्ट नहीं करवाऊंगा, मैं आपको याद करवाऊंगा, मैं आपको जो पहले पढ़ा हुआ बस वो याद करवाऊंगा। तो ऐसे बच्चे जो डेमो देखने आए वो प्लीज यहाँ मत देखो, यहाँ कुछ समझ में आने वाला नहीं है। समझ में उन्हीं लोगों को आएगा जिन्होंने एक ना एक बार कर रखा है। ठीक है जी, तो हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं भगवान का नाम लेकर और चैप्टर का नाम है डेरिवेटिव्स। सर डेरिवेटिव क्या होता है? एक सेकंड, मुझे ऐसा लग रहा है लाइटिंग ज्यादा है, इसको मैं थोड़ा सा कम कर रहा हूँ, आपको पढ़ने में ज्यादा समस्या, आपकी, आपकी आंखों पे ज्यादा फर्क नहीं पड़ना चाहिए। डेरिवेटिव क्या होता है, डेरिवेटिव की डेफिनेशन क्या है, क्या ये एग्जाम में पूछेगा नहीं, क्या कभी पूछा है नहीं, क्या कभी पूछने वाला है नहीं। तो डेरिवेटिव है क्या, डेरिवेटिव है क्या, ये हमारे काम की चीज नहीं है। डेरिवेटिव ये सब आपकी कॉपी में लिखा हुआ है। आप एक काम करो, जिन लोगों ने प्रिंट आउट नहीं ले रखा कॉपी खोल लीजिए, कॉपी या बुक्स कहीं ना कहीं लिखा होगा। डेरिवेटिव को हमने दो पार्ट में बांट रखा है, पार्ट नंबर वन जिसका नाम है ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट और part number two future contract. Forward भी लिखा है, फॉरवर्ड हमारे काम का नहीं है, दो ही पार्ट में पढ़ना है, एक है ऑप्शन और दूसरा है फ्यूचर।
ज्यादातर क्वेश्चन कहाँ से आते हैं सर? ज्यादातर क्वेश्चन जो आते हैं वो option contract, sorry future contract से आते हैं। हालांकि ऑप्शन पढ़ना जरूरी है, ऐसा नहीं है कि ऑप्शन से क्वेश्चंस आए नहीं है, बहुत सारे क्वेश्चन आए। तो सर सबसे पहले स्टार्ट कहाँ से करेंगे? सबसे पहले स्टार्ट करेंगे हम ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट से, और ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट में पहले बात करेंगे बेसिक्स की, फिर बात करेंगे वैल्यूएशन में, और फिर बात करेंगे ऑप्शन स्ट्रेटेजी। दो पार्ट करना हमको डेरिवेटिव। डेरिवेटिव से डरने वाली बात नहीं है। बहुत सारे बच्चों का ये भी कहना क्या हम डेरिवेटिव छोड़ सकते हैं? क्यों छोड़ोगे यार, क्वेश्चन है ही नहीं है डेरिवेटिव में कुछ कि छोड़ दीजिए आप। बिल्कुल आसान चैप्टर, बिल्कुल ईजी। एक बार आप मेरे साथ साथ टाइम बिताइए, आपको समझ में आ जाए। तो हम स्टार्ट कर रहे हैं डेरिवेटिव। डेरिवेटिव में हम बात किसकी कर रहे हैं? ऑप्शन। एक पार्ट ऑप्शन, एक पार्ट फ्यूचर। तो बात करते हैं ऑप्शन की। सर ऑप्शन दो टाइप के होते हैं ना, कॉल ऑप्शन, पुट ऑप्शन। हाँ ये जरूर समझाऊंगा, यही तो मुझे याद करवाना है आप। तो चलो बात समझने, सबसे पहले बेसिक्स और ऑप्शन का डेफिनेशन क्या है क्या नहीं है, बुक का डेफिनेशन क्या है, इससे हमको मतलब नहीं है। तो आप जरूर मतलब किससे सर? मतलब बड़ा सिंपल सी बात है, मैं बहुत सिंपल लैंग्वेज में समझाऊंगा, मैं वो नहीं समझाऊंगा जो पहले एग्जांपल, एक रफली आइडिया दे रहा हूं। एक पर्सन है जिसका नाम क्या है? राम। आज शेयर का, रिलायंस का शेयर, वही वाला एग्जांपल सर, आज कितना है? 400 प्राइस। रिलायंस के शेयर का आज 400 रुपए प्राइस है, और राम को ऐसा लगता है कि आज से 3 महीने बाद शेयर का प्राइस 500 हो जाए। आज से 3 महीने बाद, आज प्राइस है 400, 3 महीने बाद 500 रुपए हो जाए। राम को प्रॉफिट कमाना है तो कैसे कमा सकता है सर? सिंपल सी बात है, आज शेयर खरीद के रख लीजिए, कितना रुपए लगेगा आज? 400। आफ्टर 3 मंथ्स हम कितने रुपए में बेच देंगे? 500 में बेच देंगे। सिंपल सी बात है, राम को कितने का प्रॉफिट हो जाएगा? 100 रुपए का प्रॉफिट हो जाएगा। लेकिन एक समस्या भी है, आज शेयर खरीदने पे आज हमारे पास से कितना जाएगा? 400, ठीक है। <laughs> दूसरी बात, हमें उम्मीद है, राम को उम्मीद है कि 3 महीने बाद शेयर का प्राइस 500 हो जाएगा, लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है ना कि 300 हो सकता है। यस, 500 हो जाता है तो राम को कोई समस्या नहीं है, पर राम को एक बात का डर भी है, और डर किस बात का है? दो चीजें की समस्या, इसलिए ऑप्शन आया। एक समस्या है कि आज की आज में बहुत सारा पैसा लगाना पड़ेगा, 400। दूसरी जो समस्या वो ये है कि अगर प्राइस कम हो गया तो राम बर्बाद हो जाएगा, राम को लॉस हो जाएगा, कितने का? 100 का। और क्या 300 प्राइस नहीं हो सकता? हो सकता है, ये भी तो एक प्रॉब्लम है। और राम ये दोनों प्रॉब्लम से बचना चाहता है। तो सुनो हुआ क्या, अब, अब समझना, अब समझने वाले, राम इन दोनों प्रॉब्लम से बचना चाहता है। तो ये कौन है सर? ये है राम।
और एक पिक्चर में आया जिसका नाम है श्याम। मैं कॉन्सेप्ट्स पे बहुत ज्यादा नहीं जाऊंगा, मैंने पहले भी कहा था, पर इसका मतलब यह नहीं है कि मैं हवा में पढ़ा दूं। चलो, राम कहता है भाई आज प्राइस कितना, आज प्राइस है फोर। राम ने ये जो भी समस्या है वो किसको बताया, श्याम से बताया। श्याम ने कहा सुनो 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 राम, आप मुझसे एक रिसिप्ट खरीद लीजिए, रिसिप्ट, और ये रिसिप्ट की कीमत कितनी है, रिसिप्ट की कीमत है बीस रुपए। ठीक, किसने कहा, राम। राम बेच रहा है, क्या बेच रहा है, एक रिसिप्ट, और उस रसीद और उस रिसिप्ट में लिखा हुआ है, एक रिसिप्ट कौन खरीद रहा है, राम खरीद रहा है, बीस रुपए देखिए। और वो रिसिप्ट में क्या लिखा हुआ है, रिसिप्ट में ये लिखा हुआ है कि देखो राम, आज अगर शेयर का प्राइस चार सौ तो नहीं, एक दूसरा प्राइस लेते हैं फोर वन जीरो, अगर फोर वन जीरो से ऊपर चला जाएगा आज से तीन महीने बाद, मान लो आपको लग रहा है ना कि प्राइस बढ़ेगा, चलो बढ़ जाता है, आप मुझसे एक रिसिप्ट खरीद लीजिए बीस रुपए का, अगर शेयर का प्राइस फोर वन जीरो से ऊपर जाता है, मान लो जितना भी ऊपर जाता है, सपोज फाइव हंड्रेड हो गया, तो बोलो डिफरेंस कितना आ गया, बोले आपको लग रहा था ना कि प्राइस बढ़ेगा, हमने कहा हाँ, तो बढ़ा तो बढ़ गया ना, यस, और कितने रुपए से बढ़ा सर, ये तो नाइन्टी रुपीज से बढ़ गया, तो बोले इस कंडीशन में हम आपको नाइन्टी रुपीज दे देंगे, बात खत्म। It means Ram का टेंशन खत्म। राम को मालूम है यार, राम को शर्त ही तो लगी है और लॉटरी लगाया। अगर मैं कहूं राम ने एक लॉटरी लगाया और लॉटरी की टिकट कितने की है, बीस रुपए की, इसको कुछ बोलते हैं, लॉटरी की टिकट का प्राइस को हम क्या बोलते हैं, प्रीमियम। राम ने प्रीमियम दिया किसको, श्याम को, और खरीद लिया। क्या खरीदा, लॉटरी का टिकट। और लॉटरी कब लगेगी राम को, जब प्राइस बढ़ेगा, और प्राइस बढ़ गया, फाइव हंड्रेड हो गया, तो फटाफट से जाएगा श्याम से नब्बे रुपए ले लेगा, बात खत्म। नो डाउट इसके लिए उसको बीस रुपए देने पड़े। सर अगर प्राइस, प्राइस, प्राइस सिक्स हंड्रेड हो गया तो फिर कंपैरिजन करो, अब तो भाई वन नाइंटी का फायदा। तो राम श्याम जाएगा कब, आज नहीं जा सकता, तीन महीने बाद, क्योंकि ये प्राइस तीन महीने बाद का है, और वन नाइंटी ले लेगा। सर अगर प्राइस थ्री हंड्रेड हो गया तो, तो यार राम को लग रहा था कि प्राइस बढ़ेगा, लेकिन प्राइस कम हो गया, अब तो लॉटरी लगी नहीं, लॉटरी लगी नहीं तो कोई दिक्कत नहीं, गया तो कितना गया, बीस ही तो गया प्रीमियम का, that's it, और कुछ नहीं है ऑप्शन। ऑप्शन में क्या है, ऑप्शन में कुछ नहीं है। ऑप्शन में आप एक लॉटरी का टिकट खरीद रहे हैं, जो लॉटरी का टिकट बेच रहा है उसको आप क्या बोलते हो सर, उसको हम बोलते हैं ऑप्शन राइटर या ऑप्शन सेलर, सेलर भी बोल सकते हैं, ऑप्शन सेलर। ऑप्शन जो लॉटरी का नाम है उसका नाम है ऑप्शन, ऑप्शन। अच्छा सर ये ऑप्शन बेच रहा है और बदले में जो देना पड़ रहा है ना पैसा, उसको बोलते हैं प्रीमियम, इसको बोलते हैं ऑप्शन सेलर। और सर इसका नाम क्या है, इसने लॉटरी की टिकट होल्ड करके रखा है, इसलिए इसको बोलते हैं ऑप्शन होल्डर, या फिर इसको क्या बोलते हैं, इसने लॉटरी की टिकट खरीदा इसलिए इसको ऑप्शन बायर बोलते हैं। मुद्दे की बात ये, और सर ये जो प्राइस है इसको क्या बोला जाता था, इसको बोला जाता था सर एक्सरसाइज प्राइस, या इसको बोलते थे स्ट्राइक प्राइस, एक ही मतलब है दोनों का। और बदले में जो दिया जा रहा है वो कब दिया जाएगा, लॉटरी की टिकट आज, आज खरीद रहे हो तो प्रीमियम आज देना पड़ेगा। और ये प्रीमियम किसको मिल रहा है, इसको, श्याम को, ठीक है। और बहुत सारी बातें हुई थी इस पे कि सर श्याम को क्या फायदा है, तो लॉटरी की जो लॉटरी खिलवाता उसको क्या फायदा, सेम ही तो है और कुछ नहीं, और ज्यादा डिस्कशन में इसको नहीं कर सकते। और सर इसको लग रहा था राम को कि प्राइस बढ़ने वाला है, और उसने जो ऑप्शन खरीदा, इस टाइप के ऑप्शन को कौन सा ऑप्शन बोलते हैं, कॉल ऑप्शन। तो कॉल ऑप्शन का मीनिंग क्या है, कॉल ऑप्शन का कुछ मीनिंग नहीं है। कॉल ऑप्शन का मीनिंग बस इतना है कि भैया हमने लॉटरी की टिकट खरीदा है और लॉटरी कब लगेगी, जब प्राइस बढ़ेगा, और वो जो पैसा गया वो गया बीस रुपए, ठीक है। हालाँकि राम की बात करो, अगर लॉटरी की टिकट जो खरीदा है अगर प्राइस 500 हो जाता, काम की चीज है यहां सुनना है, अगर प्राइस सर 410 से बढ़ना चाहिए, अगर 410 से बढ़ गया 500 हो गया, तो राम को तो पैसे मिल जाएंगे, किससे, श्याम से कब मिलेंगे, आज से तीन महीने बाद, क्योंकि तीन महीने बाद की लॉटरी थी। सर 90 रुपीज मिल जाएंगे। इस 90 को कुछ बोला जाता है, यस इसको बोला जाता है gross pay off, gross pay off. पर इसको नेट प्रॉफिट नहीं बोलूंगा। 90 मिला मुझे किससे, श्याम से कब मिला, तीन महीने बाद, पर उस 90 मिलने के लिए मुझे खर्च भी तो करने पड़े सर बीस रुपए। तो अगर मैं कहूं नेट प्रॉफिट या नेट पे ऑफ, पे ऑफ बोला जाता है, नेट पे ऑफ कितने का है, तो नेट पे ऑफ है सत्तर रुपए का, नब्बे का फायदा, बीस रुपए घटाने के बाद सत्तर रुपए आ गए, इसको बोला जाता है नेट पे ऑफ। ठीक, ठीक है। राम ने कहा सुनो राम, सुनो श्याम, आप ऐसा वाला भी लॉटरी बेचते हो कि अभी मैंने क्या लॉटरी में क्या लगाया था, क्या बोला था कि प्राइस बढ़ेगा, क्या मैं ऐसा भी लॉटरी का टिकट खरीद सकता हूं जिसमें मैं शर्त लगाऊं कि प्राइस कम होगा? श्याम कहते हैं हाँ वैसा भी खरीद सकते हो। अच्छा सर फिर से हो जाए क्या, फिर से हो जाए, ये समझाना जरूरी है क्योंकि ऑप्शन में टोटल कॉल और पुट ही करवाने वाला हूं, मैं कुछ नहीं करवाने वाला हूं, इसलिए थोड़ा समझ। सर हमें तो कॉल और पुट पता है, जिन्हें पता है बहुत है, फास्ट फॉरवर्ड करो, वैसे भी आप कर रहे हो। अच्छा सर फिर से राम और कौन सा पर्सन था? श्याम। और श्याम से इस बार मैं लॉटरी की टिकट खरीद रहा हूं कि प्राइस 410 से कम होगा। ये वाली लॉटरी की टिकट आप मुझे बेच दीजिए, बदले में मैं पैसे देने को तैयार हूं, और हो सकता है पैसा अलग देना पड़े, पांच रुपए ही देना पड़ा, हो सकता है अलग। अच्छा, लेकिन इस बार मेरी लॉटरी कब लगेगी? जब प्राइस 410 से ऊपर। ये इसका नाम क्या है? इसका नाम वही रहेगा क्योंकि यही तो लॉटरी की टिकट बेच रहा है, तो इसका नाम ऑप्शन राइटर ही रहेगा और इसका नाम ऑप्शन बायर ही रहेगा। और सर प्राइस अगर हो गया मान लो, मान लो 300, तो बोलो लॉटरी लग गई, हम तो चाह रहे थे कि कम हो जाए, कितना? 110। इसको क्या बोला जाता है? ग्रॉस पे ऑफ। उसमें से 5 माइनस कर देंगे तो 105 का फायदा, इसको बोला जाता है नेट पे ऑफ। और सर अगर प्राइस 500 हो गया, हम बोल रहे थे कि कम हो जाएगा, बढ़ गया, बढ़ गया तो हम लॉटरी जाएगी नहीं, हमारी लॉटरी नहीं लगी, हम कहेंगे हम ऑप्शन एक्सरसाइज ही नहीं करेंगे। अगर प्राइस कम हुआ और हमने कहा था कम ही होने का शर्त लगाया तो हम ऑप्शन एक्सरसाइज करेंगे। अभी हम ऑप्शन लैप्स कर देंगे, लैप्स ये लैंग्वेज यूज करूंगा मैं, लैप्स एक्सरसाइज। अच्छा, जो गया गया, कितना गया? 5। इसका नाम ऑप्शन होल्डर, लॉटरी की टिकट होल्ड करके रखा है, इसका नाम ऑप्शन राइटर या ऑप्शन, ऑप्शन मतलब लॉटरी की टिकट बेचने वाला, ऑप्शन राइटर का मतलब लॉटरी की टिकट बेचने। ठीक है सर। और प्राइस कम होने के लिए जो शर्त लगाते हो उसको क्या बोलते हो? उसको बोला जाता है पुट ऑप्शन। बस। तो सर मुद्दे की बात यह है, दो टाइप के ऑप्शन होते हैं, एक का नाम होता है कॉल ऑप्शन और एक का नाम होता है पुट ऑप्शन। ठीक है सर, चले जी आगे। यस चल रहा है, थोड़ा सा रिलैक्स करो, चल रहा है, थोड़ा समझाना पड़ेगा ना तभी मजा है। Call option, put option, call option तो बात करें जल्दी जल्दी से। यस, ये डेफिनेशन आपके काम की नहीं है, दो पार्टी होती है, ऑप्शन होल्डर ऑप्शन वो समझा दिया, नहीं भी पढ़ोगे तो चलेगा, ये आने वाला नहीं है एग्जाम। ठीक है, हमारे काम की चीज क्या है? हमारे काम की चीज है कि ऑप्शन कितने टाइप के होते हैं, एक होता है कॉल और एक होता है पुट। कॉल ऑप्शन का राइट टू बाय और पुट ऑप्शन का राइट टू सेल, ये हमारे काम की बात नहीं। कॉल ऑप्शन मतलब हम लॉटरी की टिकट खरीद रहे हैं, किस बात की लॉटरी की प्राइस बढ़ेगा। पुट ऑप्शन मतलब लॉटरी की टिकट खरीद रहे हैं, किस बात की लॉटरी की प्राइस कम होगा। ठीक है जी। अच्छा और भी सुनो, ऑप्शन वैसे और दो टाइप के होते हैं सर, अब ये क्या चक्कर है ये समझाने वाला हूं कि किस दो टाइप के ऑप्शन। सुनो बच्चों, सुनो सुनो मेरी बात।
मैं कहता हूं कि यार चलो लॉटरी लगा दिया, राम ने लॉटरी की टिकट खरीद लिया कि प्राइस 410 से कम होगा, ऐसी लॉटरी का नाम कॉल ऑप्शन की पुट ऑप्शन, पुट ऑप्शन। अब यार प्राइस कब होगा, तो प्राइस होगा तीन महीने के लिए लॉटरी लगा कि तीन महीने बाद प्राइस 400, लॉटरी कब खरीद रहा है आज, 410 से कम होगा, कब, आज से तीन महीने बाद। ये है तीन महीने यहाँ खत्म होने वाला है और ये है आज का पीरियड जिसको हम जीरो बोलते हैं। अब राम के पास ऑप्शन है कि किस टाइप की लॉटरी, सुनोगे सुनोगे ये काम आने वाला है, बाइनोमियल मॉडल करवाऊंगा। एक लॉटरी ऐसी भी होती है कि श्याम कहता है कि भाई एक काम करो, जब भी आपको लगेगा ये इस पीरियड में जब भी आपका दिल करेगा, जब भी प्राइस कम हो जाएगा और दो सौ रुपए हो गया, जब भी ऐसा लगा दो सौ हो गया ना, चलो यार तो हमको बस हम जीत गए हमको दे दो, तो बीच में आप कभी भी आ सकते हो पैसे लेने के लिए, कभी भी जब आपका दिल करेगा। जब तीन सौ हो गया आपको लगा यार मैं जीत गया तो रुक भी सकते हो, दो सौ हुआ तो चलो आ जाओ, आपकी मर्जी, आप बीच में कभी भी आ सकते हो, ऑप्शन एक्सरसाइज कर सकते हो। एक ऐसा भी ऑप्शन होता है जिसका नाम क्या होता है, जिसका नाम होता है अमेरिकन ऑप्शन, अमेरिकन ऑप्शन। और एक लॉटरी ऐसी भी होती है कि बीच के प्राइस से हमको मतलब ही नहीं है कि प्राइस कम हो रहा है कि ज्यादा हो रहा है, हमें सिर्फ और सिर्फ लास्ट के प्राइस को देखना है, जितना मैच्योरिटी डेट है उसी दिन के प्राइस को देखना है। अगर ऐसा ऑप्शन है तो ऐसे ऑप्शन का नाम होता है यूरोपियन ऑप्शन। बात समझ में आ रही है? तो ऑप्शन दो टाइप के होते हैं, यूरोपियन मतलब कब मैच्योर होगा, ऑन मैच्योरिटी, और अमेरिकन कब मैच्योर होगा, कभी भी हो सकता है सर बीच में। इसको कौन सा अमेरिकन, सोच के बताना कौन सी लॉटरी की टिकट महंगी मिलती होगी सर, अमेरिकन ऑप्शन, क्योंकि अमेरिकन ऑप्शन में बीच में भी एक्सरसाइज कर सकते हैं, जब भी दिल करेगा तब एक्सरसाइज कर सकते हैं, इसलिए वो महंगा होता है। तो यही मैंने यहाँ बताया है कि ऑप्शन कितने टाइप के होते हैं, दो, यूरोपियन, यूरोपियन कब मैच्योर होता है, ओनली ऑन मैच्योरिटी, और ये कब ऑन और बिफोर मैच्योरिटी। ठीक है जी, ठीक है सर। सर एक दो एग्जाम्पल कर ले, क्या मजा आएगा? हाँ एग्जाम्पल करवाऊंगा। चलो एग्जाम्पल नंबर वन, जिनके पास एग्जाम ओरिएंटेड बुक है उनको भी एग्जाम्पल नंबर वन, उन्हें कुछ नहीं करना, कोई प्रिंट आउट नहीं लेना, सिर्फ बुक खोलिए काम करिए। तो बात करते हैं हम लोग एग्जाम्पल नंबर वन, देखते हैं क्या लिखा हुआ है। लिखा mister E is interested in buying a share शेयर खरीदने का सोच रहा है तो क्या लग रहा है इसको कि प्राइस बढ़ने वाला, शेयर खरीदने का कोई सोचता क्यों है यार? क्या लग रहा होगा कि प्राइस बढ़ने वाला कि कम होने? सर बढ़ने वाला यही तो लग रहा होगा, तभी तो शेयर खरीदने का सोच रहा है। और भाई he is however afraid that the price of share may move down. अब यहाँ बच्चों का डाउट आया, उनका, और सर उनका ये कहना है सर, अभी यहाँ और पढ़ा था, hence he does not purchase a share but buys a call option. क्या डाउट आया था आप का समझ पाओ। उनका ये कहना है सर अगर हमें ऐसा लगता है कि प्राइस बढ़ने वाला है तो कॉल ऑप्शन, अगर हमें ऐसा लगता है कि प्राइस कम होने वाला है तो पुट ऑप्शन। सर उसको तो यहाँ ऐसा लग रहा है कि प्राइस कम होने वाला है, लग नहीं रहा है, उसको डर है। प्राइस 500 हो तो बहुत अच्छा है यार, 400 से 500, पर प्राइस 300 हो गया तो मुझे लॉस हो सकता है ना, शेयर खरीदने का यही तो नुकसान है। तो वो शेयर ना खरीद कर कॉल ऑप्शन खरीदने का सोचा है। कॉल ऑप्शन खरीदेगा ना भाई। आपको पता कैसे लग रहा है इस क्वेश्चन से, इस क्वेश्चन, इस एग्जांपल से कि शेयर का प्राइस बढ़ने वाला है, क्योंकि वो इंटरेस्टेड है शेयर खरीदने में, इसलिए उसको लग रहा है कि प्राइस बढ़ने पर, पर उसको डर है कि कहीं प्राइस कम ना हो जाए। तो हमारे काम की चीज क्या है, कॉल ऑप्शन खरीदा, स्ट्राइक प्राइस कितना है 300, 300, और प्रीमियम कितना देना पड़ रहा है 35। और कौन सा ऑप्शन है, कॉल, कॉल ऑप्शन है ना, तो मैं इस टाइप से एरो बना देता हूं यार ऊपर जाएगा तो फायदा, ठीक है। सबसे पहले आपको break even, break even point बनाना, ब्रेक इवन पॉइंट मतलब नो प्रॉफिट नो लॉस। हे भगवान, अब सुनना, मिस्टर ई क्या सोचेगा, प्राइस बढ़ जाए भगवान, प्राइस बढ़ा, और प्राइस बढ़ेगा तो फायदा, और कितने रुपए से बढ़ा दो सर, 300 से ऊपर बढ़ा दो प्लीज, 300 से ऊपर, और एटलीस्ट इतना बढ़ा दीजिए कि जो हमने लॉटरी की टिकट खरीदा ना 35 रुपए, वो तो रिकवर हो जाए, उतना तो कम से कम फायदा हो, उसके ऊपर तो मेरा प्रॉफिट ही प्रॉफिट है। तो ब्रेक इवन कितने पे आएगा, प्राइस बढ़े तो इतना बढ़े कि 335 हो जाए, दैट्स इट। बीपी, बीपी का फॉर्मूला 300 प्लस 35 is equal to 330, ठीक है। फिर क्या बोल रहा है, प्रॉफिट और लॉस निकालना है। तो प्रॉफिट और लॉस के लिए ना आपको बहुत सारा प्राइस दिया हुआ है, तो टेबल बनाना पड़ेगा और टेबल से काम होगा। टेबल बना होगा तो एक सेकेंड, तो बीपी निकालना है और बीपी तो कुछ है नहीं है, 335 आएगा, ठीक है। अब सुनो, अब हमें पे ऑफ निकालना है, तो पे ऑफ में क्या करना पड़ेगा, टेबल। सबसे पहले मार्केट प्राइस लिखना, फिर आपको बताना पड़ेगा एक्सरसाइज कर रहे हो या नहीं कर रहे हो, या फिर लैप्स कर रहे हो, ठीक है, एक्सरसाइज करेंगे कि नहीं। तो हमेशा एक्सरसाइज प्राइस 300 है, इस तरह से एरो बना दिया, इट मीन्स 300 से ऊपर जाएगा तो एक्सरसाइज। कुछ बच्चे एरो 335 पर बना देते जो गलत है, एक्सरसाइज प्राइस से ऊपर जाएगा तो एक्सरसाइज। तो ठीक है सर, 250 पर लैप्स, 270 पर लैप्स, 290 पर लैप्स, 300 पर लैप्स और 320 पर एक्सरसाइज। मतलब हमें अगर हम, हम बोल रहे थे 300 से ऊपर जाएगा, ये शर्त है, पर नीचे गया तो लैप्स हो जाएगा, सामने वाली पार्टी हमको कुछ नहीं देने वाली, जीरो। पर जैसे ही 320 हो गया मतलब हमें 20 रुपए मिलेगा, इसको बोला जाता है ग्रॉस पे ऑफ। 340 हुआ तो 40 मिलेगा, 350 हुआ तो 50 मिलेगा। उसमें से क्या माइनस करेंगे, प्रीमियम, हमें तो नेट पे ऑफ निकालना है ना, और फिर ये नेट पे ऑफ निकल जाएगा। ठीक है जी, ग्राफ भी बनाना होता है, पर एग्जाम में कभी आज तक पूछा नहीं है ग्राफ, तो टेंशन लेने वाली बात। तो बहुत आसान है, कुछ है नहीं है, ठीक। ऐसे ही एक एग्जांपल किसका ले लेते हैं, पुट ऑप्शन का। क्या लिखा हुआ एक बार पढ़े क्या? यस, मिस्टर जी को ये लग रहा है कि प्राइस एसीसी क्या लग रहा है कि गिरने वाला है, और गिरने वाला है तो वो क्या खरीद रहा है, पुट ऑप्शन खरीदना ही चाहिए पुट ऑप्शन। एक्सरसाइज प्राइस कितना है, 480, तो यहाँ लिख लिया करो एक्सरसाइज प्राइस 480, और हे भगवान प्राइस कम हो जाना चाहिए। और प्रीमियम कितना है, 40, प्रीमियम है 40 रुपए, ठीक है। हम भगवान से क्या प्रार्थना है, 480 से कम होना चाहिए, यही शर्त लगा रहा है। रिसिप्ट कितने की खरीदा, लॉटरी कितने की खरीदा, 40 रुपए। अगर ब्रेक इवन पॉइंट निकालना, अगर सर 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 ऐसा क्या हो, कम हो, पर एटलीस्ट बहुत ज्यादा कम होगा तो हमें ज्यादा फायदा है, पर एटलीस्ट इतना तो कम कर दीजिए कि कम से कम, कम से कम 40 की रिकवरी तो हो जाए। तो बीईपी क्या आएगा सर, बीईपी आएगा 480 में से 40 माइनस करेंगे तो 440 आ जाएगा। This is BEP, break even. और फिर प्रॉफिट लॉस निकालना है जैसे कर रहे थे, ठीक। तो बीईपी में कोई शक नहीं, 440। सर इसका मतलब ये हुआ कि कॉल ऑप्शन में बीईपी कैसे निकालते हैं, एक्सरसाइज प्राइस प्लस प्रीमियम, और पुट ऑप्शन में बीपी कैसे निकालते हैं, exercise price minus premium. Put मतलब नीचे जाएगा तो माइनस, कॉल मतलब बढ़ेगा तो प्लस।
हमेशा एक्सरसाइज प्राइस जैसे ही लिखते हो 480, तो यहाँ एरो लगा देना चाहिए, कम होगा तो एक्सरसाइज, यहाँ लैप्स, यहाँ लैप्स, यहाँ नहीं, कम होगा तो एक्सरसाइज ना, तो यार ये तो कम है सर, यहाँ एक्सरसाइज, यहाँ एक्सरसाइज, यहाँ एक्सरसाइज, यहाँ एक्सरसाइज नहीं, 480 पर एक्सरसाइज नहीं, 480 से कम होगा तो एक्सरसाइज। अब पे ऑफ तो दिख रहा है दिस माइनस दिस, तो कितना आ जाएगा 80, 60, 40, बाकी 0 0। प्रीमियम माइनस करने के बाद नेट पे ऑफ आएगा। एग्जाम में प्रॉफिट और लॉस भी पूछ सकता है, एग्जाम में नेट पे ऑफ भी पूछ सकता है, आप दोनों के लिए तैयार, ठीक है जी। तो ये था सर, ये सेल्स क्या लिखा हुआ, सेल्स कुछ नहीं, वो गलती से लिखा है, इसको काट दो, कैलकुलेशन ऑफ बी की है, ठीक है, वैसे उसको वहां पे सेल्स नहीं हुआ। चले आगे, यस, एग्जाम का क्वेश्चन बना इस टाइप का, एक आध कोई क्वेश्चन आया हो तो सारे क्वेश्चन मैंने कोशिश रही है कि सारे क्वेश्चंस कवर करवा दूं, भले ही थोड़ा टाइम लगे तो लगे, जो 4 घंटे लगने तो वो 4.5 घंटे लग जाए, ठीक है सर। तो हम स्टार्ट कर रहे हैं क्वेश्चंस बनाना। पहला क्वेश्चन बना रहा है क्वेश्चन नंबर 1, पढ़ते क्वेश्चन नंबर 1 में क्या लिखा, the equity share of SSC limited is quoted. Quoted का मतलब ये एक्सरसाइज प्राइस नहीं है, आज शेयर का प्राइस है 310। ये सावधानी से करोगे प्लीज। मैं जब पेपर चेक किया हुआ ना, यही गलती है, कोई मार्केट प्राइस को एक्सरसाइज, ऐसा नहीं कि उन्हें पता नहीं, पता है पर गलती हो जाती है, तो प्लीज सावधानी से करोगे। ये market price. 3 month call option is available, available है, चाहो तो आप कॉल ऑप्शन भी खरीद सकते हो। 3 मंथ कॉल ऑप्शन अवेलेबल है। प्रीमियम कितना देना पड़ रहा है, 8, मतलब यहां लिख लो क्या, यस सर, कॉल ऑप्शन है जिसका प्रीमियम हमको देना पड़ रहा है, और प्रीमियम कितना देना पड़ रहा है, 8। और 3 मंथ पुट ऑप्शन भी अवेलेबल है, पुट जिसका हमको प्रीमियम देना पड़ रहा है, और कितना प्रीमियम देना पड़ रहा है, 7। एक्सरसाइज प्राइस क्या है वो नहीं बताया अभी उसने, ये नहीं बोला कि देखो मैं आपको बता रहा हूं, इस बच्चे, इस क्वेश्चन में गलती होने के कोई चांसेस नहीं। एग्जाम में आया नवंबर 2018 में, इसमें भी गलती कर दिया बच्चों ने। और क्योंकि आगे मैं एक ऑप्शन स्ट्रेटजी पढ़ाऊंगा, स्ट्रेडल स्ट्रैंगल, वहां कॉल और पुट एक साथ खरीदते हैं, तो यहां भी बच्चों ने क्या गलती किया मालूम है, उनको ऐसा लग रहा है कि कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन दोनों खरीदा जा रहा है, खरीदा नहीं जा रहा है, वो बोल रहा है कि अवेलेबल है। अब बताएगा क्या कर, आपको निकालना है नेट पे ऑफ, ठीक है, to the option holder, option holder के पॉइंट ऑफ व्यू से, मतलब राम के पॉइंट ऑफ व्यू से। ऑफ अ कॉल ऑप्शन, बोले कॉल ऑप्शन का अलग से निकालना है और पुट ऑप्शन का अलग से निकालना। कॉल ऑप्शन का अगर आप कॉल ऑप्शन होल्डर हो तो नेट पे ऑफ क्या होगा, अगर आप पुट ऑप्शन होल्डर हो तो नेट पे ऑफ अलग अलग है, इसको मिक्स मत कर देना, ठीक है। एक्सरसाइज प्राइस कितना है, 320, मतलब कॉल ऑप्शन में 320 से, बोलो जल्दी से सर, ऊपर जाएगा तो फायदा, और पुट ऑप्शन में बोलो सर एक ही एक्सरसाइज है, 320 से कम होगा तो फायदा, ठीक है जी, ठीक है सर। तो सबसे पहले आपको नेट पे ऑफ टेबल बनाना पड़ेगा, ये मान के टेबल बनाना पड़ेगा कि आप कॉल ऑप्शन होल्डर हो, ये मान का टेबल बनाना पड़ेगा कि आप पुट ऑप्शन होल्डर। देखें सबसे पहले अगर आप कॉल ऑप्शन होल्डर हो तो एक्सरसाइज, यहाँ हमेशा एरो बना दिया करो, ऊपर जाएगा तो एक्सरसाइज। तो 300 पे लैप्स, 310 पे लैप्स, 3, यहाँ एक्सरसाइज, यहाँ एक्सरसाइज, डिफरेंस 10, यहाँ डिफरेंस 20, प्रीमियम 8, तो प्रीमियम घटाने के बाद ये प्रॉफिट, ठीक। दूसरा, अगर आप पुट ऑप्शन होल्डर हो तो 320 से कम होगा तो एक्सरसाइज के लिए सर कैलकुलेटर लगेगा कि कैलकुलेटर की जरूरत नहीं पड़ेगी, मुझे नहीं लगता कैलकुलेटर की जरूरत पड़ेगी। 320 से नीचे जाएगा तो एक्सरसाइज। तो सर यहाँ भी एक्सरसाइज, यहाँ भी एक्सरसाइज, यहाँ लैप्स, बोलो 20, ये 20 है, मिस्टेक से 10 लिखा है, 20 है, ठीक है। और यहाँ सर यहाँ 10 होगा, अच्छा उल्टा सीधा लिख दिया था 10, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। नेट प्रॉफिट आ गया 13,777। मेरे ख्याल से इस टेबल में कोई दिक्कत है कि किसी को नहीं सर, कोई दिक्कत नहीं। अब पॉइंट जो पूछा वो समझना है, it means ये वाला क्या कहना चाहता है पॉइंट, बस ये नेट पे ऑफ निकालना तकलीफ नहीं है, ये वाला पॉइंट क्या कहना चाहता है ये तकलीफ। Also indicate the price range, price बताइए एट विच, जिस पर the call and the put option may be, ये लाइन इंपॉर्टेंट है, गेनफुली एक्सरसाइज्ड। मतलब कहना क्या चाहता है सर, मतलब बस इतना बताऊँ, कॉल ऑप्शन कब आप सुनोगे, कॉल ऑप्शन सर 320 पर एक्सरसाइज, 320 से ऊपर जाएगा तो एक्सरसाइज हो जाएगा।
तो बताओ अगर 322 हुआ तो एक्सरसाइज होगा कि नहीं होगा? होगा। ऐसा तो है नहीं कि एक्सरसाइज नहीं होगा, नो डाउट मिलेगा। कितना मिलेगा? दो रुपए, पर वो गेनफुली एक्सरसाइज नहीं है, उसमें कोई फायदा नहीं है, उसमें तो लॉस ही है छह रुपए का। ऐसा प्राइस जिसमें एक्सरसाइज भी हो और प्रॉफिट भी हो, ऐसा नहीं है उससे ऊपर हो तो प्रॉफिट हो। क्या कहना चाहता हूं समझ में आ रहा ना? गेनफुली एक्सरसाइज तो सर 320 से ऊपर जाना चाहिए और 320 से ऊपर इतना जाए, आठ रुपए की रिकवरी हो और उसके बाद होगा, उसके बाद अगर प्राइस होगा तो उसको बोलेंगे कि हाँ जी एक्सरसाइज हुआ और फायदा भी हुआ। यहां तक ठीक है? हाँ सर। तो it mean sir वो बीपी मांग रहा है ना? हाँ जी बीपी मांग। अगर बोल रहा गेनफुली एक्सरसाइज हो तो वो ब्रेक इवन पॉइंट ही तो मांग रहा है। तो सर ठीक है, फिर कोई दिक्कत नहीं, आप ऐसा भी तो बोल सकते थे ना बीईपी मांग रहा, आपको समझाना जरूरी है। तो क्या बीपी हमें आता है? यस। कॉल में प्रीमियम क्या करोगे? प्लस, पुट में से प्रीमियम क्या करोगे? माइनस। ठीक है जी, अच्छा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को प्लीज करके चले जाना। आगे चल रहे हैं हम लोग। अब पॉइंट आ गया, in the money, at the money, out of the money, intrinsic value and time. Sir इन इसके क्वेश्चंस आते हैं, किसके क्वेश्चंस नहीं आते? आते नहीं है, पर मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि आ नहीं सकते, बट आगे जब हम ऑप्शन प्राइसिंग करेंगे, ऑप्शन प्राइसिंग, तो इन शब्दों का मीनिंग पता होना बिल्कुल जरूरी है। अगर आपको नहीं पता तो समझ में आए। तो सर समझाइए, फिर समझा रहा हूं बिल्कुल यहां से। आज एक्सरसाइज प्राइस है फोर वन जीरो, ऑप्शन है कॉल, ये है जीरो और पीरियड क्या है? तीन महीने। ठीक, कॉल ऑप्शन हम कब खरीदते हैं? जब हमें ऐसा लगता है कि प्राइस बढ़ेगा, पर बढ़ेगा कब? आज कि तीन महीने बाद? तीन महीने बाद। हमें तो तीन महीने बाद के प्राइस से मतलब है। मैं तीन महीने का एग्जांपल ले रहा हूं, वो सिक्स हो सकता है, नाइन हो सकता, आप समझदार। तीन महीने बाद। पर यार होता क्या, लैंग्वेज चलती है। अब देखो लैंग्वेज कैसी चल रही है। आज मार्केट में क्या भाव चल रहा है इसी शेयर का, इसी शेयर का सर आज मार्केट में चल रहा है फाइव हंड्रेड। यार ऐसा जो ऑप्शन है, आज की मैं बात कर रहा हूं, तीन महीने बाद का तो छोड़ो, अभी क्या भाव चल रहा भाई? जो शेयर आपको चार सौ दस में, चार सौ दस से ऊपर जाना चाहिए, वो तो ऑलरेडी ऊपर है, ऑलरेडी ऊपर है। अगर मैं कहता हूं अमेरिकन ऑप्शन की बात करूं, अमेरिकन ऑप्शन क्या होता था, कभी भी एक्सरसाइज हो सकता था। तो वो अगर आज की आज एक्सरसाइज करेंगे तो भी फायदा, सीधी सी बात है, आज भाव आज से ही दिख रहा है कि ऊपर है, कितना रुपए एक्स्ट्रा है सर, ये तो एक्स्ट्रा है, नाइन्टी रुपीज एक्स्ट्रा है, यस नाइन्टी रुपीज, अभी के अभी नाइन्टी रुपीज का फायदा है। ऐसे ऑप्शन को बोलते हैं इन द मनी। मतलब लैंग्वेज जो चल रही है यार, कॉल ऑप्शन क्या चल रहा है, call option in the money चल रहा है। कोई ऐसा बोलेगा ना यार कॉल ऑप्शन अभी इन द मनी चल रहा, मतलब यार अभी ही फायदा है, अभी भी प्राइस बढ़ाओ, ठीक। ऐसे ऑप्शन को क्या बोलते हैं, in the money, ITM, IT. अगर सर वो 300 चल रहा है तो अभी फायदा है नहीं, call option out of the money है, कब प्राइस तीन महीने बाद का नहीं देखना, प्राइस अभी का दिखना। कोई बोलेगा कॉल ऑप्शन तो यार out of the money, out of the money मतलब अभी कॉल ऑप्शन है ना, प्राइस कम है, ज्यादा होना चाहिए तभी तो फायदा, कोई फायदा वायदा नहीं है, अभी तो कम चल रहा है। तो सर ऐसे ऑप्शन, ऐसा कॉल ऑप्शन कोई खरीदेगा क्यों? खरीदेगा बेटे, एक तो प्रीमियम कम लगेगा और दूसरा अभी, अभी थोड़ी ना हमको एक्सरसाइज करना, अभी तो तीन महीने का समय है ना, तो तीन महीने बाद सोचें फ्लक्चुएशन होगा कि नहीं होगा, हो सकता है ना, प्राइस बढ़ सकता है, ठीक है, लेकिन अभी तो आउट ऑफ द मनी चल रहा है। तो ऐसे ऑप्शन को क्या बोला जाता है, ऐसे ऑप्शन को बोलता है out of the money, OTM. OTM लिख सकता हूं सर। अगर प्राइस 410 है तो क्या बोलोगे इसको, इन द मनी या आउट ऑफ द मनी? इसको बोलते हैं एट द मनी, एटीएम, ठीक है। तो कॉल ऑप्शन कब इन द मनी कहलाएगा, जब मार्केट प्राइस ज्यादा हो, जब मार्केट प्राइस ज्यादा हो। एट द मनी कब कहलाएगा, जब दोनों बराबर हो। और out of the money, market price ज्यादा होना चाहिए कॉल ऑप्शन में, पर कम है तो ऐसा ऑप्शन आउट ऑफ द मनी। इसी के जस्ट अपोजिट किसका हो जाएगा, पुट ऑप्शन। पुट ऑप्शन में यार क्या, किस बात पे शर्त लगाते हैं, प्राइस कम होना चाहिए, प्राइस कम ही है, तो ऐसे ऑप्शन को क्या बोलोगे, इन द मनी, ठीक है sir, in the money, at the money, out of the money. लेकिन मुद्दे की बात क्या सुनो, मान लो, अब, अब सुनना ध्यान से, अब काम की चीज है। मान लो सर कॉल ऑप्शन है आज, एक्सरसाइज प्राइस है 410, काम की चीज है बच्चों 410, और आज ही के दिन है मार्केट प्राइस 500। तो देखा, देखो तो अभी की अभी नब्बे रुपए का फायदा दिख रहा है। अब कॉल ऑप्शन जब मैं खरीदने जाऊंगा तो मुझसे प्रीमियम वसूल किया जा रहा है 105।
प्रीमियम। मैंने कहा भाई टोटल प्रीमियम कितना वसूल किया जा रहा है, मैं लॉटरी की टिकट खरीद रहा हूं तो वो लॉटरी की टिकट 105 में बिक रही है, बिकना ही था। मैंने कहा यार 105 रुपए में, हाँ बोले 105। मैंने कहा यार अभी के अभी तो मुझे 90 का फायदा दिख रहा है क्योंकि call option in the money है। यस। मैंने कहा एक्स्ट्रा कितना, बोले एक्स्ट्रा ले लिया जा रहा है आपसे, कितना रुपए एक्स्ट्रा लिया जा रहा है, 15 रुपए एक्स्ट्रा लिया जा रहा है। मैंने कहा ये 15 किस चीज का, बोले आज थोड़ी ना एक्सरसाइज करना, आपके पास तो समय है ना भाई, आज की आज में 90 का फायदा दिख रहा है लेकिन आपके पास ये टाइम भी तो है, तो इस टाइम की वजह से 15 रुपए एक्स्ट्रा लिया जा रहा है। अभी की अभी जो फायदा है इसका नाम है, इसका नाम है इंट्रिंसिक वैल्यू, और जो एक्स्ट्रा लिया जा रहा है उसका नाम होता है टाइम वैल्यू। 105 प्रीमियम को दो भागों में बांट दिया है, जो अभी की अभी फायदा दिख रहा है उसका नाम क्या है, इंट्रिंसिक वैल्यू, और जो बचा हुआ अमाउंट है उसको क्या बोला जाता है, टाइम वैल्यू, या बोला जाता है वॉलेटिलिटी प्रीमियम। वॉल कभी आ गया तो वॉलेटिलिटी प्रीमियम, क्योंकि आप फ्लक्चुएट हो सकता ना, उसकी वजह से 15 रुपए एक्स्ट्रा लिए जा रहे हैं। यहां तक ठीक है, ठीक है सर। तो प्रीमियम के दो पार्ट है, इंट्रिंसिक वैल्यू और टाइम वैल्यू। सर अगर ऑप्शन ओटीएम है, फायदा है नहीं, तो जो भी पैसा दिया जा रहा है वो किस चीज का दिया जा रहा है, टाइम वैल्यू का दिया जा रहा है, फायदा तो है ही नहीं है, तो इंट्रिंसिक वैल्यू जीरो। ठीक है जी, ठीक है सर। या फिर जो भी दिया जा रहा है वो वॉलेटिलिटी प्रीमियम का फ्लक्चुएट होगा, हमको ऐसा लग रहा है कि यार फ्लक्चुएशन होने वाला, मैं किसी कंपनी का नाम नहीं लेना चाहता, फ्लक्चुएट होने वाला इस। सर अगर ये 410 है तो क्या फायदा है, एक्सरसाइज होगा नहीं होगा, तो जो भी दिया जा रहा है वो किसका दिया जा रहा है, टाइम वैल्यू के नाम से दिया जा रहा है। सर मुद्दे की बात यह है, अगर, अगर हमें फायदा हो रहा है, अगर हम ऑप्शन एक्सरसाइज कर सकते आज ही, तो वो जो डिफरेंस है उसका नाम क्या रहेगा, इंट्रिंसिक वैल्यू। मतलब सर अगर ऑप्शन इन द मनी है तो इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वो कहलाएगा इंट्रिंसिक वैल्यू, और बचा हुआ क्या कहलाएगा, टाइम। लेकिन option out of the money है या ऑप्शन एट द मनी है तो इंट्रिंसिक वैल्यू होगा ही नहीं क्योंकि फायदा है नहीं है, तो जो भी प्रीमियम दिया जा रहा है वो किस चीज का दिया जा रहा है, टाइम। ठीक है जी। अच्छा सर एक बात बताऊं, अगर प्रीमियम का 80 रुपए मांगते, 105 की जगह 80 होता और इंट्रिंसिक वैल्यू कितना आया 90, तो फिर कैसे करते?
ऐसा हो ही नहीं सकता। हमेशा, अब यार क्वेश्चन कोई आ जाए तो अलग बात है, पर हमेशा इंट्रिंसिक वैल्यू से ज्यादा ही रहेगा प्रीमियम का अमाउंट। फिर से जो फायदा हो रहा है उससे प्रीमियम का अमाउंट हमेशा ज्यादा रहेगा, 90 से ज्यादा ही आएगा, 90 या 90 से ज्यादा आएगा, ठीक। इंट्रिंसिक वैल्यू कभी जीरो नहीं। अच्छा, तो ऐसे पुट ऑप्शन का आप सोच लोगे, काफी डिस्कशन, काफी चर्चा हो गई। तो there are two part of option premium, intrinsic value या टाइम वैल्यू। इसी को क्या बोला जाता है, वॉलेटिलिटी प्रीमियम। अगर ऑप्शन इन द मनी है, then difference between current market price and exercise price is called intrinsic value. If option is out of the money or at a, at the money, then intrinsic value will be zero. Time value क्या आता होता है वो मैंने आपको समझा। इस पे क्वेश्चन नहीं है, पर ऐसा नहीं है कि यहाँ नहीं है, सीएमए की बुक से में है। और आ, पता नहीं हिस्ट्री ऐसी है कि पास्ट की कि यार सीएमए के क्वेश्चन उठाकर डाल देता है। खैर मैं आगे चल रहा हूँ, ये शब्द भी आएँगे। अभी क्या चल रहा है हमारा, अभी बेसिक ही चल रहा है, बेसिक्स जो हमको समझना जरूरी है। तो अब आपको पार्टिसिपेंट इन डेरिवेटिव तीन शब्द मिलेंगे, एक हेजर्स और एक है स्पेकुलेटर्स और एक है आर्बिट्रेजर। ये समझना जरूरी है। और इस बार, पिछली बार के रिवीजन में मैं क्या बोलता था कि यार जो भी है आप डिस्क्रिप्शन में देख लीजिए, उसमें ना आपका रिवीजन प्रॉपरली नहीं हो पा रहा था। इस बार मैं डिस्क्रिप्शन दे ही नहीं रहा हूँ, कोई वीडियो नहीं दे रहा हूँ, जो है वो यही समझ लो, बात खत्म। मैंने कहा ना थोड़ा सा टाइम ज्यादा लगेगा पर खत्म करेंगे, ठीक है, ठीक है। तो ये तीन शब्द मुझे समझाना पड़ेगा क्योंकि यार आएगा आर्बिट्रेज, हालांकि सर हमको पता पर फिर भी सुन लो। एक पर्सन है जिसका नाम क्या है, राम। अभी डॉलर का रेट क्या चल रहा है, अस्सी रुपए। इसको क्या बोला जाता है, स्पॉट रेट। हालांकि ये फॉरेक्स में मैं करवाने वाला हूं, पर अभी समझना चाहिए। स्पॉट रेट मतलब आज का रेट है, या रिवीजन कर रहे इतना तो पता होगा आपको। और इस भाई साहब ने क्या किया, इंपोर्ट, तो इसको पेमेंट करना है डॉलर एक लाख यूएस वाली पार्टी। और कब पेमेंट करना, आज से तीन महीने बाद पेमेंट करना है। दिक्कत यह है कि डॉलर आज खरीद के रख नहीं सकता, और पेमेंट करना है तीन महीने बाद। आज रेट चल रहा है एक डॉलर अस्सी का, तो पता नहीं तीन महीने बाद यार भगवान रेट बढ़ गया, एटी फाइव हो गया, इसको डर है कि रेट बढ़ गया तो क्या करें, तो क्या किया जाए। तो क्यों ना बैंक के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट कर सकते। बैंक कहेगा कि ठीक है जी, तीन महीने बाद मैं आपको डॉलर दे दूंगा, 81 के हिसाब से दे दूंगा, टेंशन आपका खत्म। यस, टेंशन खत्म हो गया, इसका टेंशन खत्म। चाहे रेट 85 हो जाए मार्केट में उस दिन तीन महीने बाद, चाहे 86 हो जाए, कोई मतलब नहीं है। हमें जो डॉलर है वो कितने का मिल जाएगा, हमें जो डॉलर है वो 81 का मिल जाएगा। बात तो रिस्क से बचने के लिए यार कॉन्ट्रैक्ट करना पड़ा। सर ये डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट है क्या? डेरिवेटिव भी होता है ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट, पर वो मैं उतनी स्टैंडर्ड लैंग्वेज यूज करूंगा तो आपको दिक्कत हो जाएगी। करेंसी ऑप्शन, करेंसी फ्यूचर बोलने वाले लगूंगा, मैं नहीं बोलना चाहता वो। तो 81 पे इस पर्सन का नाम क्या, इस पर्सन को बोलते हैं हेजर्स। हेज करने के लिए ये जो है एक्सपोजर है, एक्सपोजर का मतलब होता है रिस्क। रिस्क से बचने के लिए कॉन्ट्रैक्ट किया, इसका नाम होता है हेजर्स। ऑलरेडी रिस्क है, क्या करे, बचना पड़ेगा। कैसे करे, डेरिवेटिव मार्केट में जाओ, करेंसी ऑप्शन में जाओ, करेंसी फ्यूचर में जाओ, इसका नाम है हेजर्स। ठीक है, मैंने आपको जो एग्जांपल करवाया हूं रेगुलर क्लास में एग्जाम, वो मैंने एक किसान और गेहूं वाला करवाया हूं, वो आपको ठीक उतना मैं अभी करवा नहीं सकता। ठीक है सर। और एक पर्सन था जो देख रहा था यार, क्या देख रहा था, वो देख रहा था यार एक कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है और राम बोल रहा है मैं खरीदूंगा कितने के हिसाब से, 81 के हिसाब से। तो एक पर्सन था श्याम, उसको ऐसा लग रहा है, अब सुनना ध्यान से, श्याम को ऐसा लग रहा है यार डॉलर का रेट तो 85 हो जाएगा, पक्का पक्का हो जाए। तो ये गया जिससे कॉन्ट्रैक्ट हो रहा था उसके पास गया, बोले प्लीज मुझे भी बेचोगे क्या तीन महीने बाद 81, मुझे भी बेचोगे क्या? तो उससे पूछा जा रहा भैया आपको डॉलर लगने वाला कि बोले मुझे कुछ नहीं लगने वाला, मैं तो टाइम पास कर रहा हूं, बस मुझे ये लगने वाला है कि डॉलर का रेट तीन महीने बाद 85 हो जाएगा बस, बाकी मैंने कोई इंपोर्ट एक्सपोर्ट नहीं किया, मुझे कोई टेंशन भी नहीं है, मैं टेंशन से बचने के लिए काम नहीं कर रहा हूं, मैं टेंशन लेने के लिए काम कर रहा हूं, मुझे प्रॉफिट कमाना है। तो बोले करोगे क्या? बोले तीन महीने बाद कितना हो जाएगा? बोले 81 ना, तो 81 का खरीद लूंगा आपसे, मार्केट में मैं जानता हूं 85 हो जाएगा, 85 में बेच दूंगा, चार का फायदा। अब उसको ये भी समझा रहा है कि अगर 70 हो गया तो बोले वो हमारा टेंशन ना यार, मेरा टेंशन, 70 होगा तो मुझे लॉस होगा, पर मुझे मालूम है 81 होगा। तो ये भाई साहब को कोई रिस्क विस्क नहीं है, पर ये बोले प्रॉफिट कमाऊंगा, खूब कमाऊंगा। इसका नाम क्या होता है? इसका नाम होता है स्पेकुलेटर्स।
ठीक है, हेजर समझ में आता है, स्पेकुलेटर समझ में आता है, और एक पर्सन होता है जो देखता है यार, क्या एक बात बताओ, अ, क्या डॉलर का रेट अलग-अलग बैंक से डॉलर खरीदते अलग-अलग जगह अलग-अलग हो सकता है, अलग-अलग बैंक में हो सकता है। किसी बैंक में चल रहा है 85, किसी में चल रहा है 86, तो वो एक जगह से खरीदेगा और दूसरी जगह बेच देगा, कोई लॉस नहीं ना हो सकता है। दो कॉन्ट्रैक्ट एक साथ करेगा, एक खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट, एक बेचने का कॉन्ट्रैक्ट, और प्रॉफिट ही होना, इसको लॉस हो नहीं सकता। इसका नाम क्या होता है? आर्बिट्रेजर। तीन पर्सन है, पढ़ लोगे, हेजर्स, स्पेकुलेटर्स और आर्बिट्रेजर्स। ठीक है, ठीक है सर। सर ये थियरी कब तक चलेगी, ये समझाना पड़ेगा, इसके बिना हो नहीं सकता। अब मैं आगे चला रहा हूं, शॉर्ट सेलिंग पे जाते हैं। ये भी एक पॉइंट है जो आपको समझना जरूरी है कि शॉर्ट सेलिंग क्या होता है करके। आ, जब मैंने पिछली बार रिवीजन लिया था शॉर्ट सेलिंग पे, तो मैंने कहा था यार शॉर्ट सेलिंग एक थियरी, उससे क्वेश्चन नहीं आता। किस्मत इतनी खराब है, उससे क्वेश्चन आया है, उससे क्वेश्चन आया है। तो हल्के में मत ले लेना किसी भी टॉपिक को जिस पे मैं मेहनत कर रहा हूँ, आपको करना पड़ेगा यार, नहीं करते तो दिक्कत है। ऐसा लगता है थियोरी है यार छोड़ो ना, वही हमने भी किया, थियोरी है छोड़ देते और क्वेश्चन उठा कर दे दिए। शॉर्ट सेलिंग से क्वेश्चन आया हुआ वो मैं करवाऊंगा, पर पहले सर शॉर्ट सेलिंग है क्या वो समझाओगे? ये थियोरी नहीं समझा रहा हूँ, जो मेरे काम की चीज है वो समझा रहा हूँ। एक पर्सन है जिसका नाम है राम, ठीक है सर। अब राम को ऐसा लग रहा है कि आज शेयर का प्राइस जो चल रहा है 500, वो फ्यूचर में कम हो जाएगा, आज से तीन महीने बाद, तीन महीने बाद, अच्छा तीन महीने बाद कम हो जाएगा। क्या हमको प्रॉफिट कमाना है, कैसे कमा सकते हैं सर? डेरिवेटिव में जाएंगे ना, ऑप्शन खरीदेंगे, पुट ऑप्शन, बेटे पुट ऑप्शन की बात ही नहीं कर रहा हूं मैं, ऑप्शन भूल जाओ कि आपने ऑप्शन पढ़ा। और कोई, और कोई दूसरा तरीका, एक होता है शॉर्ट सेलिंग, इंट्राडे वगैरह। प्लीज शेयर मार्केट वाले बच्चों अभी इस शेयर मार्केट एक मिनट के लिए भुला दो और मार्केट को ध्यान में रखते हुए एग्जाम की तैयारी कीजिए, ठीक। सुनो, करने वाला क्या होगा, मैं किसी एक पर्सन को ढूंढूंगा सर, ठीक है ढूंढिए, जिसका नाम क्या है, श्याम।
कौन सी कंपनी के शेयर की बात हो रही है? रिलायंस। तो श्याम से ये बोला जा रहा है कि श्याम आपके पास रिलायंस के शेयर है क्या? श्याम बोलता है तो। तो बोले देखो शेयर का प्राइस ना कम होने वाला 400 हो जाने वाला है आज से तीन महीने बाद। बोले 400 हो जाए, 300 हो जाए या 100 हो जाए, मुझे मतलब नहीं भैया, मुझे रिलायंस पे पूरी तरह से ट्रस्ट है। रिलायंस के इसको मैं लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर रहा हूं, लॉन्ग टर्म, मुझे नहीं मतलब बीच में कितना कम ज्यादा हो रहा, मुझे मतलब नहीं है सर, मैंने रख लिया हूं दस साल के लिए, आराम से दस साल तक रखूंगा, मैं जानता हूं दस साल बाद शेयर का प्राइस बहुत ज्यादा बढ़ेगा। It means Shyam का जो ऑब्जेक्टिव है वो इन्वेस्टमेंट है, आराम से होल्ड, होल्ड का ऐसा नहीं कि कुछ दिनों में बेचने वाला, उसका बेचने का कोई इंटेंशन नहीं। पर राम भाई साहब उसको लग रहा है कि शेयर का प्राइस कम होने वाला, क्यों ना इस चीज से फायदा उठाया जाए। श्याम के पास गया और श्याम से बोला, राम प्लीज ये स्टॉक क्या मुझे आप उधार दे सकते? पैसा उधार नहीं मांग रहा हूं, आपके पास रखा ना रिलायंस का शेयर, प्लीज वही शेयर मुझे उधार दे दो। और बोले उसके बाद, उसके बाद बोले तीन महीने बाद मैं आपको शेयर का शेयर वापस कर दूंगा, दिक्कत क्या, आपको तो कोई दिक्कत ही होना नहीं होनी चाहिए, प्लीज ये जो स्टॉक है मुझे उधार दे दीजिए। श्याम बोलता बदले में मेरा फायदा, बोले आपके जो भी चार्जेस है मैं दे दूंगा आपको, ऐसा नहीं, अभी तो वैसे भी आपके घर में ही रखा है ना शेयर, तो एक काम करो मुझे उधार दे दो, मैं आपको वापस कर दूंगा, साथ में कुछ पैसे ले लेना भाई, खुश, लैंडिंग चार्ज बोल रहा हूँ इसको। बोले ठीक है कोई दिक्कत नहीं। तो राम ने क्या किया, शेयर उधार लिया और इसको क्या किया, मार्केट में बेच दिया। कितने का रुपए का बेच दिया होगा, फाइव हंड्रेड। कोई दिक्कत है क्या? कोई दिक्कत। कब बेचा? आज ही बेच दिया, आज। ठीक तीन महीने बाद जब श्याम आएगा कि भैया मेरा शेयर तो वापस करो, तीन महीने बाद शेयर का प्राइस कम चुका, कम हो चुका होगा, यही तो बात हुई थी, और ये कम प्राइस में खरीद कर इसको वापस कर देगा। बोलो राम को कितने का फायदा, पांच सौ में आज बेच दिया और तीन महीने बाद फोर हंड्रेड में खरीद के श्याम को वापस कर देगा। श्याम ने स्टॉक जो है हमें, इसका नाम क्या होता है, इसका नाम है स्टॉक लैंडर, इसको बोलते हैं स्टॉक लैंडर, इसको बोलते हैं शॉर्ट सेलर, वो मुद्दे की बात नहीं है। तो ये सारा पिक्चर है सर। इसमें राम भाई साहब को तो सौ का फायदा है, तो इसको तो शेयर चाहिए था, शेयर ले लिया। सर इसको श्याम को क्या फायदा, बदले में कुछ लैंडिंग चार्जेस मिल जाएगा, इसको दस बीस रुपए दे देगा राम, वो बताएगा क्वेश्चन में कि कितना रुपए दिया जाए।
सर समस्या ये है, अगर प्राइस 600 हो गया तो, तो फिर तो राम बर्बाद हुआ, आप तो गए। आपका एक्सपेक्टेशन आपको ऐसा लगना चाहिए और ऐसा होना भी चाहिए कि आपको लगे कि मार्केट कम हो, बियरिश हो, बियरिश, तभी आपको फायदा होगा, नहीं तो नहीं होगा। इट मीन 600 पे तो लॉस है, ठीक है सर। पर सर बीच में अगर डिविडेंड आ गया तो, अगर डिविडेंड कंपनी ने अनाउंसमेंट कर दिया, राम का शेयर आपने, श्याम का शेयर आपने मार्केट में किसी एक पर्सन को बेच दिया, ठीक है, अब डिविडेंड मिलेगा तो किसको मिलेगा, सवाल ये है। श्याम के पास शेयर है नहीं, श्याम को तो मिलेगा नहीं, राम को भी नहीं मिलेगा, उसका तो कुछ काम ही नहीं, उसने तो इससे शेयर लेकर बेच दिया उधर। डिविडेंड इसको मिल जाएगा, जो भी मार्केट में खरीदेगा उसको डिविडेंड। तो इसमें लॉस किसका है? राम का तो लॉस है नहीं है, राम का तो ना शेयर था ना तो उसको कोई लॉस है। लॉस किसका है? लॉस है श्याम का, लॉस है अल्टीमेट। श्याम को जो डिविडेंड मिलने वाला था वो तो भाई बोरोइंग वोरोइंग के चक्कर में श्याम बर्बाद हो गया। श्याम कह रहा भाई आप मुझे पैसे शेयर का शेयर वापस किया, बोले ठीक, आप मुझे लैंडिंग चार्जेस दोगे, बोले वो भी ठीक, और सुनो साथ में मेरा जो डिविडेंड का लॉस है वो कौन देगा? राम कहता मैं दूँगा, वो भी दे देगा। सर इससे वसूल करेगा, इससे क्यों वसूल करेगा भाई, इससे वसूल नहीं करेगा। <coughs> ऐसा होता है क्या कि मुझे शेयर मिला, मुझे डिविडेंड मिला तो मैं ढूंढूँगा हाँ मुझे शेयर किसने बेचा था, चलो उसको वापस, ऐसा नहीं है। अल्टीमेटली राम का डिविडेंड मिल जाने से, डिविडेंड के अनाउंसमेंट होने से राम को लॉस है, और शेयर का प्राइस बढ़ गया तो राम को लॉस है। राम को फायदा कब है? अगर शेयर का प्राइस कम हो गया तो राम को फायदा है। इस प्रोसेस को बोला जाता है शॉर्ट सेलिंग। और शॉर्ट सेलिंग क्या आपको काम आएगा? यस, आगे मैं फ्यूचर करवाऊँगा, फ्यूचर में आर्बिट्रेज होगा जहाँ शॉर्ट सेलिंग काम। तो एक काम करते हैं, शॉर्ट सेलिंग पे एक क्वेश्चन आया है वो कर ले। यस, तो ये क्वेश्चन आया था क्वेश्चन नंबर 2 शॉर्ट सेलिंग पे, एग्जाम में आया हुआ है तो हल्के में मत लीजिएगा इसको, रीड करें। यस, लिखा हुआ है mister A is holding 1000 shares of face value 100 each. बोले कोई मिस्टर ए है और उसके पास 1000 शेयर्स है, कौन सी कंपनी के हैं सर? मेसर्स एबीसी लिमिटेड के। He wants to hold these shares for long term and have no intention to sell. कोई दिक्कत नहीं। On 1 January 2020, Messrs XYZ Limited has made short sales of Messrs ABC Limited shares. अब आ गया राम पिक्चर में, अब इसका नाम यहाँ क्या है?
एक्स वाई जेड। तो एक्स वाई जेड क्या कर रहा है? शॉर्ट सेल कर रहा है किसके? एबीसी लिमिटेड के शेयर्स का। और वो भाई साहब किसके पास पहुँचा? मिस्टर ए के पास पहुँचा, मिस्टर ए। और मिस्टर ए ने इसको उधार दे दिया, क्या शेयर्स देना ही था, और इसने क्या किया होगा? बेच दिया होगा, सेल कर दिया होगा किसी थर्ड पर्सन, थर्ड पर्सन को सेल कर दिया नाम। Share to be borrowed for third month from first for three month, तीन महीने के लिए बोरो किया जा रहा फर्स्ट जनवरी से इकतीस मार्च, जैन फेब मार्च, ठीक। Lending charges one percent, lending charges तो भाई साहब एक्स वाई जेड इसको एक तो किस नाम से देगा? लैंडिंग चार्जेस, कितना परसेंट? वन परसेंट। बोले लैंडिंग चार्जेस लगेगा one percent to be paid every month on closing price. किस पे कैलकुलेट होगा? Closing price of the stock quoted in stock exchange. Finally deal हो गई है। डील में ऐसा है कि एक्स वाई जेड ने इससे शेयर उधार लिया ना, तो बदले में लैंडिंग चार्जेस दिया जाएगा। कितना परसेंट दिया जाएगा? वन परसेंट, ठीक है। किस पे? क्लोजिंग प्राइस ऑफ शेयर पे, वो बाद में कैलकुलेट कर लेंगे हम लोग। आगे, bank guarantee will be provided as collateral for the value as on first January दो हज़ार बीस। सर क्या कहना क्या चाहता? कहना यह चाहता है कि मिस्टर ए से हमने शेयर तो उधार ले लिया, पर मिस्टर ए को विश्वास कैसे हो कि आप शेयर वापस कर दोगे? तो हम बैंक से बात करेंगे, बेटे अब काम की चीज है, और बैंक से कहेंगे बैंक आप इनको गारंटी दे दीजिए, ये बहुत परेशान है। और बैंक कहता है मैं गारंटी क्यों दूं? बोले सुनो ना क्या गारंटी देना, दे दीजिए मिस्टर ए को गारंटी की मैं आपको गारंटी देता हूँ कि एक्स वाई जेड शेयर आपको वापस कर देगा। एक्स वाई जेड की तरफ से मैं खड़ा हूँ, बैंक बोल रहा हूँ मैं खड़ा हूँ एक्स वाई जेड, तो बैंक फ्री में तो ये काम करेगा नहीं। तो बैंक कहता भाई बदले में, बोले बदले में मैं आपको क्या दूँगा, उसका जो भी फीस वगैरह है वो दूँगा गारंटी का, और कितना परसेंट कहीं कुछ लिखा, bank guarantee will be provide, यहाँ नहीं लिखा पर यहाँ कॉस्ट ऑफ बैंक गारंटी लिखा एट परसेंट पर है। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। आगे ऑन उनतीस फेब दो हज़ार बीस बीच में एबीसी लिमिटेड डिक्लेयर डिविडेंड पच्चीस परसेंट, जो कंपनी है उन्होंने पच्चीस परसेंट डिविडेंड डिक्लेयर्ड कर दी। तो सर डिविडेंड तो इसको मिल जाएगा, हाँ जिसने खरीदा उसको मिलेगा, तो उस चक्कर में इसका लॉस है ना, तो इसको डिविडेंड भी दिया जाएगा। डिविडेंड और क्लोजिंग प्राइस दिया हुआ है, ठीक है। मांग क्या रहा बस इतना बता दो, स्टॉक को जो इसने उधार दिया है उससे मिस्टर ए को कौन कौन सी कमाई है? सर एक तो लैंडिंग चार्जेस मिलेगा इसको और इसको डिविडेंड भी मिलेगा, दो चीजें मिस्टर ए की दो कमाई होगी, लैंडिंग चार्जेस और डिविडेंड। और एक्स वाई जेड को क्या देना है और क्या आने वाला है, एक तो इसको जो देना है, एक तो लैंडिंग चार्जेस देना है, डिविडेंड देना है और साथ में बैंक गारंटी भी का कॉस्ट भी देना। और आएगा क्या? आएगा सिर्फ शेयर का प्राइस भगवान कम हो जाना चाहिए, बस बेचेगा जितने में, यहाँ तक ठीक है ना। चलो क्लोजिंग प्राइस दिया हुआ है जनवरी का, मार्च जून, फर्स्ट जनवरी का, इकतीस जनवरी का, उनतीस फेब का और थर्टी फर्स्ट मार्च का। मांग क्या रहा? बड़ा क्वेश्चन था, आठ नंबर का आया था भाई, टाइम लग गया सर इसी क्वेश्चन में आपने कितना टाइम लगा दिया, क्या करूं मजबूर। You are required to find out earning निकालना है किसका, मिस्टर ए का। किसके थ्रू बोले stock lending scheme in both the scenario. किसके लिए अर्निंग निकालना, मिस्टर ए, चाहे प्राइस ये हो सिनारियो नंबर वन या तो ये हो, तो मिस्टर ए की इनकम क्या हो जाएगी, लैंडिंग चार्जेस। और लैंडिंग चार्जेस किस पे लगाया जाएगा, क्लोजिंग प्राइस, इस पे लैंडिंग कितना परसेंट, वन परसेंट। तो चलो वन परसेंट कैलकुलेट हुआ होगा, देख लेते। मिस्टर ए की इनकम इकतीस जनवरी का प्राइस, उनतीस फेब का प्राइस और थर्टी फर्स्ट मार्च का, इसका सबका वन परसेंट निकाल लिया तो एक शेयर पर जो है वो आ रहा है, इन सबको टोटल मारोगे तो ये आ रहा है twenty eight point eight zero एक शेयर पे। नंबर ऑफ शेयर्स कितना है थर्टी वन थाउजेंड, तो अर्निंग कितना होगा इकतीस हजार एक सौ, अट्ठाईस हजार आठ सौ, किस रूप में, लैंडिंग चार्जेस के रूप। इसके अलावा डिविडेंड अलग मिलेगा उसको, ठीक है सर। लैंडिंग चार्जेस के रूप में कितना अर्निंग हो रहा है इकतीस हजार एक सौ, अगर सिनारियो बुलिश हो ट्वेंटी एट एट हंड्रेड, अगर सिनारियो बियरिश हो तो ठीक है। इसके अलावा टोटल अर्निंग निकाल, इस बार टोटल अर्निंग, पहले में क्या बोला था लैंडिंग स्कीम से, अब टोटल अर्निंग मतलब डिविडेंड का जो मिल रहा है वो भी ऐड कर लीजिए, ठीक है। डिविडेंड का रेट कितना दिया हुआ सर ट्वेंटी फाइव परसेंट, फेस वैल्यू का sir face value hundred rupees, तो हंड्रेड का twenty five percent twenty five rupees, तो ट्वेंटी फाइव रुपीज, तो ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव एक शेयर पर। और ये कहां से आया, ये तो ये वाला लिख दिया। अब इन दोनों को जोड़ दीजिए तो fifty six point one zero और fifty three point eight zero into thousand, तो टोटल अर्निंग कितनी हो रही छप्पन हजार एक सौ और फिफ्टी थ्री एट हंड्रेड।
इसमें जो सॉल्यूशन दिया हुआ है वो मेरे बुक का प्रेजेंटेशन आईसीएआई का नहीं है, जो मैंने आपकी कॉपी में लिखवाया हूं वही वाला प्रेजेंटेशन है। ठीक है जी, ठीक है सर, इसमें दिक्कत नहीं है। अब आगे what is the X Y Z को बताइए प्रॉफिट हो रहा है कि लॉस हो रहा है। तो चलो पहले उसका कैश आउटफ्लो देख ले सर। ठीक है, कैश आउटफ्लो कौन कौन सा सर, ये एक तो ये हो गया कैश आउटफ्लो, यहाँ शेयर खरीदा होगा एक शेयर पे सर 1050 में खरीदा होगा, 1050 में खरीद के वापस कर दिया, पर जब इससे उधार लिया था तो कितने में बेचा था, एक तारीख की बात है ना सर, या तो 1000 में बेचा होगा अगर ये सिनारियो हो, चाहे मतलब बेचा है 1000 में, लेकिन जब वापस लेकर 3 महीने बाद खरीद के जब वापस किया होगा तो यहां तो 1050 में खरीदा हो, it mean sir यहां तो 50 रुपए का लॉस है, यस, तो यहां 50 रुपए का लॉस है और यहां 60 रुपए का प्रॉफिट है। एक शेयर, एक तो ये वापस किया, शेयर खरीद के वापस किया उससे। दूसरा, इन भाई साहब को लैंडिंग चार्जेस के रूप में देना पड़ा होगा 31.10, 28.1, ये भी एक प्रकार का लॉस है। और बैंक गारंटी के लिए कुछ लिखा था, बैंक गारंटी कब दिया जाएगा, तो बैंक गारंटी के लिए विषय में कुछ लिखा था शायद 8% दिया जाएगा। कौन सी, बोले 1 जनवरी 2020 को जो प्राइस होगा ना उस पे, मतलब 1000 पे 8% कितने महीने का, 3 महीने का, यहां से यहां तक काउंट कर लीजिएगा, तो वो हो गया, बैंक गारंटी भी हो गया। इसके अलावा और एक चीज आना चाहिए था पर आईसीएआई ने नहीं लिखा। इस भाई साहब को एक्स वाई जेड को सुनो, डिविडेंड भी तो देना पड़ रहा है, डिविडेंड भी तो कंपनसेट करना पड़ रहा है, तो इसका तो वो भी लॉस है, वो यहाँ कंसीडर नहीं किया। कुछ बच्चों का कहना था कि सर आप गलत सोच रहे, डिविडेंड तो मिल जाएगा भैया, किधर से मिल जाएगा यार डिविडेंड, कंसीडर करना चाहिए था, नहीं किया तो मैंने भी नहीं किया, मैं क्यों करूं भाई। तो टोटल मिलाकर इसको 101 और यहाँ एक शेयर पे कितना आ रहा है, ग्यारह रुपए बीस पैसे, तो देख लो इंटू ना, तो यहाँ लॉस आ रहा है और यहाँ आ रहा है प्रॉफिट। अच्छा नया क्वेश्चन आया था, अच्छा क्वेश्चन था, ठीक है। तो बेसिक्स में हमारी ये बात खत्म हुई। और एक चीज है जो मुझे आपको समझाना है, तो हमारा बेसिक्स पूरी तरह से खत्म हो जाएगा, और वो है एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन, वो भी समझ लो, टेंशन खत्म। सुनो भैया, एक्सपेक्टेड प्राइस ऑफ शेयर कैसे निकालते हैं मुझे बताओ। हम कहते हैं कि तीन महीने बाद शेयर का प्राइस क्या हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तीन महीने बाद सर 200 भी हो सकता है, 100 भी हो सकता है। मान लो हमारा 150 है एक्सरसाइज प्राइस, कॉल ऑप्शन है, 200 भी हो सकता है, 300 भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। अब प्रोबेबिलिटी क्या है भाई, 0.5, 0.3 और 0.2, ये तो प्रोबेबिलिटी। पर मुझे बता सकते हो कि एक्सपेक्टेड प्राइस क्या आएगा? Expected price of share, probability मालूम है ना आपको, मैं प्रोबेबिलिटी नहीं समझा सकता। तीन महीने बाद शेयर का प्राइस 150, 300 भी हो सकता है, 200 भी हो सकता है, 100 भी हो सकता है। तो बताओ एक्सपेक्टेड प्राइस क्या होगा? तो 300 into point five M plus, 200 into point three M plus और 100 into point two M plus M R C. Sir तो 230 रुपए प्राइस हो जाएगा। इसको बोला जाता है एक्सपेक्टेड प्राइस। एक्सपेक्टेड प्राइस क्या है? इन सबको प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करके टोटल कर दे, summation of price into probability. ये तो आपको पहले से आता है, इसमें मुझे कुछ समझाना नहीं है, लेकिन अब समझने वाली बात क्या है, हम जब जब भी ऑप्शन खरीदेंगे, जब जब भी ऑप्शन खरीदेंगे तो हमें बदले में प्रीमियम देना पड़ेगा। तो हम ये अनुमान लगाना चाहते हैं कि यार जो प्रीमियम हमसे मांगा जा रहा है उतना हमें फायदा होने वाला भी है कि नहीं माना, हमारी क्या एक्सपेक्टेशन है, वो मैं सब निकालने की कोशिश कर रहा हूं। अब देखो मैं, मैं क्या सोच रहा हूं, मैं सोच रहा हूं यार 150 रुपए से ऊपर जाएगा कॉल ऑप्शन तो एक्सरसाइज हो जाएगा, तो सर 300 भी तो हो सकता है, हो सकता है। तो उस कंडीशन में मुझे कितने का फायदा, देखो बेटे देखो मेरी बात, उस कंडीशन में सर 150 का पे ऑफ है, 150 का फायदा हो। सर शेयर का प्राइस 200 भी हो सकता है, यस, तो भी मैं ऑप्शन एक्सरसाइज करूंगा, 50 का प्रॉफिट हो। अगर 100 हुआ तो सर ऑप्शन एक्सरसाइज ही नहीं। इट मींस प्रॉफिट होने की क्या प्रोबेबिलिटी, 150 होने की प्रोबेबिलिटी है 0.5, 50 होने की प्रोबेबिलिटी है 0.3 और 0 होने की प्रोबेबिलिटी है 0.2। तो मुझे क्या प्रॉफिट होगा, एक्सपेक्टेड प्रॉफिट 150 इंटू 0.5 एम प्लस और 50 into point three M plus M R C. Sir इसको सम करूंगा तो मुझे 90 रुपए का एक्सपेक्टेड प्रॉफिट होगा। मतलब मेरे पास जो लॉटरी की टिकट है उससे मुझे फ्यूचर में एक्सपेक्टेशन है कि 90 रुपए का फायदा होगा। This is expected value of option बोलते हैं।
ठीक है, कुछ बच्चों का ये कहना था सर आप सीधे 150 और आपको बाद का प्राइस तो मालूम है, तो इन दोनों का डिफरेंस क्यों नहीं निकाल लेते? अगर इन दोनों का डिफरेंस निकाल रहा हूं इसका मतलब है कि यहां मैं लॉस भी कंसीडर कर रहा हूं, जो कि गलत है। ऑप्शन में तो लॉस होता है, ठीक है, बाकी मैंने समझाया हूं आपको। तो बात क्या है, बात क्या है, हमें एग्जाम में आएगा एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन, कि जो लॉटरी की टिकट खरीद रहा है उसकी एक्चुअल में वैल्यू क्या है, उस हिसाब से हम डिसाइड करेंगे कि हमको प्रीमियम देना है तो कितना देना। सोच के बताना, मुझे प्रॉफिट कितने का होना है फ्यूचर में, नाइन्टी रुपीज, और मुझसे प्रीमियम मांगा जा रहा है एक सौ दस रुपए, क्यों तुम क्या बेवकूफी है यार, एक सौ दस रुपये आज दूंगा और फ्यूचर में नब्बे रुपए का फायदा हो रहा है, कोई मतलब। अच्छा, या फिर मुझसे प्रीमियम मांगा जा रहा है साठ रुपए, तो मैं सोच सकता हूं साठ रुपए आज देना है और फ्यूचर में तीन महीने बाद नब्बे रुपए का प्रॉफिट है एक्सपेक्टेड, सोच सकते हैं। हालांकि इसका मुझे इसे नब्बे कब मिलने वाला तीन महीने बाद, उसका प्रेजेंट वैल्यू निकालना चाहिए, वो मैं करवाऊंगा वैल्यू ऑफ ऑप्शन में। अभी मैं बात कब की कर रहा हूं, अभी मैं प्रेजेंट वैल्यू की तो बात कर ही नहीं रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं एक्सपेक्टेड वैल्यू की। ठीक है जी, ठीक है। तो एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन कैसे निकाला जाता है? कुछ नहीं, ग्रॉस पे ऑफ को प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर दीजिए बस। कुछ बच्चों का ये भी कहना था सर इसमें से प्रीमियम भी माइनस करो ना यार, वो भी तो खर्चा है। सर उसी के लिए तो सोच रहे हैं ना हम कि हमें वो प्रीमियम जो अभी हमने दिया ही नहीं है उसको क्यों, मैं वही सोच रहा हूं कि जो मुझे मिलने वाला फ्यूचर में वो पैसे मुझे आज देने चाहिए कि नहीं देने चाहिए, बस ये सोच रहा हूं मुझे कितना देना। एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन कैसे निकाला जाता है? Gross pay off into probability. इस पे दो क्वेश्चन है और दोनों क्वेश्चन, क्वेश्चंस तो बड़े सारे, पर दो क्वेश्चन मैंने सेलेक्ट किया, मेरी नजरों में अच्छे क्वेश्चन। सर एग्जाम में आता है क्या? आ सकता है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव लिखा हुआ है, अच्छे से करोगे। Equity share of P Q R limited is presently quoted 320, ये हमारे काम का नहीं है, अभी प्रेजेंटली कोटेड आएगा। यहां बच्चों की गलतियां होती है, वो इसको एक्सरसाइज प्राइस मान के सॉल्व कर देता जहां खेल खत्म हो जाएगा। The market price of the share after six month has the following probability distribution 180, 260, 280, 320, 400। Probability है 0.1, 0.2, 0.5, 0.1, 0.
बात किसकी हो रही है? पुट ऑप्शन। स्ट्राइक प्राइस कितनी है? 300। कैन बी रिटर्न लिखा हुआ है, मतलब सर 300 रुपए से नीचे जाएगा तो ऑप्शन एक्सरसाइज करेगा, पर मैं नहीं करूंगा, सामने वाला करेगा। अब सामने वाला ऑप्शन एक्सरसाइज करेगा तो मेरा लॉस है भाई, सीधी सी बात है। और जितना मेरा लॉस है उतना तो पैसा मैं सामने वाले से वसूल करूं। तो उस ऑप्शन की वैल्यू, उस लॉटरी के टिकट की वैल्यू क्या है, उसके लिए 90 रुपए तो मेरे लिए भी तो 90 रुपए ना यार। बात समझने की कोशिश करो। ऑप्शन बायर के लिए जो वैल्यू आएगा वही ऑप्शन होल्डर के लिए भी आएगा, ऑप्शन होल्डर ऑप्शन राइटर के लिए भी आएगा। मैं कह रहा हूं ये लॉटरी का टिकट से मुझे 90 का फायदा होने वाला है, तो दूसरा क्या सोचता होगा, इस लॉटरी की टिकट से मुझे 90 का लॉस होने वाला है, तो ये लॉटरी अगर मैं बेचूंगा तो मैं 90 रुपीज तो कम से कम लूंगा। यही तो मतलब हुआ ना। तो बच्चे यहाँ कंफ्यूज हो गए थे, उनका ये कहना था सर रिटर्न लिखा हुआ है, रिटर्न तो आप तो बायर के एंगल से कैसे कर सकते हो भाई, बायर के एंगल से वैल्यू निकाल लो, चाहे उसके भाई प्रोबेबिलिटी मान के चल रहा हूं दोनों की एक जैसी, यहां तो रा-, मैं उसी के हिसाब से बता रहा हूं। अब देखो 300 से कम होना चाहिए, यहां option exercise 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 lapse lapse, बस वही निकालना है। ये जो भी आया उसका ग्रॉस पे ऑफ प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई किया, ये आया और आंसर निकाल लिया thirty rupees. This is expected value of option. Return में ज्यादा फंसना मत कि ऑप्शन is return लिखा हुआ है तो दिक्कत होगी। ठीक है जी, चलिए आगे। ठीक है सर, चलते हैं। ऐसी और एक क्वेश्चन, ये क्वेश्चन अच्छा है, इसमें बच्चों के डाउट्स हैं और सुनो कहाँ डला हुआ है। एमटीपी मार्च 2022 में है, एसएम में भी आया हुआ और प्रैक्टिस मैनुअल में भी है, तो इंपॉर्टेंट तो है आपके लिए। लिखा you as an investor has purchase 4 month call option, कितना ऑफ रुपीज 10 ईच, ये 10 रुपए एक्सरसाइज प्राइस है क्या? You as an investor had purchase a 4 month call option on equity share of X limited. नहीं सर, ये 10 रुपए प्रीमियम है। यस, करंट मार्केट प्राइस है 132, हमारे काम की चीज है एक्सरसाइज प्राइस जो कि है 150। कौन सा ऑप्शन है कॉल, तो 150 से ऊपर जाएगा तो exercise. You expect the price to range between, price क्या हो सकता है, बोले 120 से 190 हो सकता है। दी एक्सपेक्टेड शेयर प्राइस ये, ये हो सकता है। ठीक है, एक्सपेक्टेड शेयर प्राइस निकालना सबसे पहले। एक्सपेक्टेड शेयर प्राइस कुछ नहीं करना, प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करना है और आंसर निकाल लेना। तो आंसर निकाल लिया होगा उन्होंने सीधा सीधा, ये आ गया एक सौ साठ रुपए पचास पैसे। यहां तो कोई समस्या नहीं, एक सौ साठ रुपए पचास पैसे। अगला पॉइंट, ये, ये वाला पॉइंट समझ में नहीं आया एक्चुअली बच्चों। पॉइंट नंबर टू में बड़े सारे डाउट्स, बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। आपको निकालना है value of call option at the end of four month. ठीक है सर, प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर देंगे, नहीं, अगर सिर्फ बात यहीं तक खत्म हो जाती तो बात दूसरी। वैल्यू ऑफ कॉल ऑप्शन निकाल दी तो मैं वैल्यू ऑफ कॉल ऑप्शन निकाल लेता, expected value of call option. बोल रहा if, if the exercise price prevails, sir इसका मतलब क्या है? बस इसका मतलब ये है कि चार महीने बाद जो मार्केट प्राइस रहेगा, चार महीने बाद मार्केट प्राइस क्या होगा, एक्सपेक्टेड मार्केट प्राइस, बोले वो एक सौ पचास ही रहेगा। एक्सरसाइज प्राइस प्रीवेल्स का मतलब है कि जो एक्सरसाइज प्राइस है वही चार महीने बाद मार्केट प्राइस रहेगा। एग्जाम ओरिएंटेड बुक्स जिसके पास भी है सुनोगे उसमें सॉल्यूशन जो बुक से करा, जिसमें क्लास ले रखा, जो बुक से करा वो गलत लिखा है, सॉल्यूशन आएगा, आंसर आएगा जीरो। एक सौ पचास और मार्केट प्राइस भी एक सौ पचास, तो उस कंडीशन में वैल्यू ऑफ ऑप्शन किया जाएगा जीरो। एक्सरसाइज प्राइस प्रीवेल्स का मतलब है, समझ गया। तीसरा एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होने वाली है आपको, सीधा सीधा काम करोगे। एक सौ पचास से ऊपर होना चाहिए और यहाँ एक्सरसाइज नहीं, यहाँ एक्सरसाइज नहीं, यहाँ एक्सरसाइज, यहाँ एक्सरसाइज, और ये मल्टीप्लाई कर दोगे तो आंसर कितना जाएगा फोर्टी। ठीक है, दोनों क्वेश्चन अच्छे हैं, दोनों ही क्वेश्चन करके चले जाना। तो हमारा बेसिक खत्म हो गया। अब हम दूसरे टॉपिक पे, ऑप्शन में मुझे तीन टॉपिक करवाने हैं, बेसिक्स खत्म, दूसरा करना ऑप्शन प्राइसिंग, और तीसरा जो करवाना है वो करवाना है क्या चीज, ऑप्शन स्ट्रेटजी। ठीक है, तो अब हम पॉइंट पार्ट नंबर टू पे चलो। चलो जी, तो आगे चले। यस सर, तो पहला पार्ट था बेसिक, आगे चल रहे हैं हम लोग, और अब जो बात करेंगे वो बात करेंगे सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ऑप्शन में, ऑप्शन प्राइसिंग। ऑप्शन प्राइसिंग पे बात हो रही है, जिसको आप वैल्यूएशन ऑफ ऑप्शन भी बोल सकते हो। ठीक है, ठीक है सर। चलो, तो मुद्दे की बात यह है कि यहां से क्वेश्चन आता है अक्सर, ऑप्शन प्राइसिंग है क्या सर, ये बताओ। ये काम की चीज है कि आखिर ऑप्शन प्राइसिंग है क्या। हमें वो जो रिसिप्ट की बात कर रहे हैं, ऑप्शन खरीदने की बात, तो बदले में कुछ देना पड़ता है जिसका नाम है प्रीमियम। अगर मैं कहता हूं ये एक पर्सन है जिसका नाम है राम, और राम कोई रिसिप्ट खरीद रहा है जिसका नाम होता है ऑप्शन। तो सर बदले में कुछ देना होता है? यस, बदले में कुछ देना होता है जिसका नाम होता है प्रीमियम, उसकी कीमत। प्रीमियम मतलब ऑप्शन की कीमत, और ये करीब करीब हमको देना है ट्वेंटी फाइव रुपीज। अभी लिया नहीं है हमने, ऑप्शन खरीदा नहीं है, अभी हम ये डिसाइड कर रहे हैं कि हमको ऑप्शन खरीदना चाहिए कि नहीं खरीदना चाहिए। तो यार वो जो मुझे पच्चीस रुपए सामने वाले से बोला कि यार मुझे कॉल ऑप्शन खरीदना है, तो उसने ये कहा कि ट्वेंटी फाइव देना पड़ेगा। तो मैं यहाँ ये कोशिश कर रहा हूँ कि ये जो ट्वेंटी फाइव है ये देना उचित है कि नहीं। मतलब यार ये ट्वेंटी फाइव का मैं जो चीज खरीद रहा हूँ उससे मुझे फ्यूचर में ट्वेंटी फाइव या उससे ज्यादा फायदा भी होने वाला है कि नहीं। तो इसके लिए मुझे क्या निकालना पड़ेगा, मुझे निकालना पड़ेगा वैल्यू ऑफ ऑप्शन। सर वो जो निकाल रहे थे बेटे वो प्रेजेंट वैल्यू नहीं थी, वो थी एक्सपेक्टेड वैल्यू। बस उसी को मैं प्रेजेंट वैल्यू निकाल रहा हूं, मुझे निकालना पड़ेगा वैल्यू ऑफ ऑप्शन, क्योंकि प्रीमियम कब देना हो रहा है, तो प्रीमियम तो आज देना पड़ रहा है, तो वैल्यू भी कब निकालना पड़ेगा, आज ही निकालना पड़ेगा। और वैल्यू ऑफ ऑप्शन निकली मान लो बीस रुपए। वैल्यू, वैल्यू का मतलब क्या होता है, वैल्यू का मतलब होता है कि मैं जो चीज खरीद रहा हूं उससे मुझे जो फ्यूचर में फायदा होने वाला उससे बीस रुपए का फ्यूचर में जो फायदा होने वाला उसका प्रेजेंट वैल्यू है बीस रुपए। मतलब यार कि किसी चीज को खरीदने से मुझे सिर्फ बीस रुपए ही मिलने वाला है और उसके लिए पच्चीस रुपए देना तो उचित नहीं है, ये तो महँगा है। महँगा, महँगा को अंग्रेजी में क्या बोलेंगे सर? ओवर प्राइस्ड, एफएम की लैंग्वेज ओवर प्राइस्ड, महँगा है, और महँगा है तो सरी खरीदने का सवाल ही पैदा नहीं। It means अगर जो प्रीमियम है, अगर जो ऑप्शन का प्राइस है वो इससे ज्यादा है, वैल्यू से ज्यादा है, तो ये ओवर प्राइस है, हम नहीं खरीद। पर अगर एक्चुअल में वैल्यू हमारा निकलता तीस रुपए कि यार अगर मैं ऑप्शन खरीदता हूं तो मुझे तीस रुपए मिलने वाला है सर, और वही चीज मुझे ट्वेंटी फाइव में मिल रही, खरीद लो, सस्ता है, अंडर प्राइस्ड, ओवर प्राइस्ड या ओवर वैल्यू नहीं खरीदेंगे, अंडर वैल्यू है तो खरीद लेंगे। तो बस ये डिसीजन लेना है। तो ये हमें, हमें निकालना क्या पड़ेगा सर, हमें ये नहीं निकालना है ट्वेंटी फाइव, हमें ये निकालना, हमें निकालना वैल्यू। ठीक, अच्छा सर वैल्यू निकालना, तो ये चीज यहाँ मैंने लिखवाया, हम वैल्यू निकालेंगे और उसका कंपैरिजन करेंगे किससे, मार्केट प्राइस से, और डिसाइड करेंगे कि हमें ऑप्शन खरीदना चाहिए कि नहीं खरीदना चाहिए। हमें ऑप्शन का प्राइस निकालना है, प्राइस एक्चुअल वाला नहीं जो मार्केट में चल रहा है, हमें निकालना थियोरेटिकल प्राइस। ठीक है जी।
तो प्राइस निकालने की टोटल मिलाकर देखा जाए तो तीन मेथड्स हमें पढ़ना है, हमें पढ़ना है, हम छोड़ेंगे नहीं कुछ भी। एक तो पढ़ना है बाइनोमियल मॉडल, एक पढ़ना है पुट कॉल पैरिटी और एक पढ़ना है BSM। Binomial, put call parity और बीएसएम। सर इसमें भी वैल्यू निकल, जैसे गुडविल होता है ना, गुडविल निकालने की भी एवरेज प्रॉफिट मेथड होता है, सुपर प्रॉफिट मेथड होता है, कैपिटलाइजेशन मेथड होता है, अलग-अलग तरीके होते हैं क्योंकि हर मेथड में कुछ ना कुछ समस्याएँ हैं। सेम यहाँ भी मुझे तीन मेथड से वैल्यू निकालना है, बाइनोमियल, पुट कॉल पैरिटी और बीएसएम। ठीक, जो इंपॉर्टेंट है वह है बाइनोमियल, यहां से क्वेश्चन आते हैं। पुट कॉल पैरिटी से क्वेश्चंस तो नहीं आते, मैं ऐसा हमेशा बोलता हूं, लेकिन एक क्वेश्चन आ गया है, हालांकि वो पूरी तरह से पुट कॉल पैरिटी का नहीं है, पर आया था, लेटेस्ट एग्जाम में आया है पुट कॉल पैरिटी, तो मैं तो पूरा पढ़ाऊंगा, चाहे आपका रिवीजन ही क्यों ना करवा रहा हूं। ठीक, और तीसरा बीएसएम से तो पता नहीं बच्चों को होश उड़ जाते हैं। 99% बच्चे फोन करके बोलते हैं सर बीएसएम छोड़ दे तो चलेगा। ये आप कमेंट्स में भी बोलने वाले हो या चैट्स में बोलने वाले हो, नहीं छोड़ना है भाई। और मैं कहता हूं एक क्वेश्चन तो कर लो, वो तो कर लीजिए जो आपके स्टडी मैट में है, क्या जा रहा है, एक, एक क्वेश्चन तो करने का बनता है। हालांकि इससे एक जमाने से क्वेश्चन नहीं आए हैं, पर इसका मतलब ये नहीं है कि आ नहीं सकता, आ सकता। अब बाइनोमियल में भी हमें तीन अप्रोच है, फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड। एक बाइनोमियल मॉडल होता है और बाइनोमियल मॉडल से वैल्यू निकालने के तीन अप्रोचेस हैं। एक का नाम है रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी अप्रोच, एक का नाम है डेल्टा हेजिंग या फिर रिस्क फ्री पोर्टफोलियो, हम डेल्टा हेजिंग के नाम से ज्यादा, और तीसरा है replicating portfolio approach. Binomial model से वैल्यू निकालोगे तो वैल्यू निकालने के तीन अप्रोच है और तीनों ही अप्रोच से ऑप्शन की वैल्यू एक जैसी आई। बात समझ में आ रही है? यस, तरीके अलग-अलग है। हमारे सिलेबस में रेप्लिकेटिंग पोर्टफोलियो नहीं है, तो क्या मैं इस मैटर पे आपसे बात करूं? बिल्कुल नहीं करूंगा। रेप्लिकेटिंग पोर्टफोलियो मैं आपको नहीं करवा रहा हूं, ना तो क्वेश्चन है, कुछ नहीं है। और डेल्टा हेजिंग, डेल्टा हेजिंग का भी एक ही क्वेश्चन है, वही क्वेश्चन करेंगे और वही क्वेश्चन एग्जाम में भी आया हुआ। तो मुद्दे की बात है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी अप्रोच। ठीक है, चले, बस इसके बाद कुछ नहीं है। इसके बाद ऑप्शन स्ट्रेटेजी है, हमारा ऑप्शन खत्म हो जाएगा। उसके बाद क्या करेंगे, फ्यूचर करेंगे जितना हो सकता। तो सर सबसे पहले बात करते हैं बाइनोमियल मॉडल। तो बाइनोमियल मॉडल पे चाहिए बाइनोमियल में सबसे पहले बात किसकी करेंगे? रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी अप्रोच, लिख लीजिए इंपॉर्टेंट, ये आपको अच्छे से करना है। अब सुनो ध्यान से, समझ रहा मैं जो बोलने जा रहा हूँ सर, पता है हम लोगों को, पर फिर भी सुन लो मेरे को, इसको इधर कर लेता हूँ, मुझे लिखने में ज्यादा प्रॉब्लम। आज रिलायंस के शेयर का प्राइस 500, ठीक है, ठीक है सर मानते, और आज से एक साल बाद, एग्जाम्पल तो नहीं है ना, नहीं तो आपको समझाना पड़ेगा, आज से एक साल बाद मुझे लग रहा है कि शेयर का प्राइस 600 भी हो सकता है और शेयर का प्राइस 400। आज कितना है 500, और मुझे ऐसा लग रहा है 600 भी हो सकता है, 400 भी हो सकता है, दो प्राइस हो सकते हैं। एक्सरसाइज प्राइस कितना है 510, ऑप्शन कौन सा है कॉल, जैसी कॉल है तो मैं एरो का निशान बना, ठीक है सर। तो सर मुझे सोच समझ कर, क्या आज से एक साल बाद रिलायंस का शेयर 600 हो सकता हो सकता, 400 हो सकता हो सकता। सर 600 और 400 के अलावा 300 हो सकता है? नहीं हो सकता सर। मतलब यार प्राइस तो कुछ भी हो सकता है ना, कुछ भी हो सकता है, पर बाइनोमियल मॉडल में एजम्पशन लेकर बनाया गया है कि आज से एक मैच्योरिटी पे दो ही पॉसिबल प्राइस हो सकते हैं और वो पॉसिबल प्राइस आपको दिया रहेगा। सबसे बेकार एजम्पशन बाइनोमियल का कि on maturity only two possible price, वो दो पॉसिबल प्राइस दिया रहेगा। बताओ अब करना क्या है सर, पास 600 भी क्वेश्चन में दिया रहेगा, या तो प्राइस ज्यादा हो सकता है या तो प्राइस कम हो सकता है, आप इसको जो नाम दे दो, मैक्सिमम प्राइस, मिनिमम प्राइस, जो नाम दे दो कोई फर्क नहीं पड़ता। ठीक है सर, बात समझ में। अब मैं आपसे एक बात बोल रहा हूं, सोच समझ के बोलना। 600 हो सकता, मान लो 600 हो गया प्राइस, सोच रहे यार 600 भी हो सकता है, 400 भी हो सकता है। एक्सरसाइज प्राइस कितना 510, अगर 600 हो सकता है तो प्रॉफिट है कि नहीं है? है सर, ग्रॉस पे ऑफ बोलो कितने रुपए का प्रॉफिट दिख रहा है सर? ग्रॉस पे ऑफ 90 रुपए, ऑप्शन एक्सरसाइज होगा, ठीक है। और सर अगर 400 हो गया तो ऑप्शन लैप्स होगा जीरो।
यहाँ तक ठीक है। मैं कुछ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, एक बार सुनोगे ना तो बात ही खत्म हो जाएगी, कुछ नहीं बचेगा। तो सर इसको क्या ना बोला जाता, 600 को यूएस, यूएस मतलब अपर प्राइस, और इसको डाउन स्टॉक, एस का मतलब स्टॉक। इसको मैं यूएस बोल सकता हूं, इसको मैं डीएस बोल सकता हूं, बोलने में कोई दिक्कत नहीं। US upper price, down price. ये पे ऑफ है, किसका पे ऑफ है? कॉल का। जब प्राइस अप होता तो इसको सी यू बोल सकते हैं, सी यू, और इसको क्या बोल सकते हैं? C D. यहां तक कोई समस्या नहीं। अभी मैं आपसे बोल रहा हूं कि भाई साहब ऐसा है सर, प्राइस 600 भी हो सकता है, प्राइस 400 भी हो सकता है। अगर 600 होता है तो 90 रुपए का पे ऑफ है, अगर 400 होता तो ऑप्शन ही एक्सरसाइज नहीं होगा। अब मैं आपसे कुछ कह रहा हूं कि सर ऐसा है कि प्राइस 600 की प्रोबेबिलिटी है 0.7 और इसकी प्रोबेबिलिटी है 0.3। इट मीन्स क्या हमें 90 रुपीस का पे ऑफ मिल सकता है? यस। तो 90 रुपीस का पे ऑफ मिलने की प्रोबेबिलिटी कितनी है? 0.7। और जीरो मिलने की प्रोबेबिलिटी कितनी है? 0.3। इसके अलावा और प्रोबेबिलिटी है नहीं है। तो क्या एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन निकाल सकते हो? Yes sir, expected value of option 90 into 0.7 और 0 इंटू 0.3, 90 इंटू 0.7, तो सर रुपीज 63। यस, क्या ये हम पहले से निकालना जानते हैं? यस, रुपीज 63। ठीक है जी, ठीक है। अब 63 जो मिलेगा मुझे वो कब मिलेगा? आज मिलेगा कि एक साल बाद? एक साल बाद। पर प्रीमियम तो मुझे आज देना पड़ा ना, तो उसका क्या निकालेंगे हम? प्रेजेंट वैल्यू। अब प्रेजेंट वैल्यू निकालना तो बच्चा बच्चा जानता। मान लो 10% रेट है, तो ये आ गया 57.27। इसी को नाम बोला जाता है कॉल ऑप्शन का वैल्यू, जिसको मैं सी जीरो बोल सकता हूं। बस, मतलब सर सीधी सीधी बात आप ऐसा बोल सकते थे कि जो एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन है उसका प्रेजेंट वैल्यू निकालोगे तो वही वैल्यू ऑफ ऑप्शन आएगा। हाँ जी, वही बोलना चाह रहा हूं, बाकी और कुछ नहीं। पर इसका फॉर्मूला है, और फॉर्मूला क्या लिखना है? हाँ जी लिखना है, फॉर्मूला लिखना है। तो फॉर्मूला क्या बन सकता है? सी जीरो का, सी जीरो का फॉर्मूला बन सकता है सर सी यू, और मल्टीप्लाई किससे कर रहे हैं? पी से, प्रोबेबिलिटी। तो सर इसको ऐसे लिख सकते हैं, सी यू पी लिख सकते हैं, प्लस।
ये क्या है? सी डी और मल्टीप्लाई किससे कर रहे हैं? सर ये भी तो प्रोबेबिलिटी है ना। हाँ, पर जो प्राइस नीचे जा रहा है ना उसकी प्रोबेबिलिटी को हम पी नाम नहीं देते, उसकी प्रोबेबिलिटी को बोलते हैं वन माइनस पी। मतलब अगर ये पॉइंट सेवन है तो ये दो ही तो पॉसिबल प्राइस है, तो ये क्या आएगा सर? पॉइंट थ्री ही आएगा। कैसे आया सर? प्रोबेबिलिटी का टोटल होता है वन, वन में से माइनस कर दिया पॉइंट सेवन तो पॉइंट थ्री। तो सर इसको कैसे लिखते हैं? C D one minus P, और डिवाइड किससे करेंगे? वन प्लस आर, पर वन प्लस आर ना लिखकर यहां क्या लिखा जाता है? आर। बस फॉर्मूला अजीब सा लग रहा है, कॉन्सेप्ट अजीब सा नहीं है, कॉन्सेप्ट आसान। ठीक है तो सर, ठीक है, तो सर ये प्रोबेबिलिटी दिया रहता है कि बस समस्या यही तो है। प्रोबेबिलिटी का मतलब ये वाली प्रोबेबिलिटी नहीं, प्रोबेबिलिटी लेना पड़ेगा रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी। ठीक, ठीक है सर, रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी। अभी सुनो और बात सर, रेट जो है जिससे हम डिस्काउंटिंग करेंगे वो रेट कौन सा रहेगा? वो रेट रहेगा risk free rate. Risk free rate कर सर, रिस्क फ्री रेट क्यों? क्योंकि सर हम तो ऑप्शन का वैल्यू निकाल रही है तो एक्सपेक्टेड है ना। अगर जो चीज एक्सपेक्टेड है उसको कभी भी हम रिस्क फ्री से डिस्काउंटिंग नहीं करते, ये तो हम अच्छे से जानते हैं, बचपन से जानते हैं। जो एक्सपेक्टेड है उसको रिस्क, जिसमें रिस्क है उसको आप रिस्क फ्री से डिस्काउंटिंग कैसे कर सकते हो? कर सकते हैं। मैं आपसे ये बोल रहा हूं, ये दिख तो रहा है एक्सपेक्टेड, पर ये एक्सपेक्टेड नहीं है, पक्का है, रिस्क है ही नहीं इस दुनिया में, रिस्क नहीं है। नाम क्या है? Risk neutral probability. ये वाली जो प्रोबेबिलिटी आप निकालोगे वो रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी निकालोगे, ठीक है। इसलिए इसको जो डिस्काउंटिंग करोगे वो किससे करोगे? रिस्क फ्री रेट से। याद रखना, डिस्काउंटिंग रिस्क फ्री से करो। सवाल है कि प्रोबेबिलिटी कैसे निकाल, <clears throat> प्रोबेबिलिटी निकालने का एक डेरिवेशन है जो मैं नहीं करवाऊंगा। हाँ, मैं फॉर्मूला जरूर बता दूंगा कि क्या है। प्रोबेबिलिटी निकालने का एक फॉर्मूला है P is equal to, और ये प्रोबेबिलिटी हमेशा 600 के लिए निकलेगी। Formula R minus D U minus D. R का मतलब तो सर हमको मालूम, 10% लिया था तो 1.10। सर डी का मतलब क्या है? अब सुनो, और यू का मतलब क्या है? अब यू और डी का मतलब समझाने की कोशिश कर रहा हूं। यू का मतलब प्राइस 500 से कितना हो गया? 600। बोलो बढ़ा कि नहीं बढ़ा? बढ़ा। तो बताओ यहां से कितना टाइम से ज्यादा, टाइम से निकालने की कोशिश कर रहा हूं सर, 600 डिवाइडेड बाय 500, भाई 500 से कितने गुना ज्यादा प्राइस बढ़ सकता है सर? 1.2 टाइम्स। इसको बोलते हैं यू, ये यू आए।
और डी अगर गिरेगा तो कितना? सर 400 हो जाएगा, तो 400 डिवाइडेड बाय 500, तो सर ये आ गया 0.8, इसको बोला जाता है डी। तो 1.10, 0.8, 1.20 माइनस 0.8, दिस इज, और इसको सॉल्व करने से जो आएगी वो आएगी risk neutral probability of upper price, important है अपर प्राइस। तो लोअर प्राइस का प्रोबेबिलिटी 1 माइनस पी। सब प्लीज एक बार पूछे, रटना नहीं चाहते, मैं रटवा भी नहीं रहा हूं, पर कोई कहेगा इसका डेरिवेशन करवाओ, वो मैंने रेगुलर क्लास में आपको करवा रखा है, बुक में भी उसका डेरिवेशन का फॉर्मूला है, मैं यहाँ नहीं करवा सकता, सॉरी यार, यहाँ इसका के, अभी के लिए सॉरी। किसी भी फॉर्मूले का मैं डेरिवेशन नहीं करवाऊँगा और डिस्क्रिप्शन में भी नहीं दूँगा। क्या करोगे डेरिवेशन का, अल्टीमेटली यही करना है। हालाँकि कॉन्सेप्चुअल अच्छा है, जो पहली बार पढ़ रहे वो ना देखे वीडियो, ठीक है सर। तो बात समझ, हमें दो ही काम करने हैं, हमें निकालने हैं प्रोबेबिलिटी, फिर हमें निकालना है वैल्यू। कितना नंबर मिलेगा, 8। तो फॉर्मूला देखते क्या लिखा हुआ है यहाँ, मैं आपको पढ़ा रहा हूं। तो भाई क्या क्या लिखा हुआ है, बस एक तो स्टैंडर्ड नोटेशन निकालना पड़ेगा, यू किसको बोलते हैं, डी किसको बोलते हैं, आर क्या है, इस तरह से। दूसरा रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, P R minus D U minus D. उसके बाद बाइनोमियल ट्री बनाना है बनाओ, नहीं बनाना है मत बनाओ, आईसीएआई ने नहीं बनाया। और उसके बाद वैल्यू ऑफ कॉल निकाल लीजिए, फॉर्मूला ये है तो वैल्यू ऑफ पुट का फॉर्मूला ये हो जाएगा, ठीक। फॉर्मूले के मैटर पे मैं और बात कर लूँगा, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है सर। बाकी कॉन्सेप्ट ईजी है। चलिए जी आगे एक क्वेश्चन उठाया, क्वेश्चन नंबर 8, क्वेश्चन नंबर 8 पे आ जाइए जल्दी से। क्वेश्चन नंबर 8, 8, 8, 8, 8, ठीक, देखिए एक बार। देखो, the current market price of an equity shares of Panchayat limited 420, इसको बोला जाता है एस या एस जीरो भी बोल सकते हैं, चार। Within a period of 3 months the maximum, जिसको हम क्या बोलते हैं यूएस, मैक्सिमम प्राइस कितना है 500 और मिनिमम प्राइस मतलब डीएस, ये कितना दिया है 400। If the risk free rate है 8% पर एनम है, याद रखना पीरियड कितना है 3 मंथ, 8% है पर एनम, तो 3 महीने का 8 इंटू थ्री बाई ट्वेल्व, दो परसेंट।
आपको निकालना है और साफ साफ लिखा है रिस्क न्यूट्रल से। अगर बोलेगा सिर्फ बाइनोमियल मॉडल से निकालो ना, सिर्फ बोलेगा बाइनोमियल मॉडल से, तो मैं रिस्क न्यूट्रल ही लगाऊंगा, रिस्क न्यूट्रल ही लगाऊंगा। बाइनोमियल मॉडल में कितनी अप्रोच से क्वेश्चन किया जा सकता? तीन अप्रोच। अगर क्वेश्चन में लिखा रिस्क न्यूट्रल से निकालो तो रिस्क न्यूट्रल, क्वेश्चन में बोलेगा डेल्टा हेजिंग तो डेल्टा हेजिंग, पर क्वेश्चन में सिर्फ बोला कि बाइनोमियल मॉडल से आपको वैल्यू निकालना है तो सिर्फ क्या लगाएंगे? Risk neutral. सर वजह, एक तो आईसीएआई यूज करता है, दूसरा सिंपल है, डेल्टा हेजिंग थोड़ा सा मुश्किल है। और यहां ये शब्द लिखा ई पॉइंट जीरो टू, मतलब कंटिन्यूअसली कंपाउंड। वैसे इसका वैल्यू दिया हुआ है और नहीं दिया हुआ होता तो हम वैसे भी सॉल्व करते। तो भगवान का नाम लिया जाए और पहला क्या किया जाए सर? पहला निकाल करना पड़ेगा हमको रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी। तो चलो कहाँ का क्वेश्चन है? स्टडी मैट का क्वेश्चन। तो ये लिखा मैंने एस, उसके बाद मैंने यू निकाला, ये यू, उसके बाद मैंने डी निकाला, उसके बाद ई, आर दिया है दो परसेंट और दो परसेंट का कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग लेना। अब वैसे तो हम पी का फॉर्मूला क्या लिखते हैं? पी का फॉर्मूला लिखते हैं आर माइनस डी और you minus D, पर यहां आएगा E R T minus D क्योंकि कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग और you minus D, ऐसे लिखना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो one point zero two zero two minus D this divided by, ये आ गया point two eight four four. ये प्रोबेबिलिटी किसका आया? अपर प्राइस का। तो लोअर प्राइस का प्रोबेबिलिटी क्या होगा? वन माइनस दिस। एक बाइनोमियल ट्री बना लेते हैं। शेयर का प्राइस, मार्केट प्राइस कितना? चार सौ बीस। इसको बोला जाता है बाइनोमियल ट्री। क्या हो सकता है सर? फाइव हंड्रेड हो सकता है, चार सौ हो सकता है। एक्सरसाइज प्राइस कितना? चार सौ पचास। यहां गड़बड़ होता है बच्चों से नाइन्टी पर। एक्सरसाइज प्राइस है चार सौ पचास। ऑप्शन कौन सा ये तो पता ही नहीं। बात है कॉल ऑप्शन की, मतलब यहाँ एरो का निशान बना दो, कॉल ऑप्शन की बात। अब तैयार हो? यस। सबसे पहले सी यू करते हैं। सर सी यू आ गया पचास, चार सौ पचास से बढ़ना चाहिए और चार सौ पचास से ज्यादा है, कितना है? फाइव हंड्रेड है, तो कॉल का पे ऑफ कितना आ गया? पचास। अधिकतर बच्चों से क्या गलती हो, मेरा काम है रिवीजन में यह बताना कि आप लोगों ने क्या गलती किया था एग्जामिनेशन। जब मैंने टेस्ट लिया तो पाया गया है कि बच्चों को नॉलेज सब कुछ है, इतनी छोटी सी गलती करते हैं। कुछ बच्चों ने इसमें पे ऑफ अस्सी रुपए लिख दिया था, क्यों भाई? क्योंकि वो भूल गए थे कि यार ये वो इसको एक्सरसाइज अस्सी रुपए ले, बस जीरो नंबर मिलेगा, मिलना ही था। बस ये सोच समझ के करना, पूरा कॉन्सेप्ट बैठ धरा का धरा रह जाएगा, पूरा कॉन्सेप्ट जो कर। ठीक है सर, कॉल का पे ऑफ आएगा पचास, अगर फोर हंड्रेड हुआ तो ऑप्शन ही एक्सरसाइज नहीं करोगे, जीरो। अब बात है यहाँ पचास की प्रोबेबिलिटी है ये और जीरो की प्रोबेबिलिटी है ये। अब आगे क्या करना है, आगे बस फॉर्मूला लगाएंगे, पचास रुपए का मिलेगा, इसकी प्रोबेबिलिटी है जीरो और डिवाइडेड बाय, तो ये आ जाएगा फाइनल कॉल ऑप्शन का वैल्यू। ठीक है जी, ये क्वेश्चन ना प्लीज बना लीजिएगा, प्लीज बना लीजिए। तो बाइनोमियल का ये क्वेश्चन मुझे ऐसा लगा था कॉन्सेप्ट उठाने के लिए अच्छा। और एक क्वेश्चन है जो पुराने जमाने के प्रैक्टिस मैनुअल में भी था और आपके एसएम में भी डला हुआ, और इस क्वेश्चन की बात कर रहा हूँ। ठीक है, ये क्वेश्चन इतना घुमाया इतना घुमाया, अल्टीमेटली लास्ट में कुछ पूछा ही नहीं। और क्वेश्चन इतना छोटा सा है कि यार ये आठ नंबर का अब बस क्वेश्चन खत्म हो गया। सर तो ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन मैं होमवर्क दे रहा हूँ सर, रिवीजन में भी होमवर्क ये मुझे नहीं करवाना चाहिए था। ये आठ नंबर का क्वेश्चन बनता नहीं है, एसएम में है, न्यू सिलेबस एंड पीएम में भी कर लेना भाई। ठीक है, इसमें प्रोबेबिलिटी भर निकालना है, प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला आपके पास में है, तो ये होमवर्क है। डाउट्स आएगा तो कमेंट्स में पूछ लेना, ठीक है, इस पर मैं ज्यादा फोकस नहीं, ये मुझे नहीं डालना चाहिए था, ये निकालना प्रोबेबिलिटी निकालना, इतना आसान क्वेश्चन। अब आते हैं टू पीरियड बाय, ये इंपॉर्टेंट है, टू पीरियड बाइनोमियल मॉडल आ रहा, पूछ रहा है आज। ठीक, पहले मैं बात करूंगा टू पीरियड बाइनोमियल मॉडल, सुनोगे ध्यान से। शेयर का प्राइस है फाइव हंड्रेड और हमने कहा कि यहाँ कितना हो सकता है सर, ये सिक्स हंड्रेड भी हो सकता है और ये फोर हंड्रेड भी हो सकता है, ऐसा कुछ किया था शायद हमने कब, एक साल। सवाल ये है कौन कहता है कि ऑप्शन हमेशा मैच्योरिटी को ही एक्सरसाइज हो सकते हैं? वो तो यूरोपियन ऑप्शन है जो मैच्योरिटी को ही एक्सरसाइज हो सकते हैं। आप कह रहे हो कि मैच्योरिटी को दो पॉसिबल प्राइस है, एग्री, मानते हैं बाइनोमियल, आप जो बोल रहे हो वो सही है, पर यार मैच्योरिटी को दो पॉसिबल प्राइस हो सकते हैं सर, लेकिन किसने कहा कि हम मैच्योरिटी तक रुकेंगे? हम तो बीच में भी एक्सरसाइज कर सकते हैं, हम बीच में क्यों एक्सरसाइज नहीं कर सकते? हम तो छह महीने में भी तो ऑप्शन एक्सरसाइज कर सकते हैं, कोई रोक थोड़ी नहीं सकता। हमारा जो ऑप्शन है उसका नाम यूरोपियन है ही नहीं है, हमारा जो ऑप्शन है उसका नाम तो अमेरिकन है, फिर कैसे करें?
तो उनका कहना चलो भाई ठीक है, आप इस पीरियड को मान लेते हैं कि दो दो पार्ट में बांट लेते हैं, छह महीने का। हमने कहा हाँ छह महीने का, इस रूट से भी जा सकते। बोले ठीक है, फिर मान लो यहाँ दो पॉसिबल प्राइस हो सकता है, एक यहाँ हो सकता है एक यहाँ हो सकता है। मतलब, मतलब अब इनका ये कहना है कि मान लो वन ईयर पीरियड है तो उसको हमने छह छह महीने में बांट लिया। आप ये बोल रहे हो ना कि बीच में एक्सरसाइज कर सकते हो, हमने कहा हाँ, तो आप छह महीने बाद एक्सरसाइज कर सकते हो। हमने कहा चलो मानते हैं छह महीने बाद, तो बोले मान लो छह महीने बाद एक्सरसाइज कर सकते हो तो छह महीने बाद दो पॉसिबल प्राइस हो सकते। हद हो गई यार ये तो। हमने कहा हम तीन महीने में, तो उसको उन्होंने नाम दिया two period binomial model. Two period binomial model का मतलब होता है कि हर छह छह एक साल है तो एक साल को दो पार्ट में बांट लिया। तो अब डायग्राम कैसे बनाया, उन्होंने कहा डायग्राम अब ऐसे बन जाएगा, कोई चिंता वाली बात थोड़ी ना। ये देख लो, तो बोले ये है 500, अब दो पॉसिबल बाद छह महीने बाद हो सकता है और उसके बाद फिर छह महीने बाद दो पॉसिबल प्राइस, ये लो, ये हो गया छह महीने और ये हो गया बारह। हमने कहा भाई it means उन्होंने कहा अगर यहाँ 600 हुआ और यहाँ 400 हुआ तो फिर ये 20% से बढ़ा दो या 20% से डाउन कर दो, फिर यहाँ दो पॉसिबल प्राइस हो सकता है। अब तो ठीक है। मैंने कहा ठीक है, मानता हूं मानता हूं। अभी सुनो सुनो इंपॉर्टेंट। मैंने कहा अगर तीन ऐसा किसने कहा कि मैं छह महीने में एक्सरसाइज, मैं तो तीन महीने में भी तक, तो बोले फिर ठीक है उसको चार पीरियड में बांट लो। ऐसे बहुत सारे अनलिमिटेड पीरियड हो सकते हैं, पर क्योंकि हमारे हाथ बंधे हुए हैं, हमसे इतना कैलकुलेशन नहीं मांगा जा सकता, इसलिए हमारे सिलेबस में only two period binomial model है। वैसे मल्टी पीरियड बाइनोमियल, बाइनोमियल मॉडल हो सकता, पर टू पीरियड बाइनोमियल मॉडल। और ये काम कहां पड़ेगा, ये सिर्फ और सिर्फ यूजफुल है अमेरिकन ऑप्शन, यूरोपियन में तो कुछ है ही नहीं। यूरोपियन में तो आपको डिस्काउंट, आप यहीं एक्सरसाइज कर सकते हो तो बात ही खत्म। ये प्रॉब्लम कहां आती है, अमेरिकन में आती है, जब आपके पास एक चॉइस होता है कि आप बीच में भी ऑप्शन एक्सरसाइज कर सकते हो। ठीक है सर, यहां तक बात समझ में। अब कहना क्या चाहते हो, अब कहना क्या चाहते हो, समस्या क्या है, बस वो सुनना। अगर ये समझ लिए तो टेंशन खत्म। 500, दो पॉसिबल प्राइस, फिर ये, फिर दो पॉसिबल प्राइस, ठीक है, यहां तक ठीक है, ठीक। अब सुनो ध्यान से, हम प्रोबेबिलिटी निकालेंगे, यस। क्या यहाँ एक्सरसाइज कर सकते हैं छह महीने में? यस। क्या हम एक साल में भी एक्सरसाइज कर सकते हैं? देखो हमारे लिए चॉइस वाली बात क्या होगी, बस वही समझाना चाहता हूँ। मान लो यार हम यहाँ एक्सरसाइज करते हैं तो यहाँ आ गया 22, यहाँ एक्सरसाइज करते हैं तो यहाँ आ गया पांच रुपए, मन से लिखा। और सर इसको फिर हमने प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई किया, कौन सी प्रोबेबिलिटी, रिस्क न्यूट्रल, और इसका हमने प्रेजेंट वैल्यू निकाला, कहाँ, यहाँ के लिए। इसको नोड बोला जाता है, नोड वन टू इसको बोला, इसको वन ले लेते, इसको टू ले लेते, इसको थ्री ले लेते, या नोड ए बी सी भी लिख सकते हो, ठीक। तो इसका प्रेजेंट वैल्यू निकाला सर हमने, ठीक। और प्रेजेंट वैल्यू आया मान लो यहाँ तक, यहाँ तक प्रेजेंट वैल्यू आया मान लो पंद्रह रुपए। सुनना मैं जो कहना चाहता हूँ, मैं कहाँ खड़ा हूँ सर? आप यहाँ खड़े हो, मैं सोच रहा हूँ, मैं सोच रहा हूँ, क्या सोच रहा हूँ? मैं ये सोच रहा हूँ यार, अगर मैं यहाँ एक्सरसाइज नहीं करता, मैं सीधा लास्ट में एक्सरसाइज करता हूँ, तो जो पे ऑफ मिलेगा प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करके यहाँ निकाला और ये आ रहा है पंद्रह रुपए। मतलब मैं सोच रहा हूँ यार पंद्रह रुपए का फायदा हो सकता है अगर मैं बीच में एक्सरसाइज नहीं करता हूँ, सीधे लास्ट में जाता हूँ तो। पर मैं यहाँ रह के ये सोच रहा हूँ अगर मैं यहीं एक्सरसाइज कर लेता हूँ, मान लो मैं यहीं एक्सरसाइज कर लेता हूँ तो कितने का फायदा? तो आंसर आया अगर आप यहीं एक्सरसाइज कर लेते हो तो आपको पे ऑफ मिलेगा पच्चीस रुपए। आगे एक्सरसाइज करता हूं तो पंद्रह और यहीं कर लेता हूं तो पच्चीस, तो मैं आगे क्यों जाऊं? मेरे पास तो अपॉर्चुनिटी है किस बात की, यही एक्सरसाइज करने की। पच्चीस जेब में लो यार, आगे क्यों जाना? It means मेरे लिए अगर यहां देखो तो मेरे रिसिप्ट की कीमत क्या है, मेरे लॉटरी के टिकट की कीमत क्या है? लॉटरी के टिकट की कीमत पंद्रह रुपए नहीं है, पच्चीस रुपए, क्योंकि मुझे, मैं आज ही एक्सरसाइज करके पच्चीस ले जाऊंगा। पर अगर इसका कहूं इसकी प्रेजेंट वैल्यू आई तीस रुपए, तो बोलो क्या करूं? अगर मैं यहां एक्सरसाइज करता हूं तो पच्चीस रुपया मिलेगा, पर अगर एक्सरसाइज नहीं करता हूं और आगे जाता हूं तो तीस रुपए मिलेगा। तीस रुपए, तीस रुपया अच्छा ना यार, तो मैं यहां क्यों एक्सरसाइज करूं? बस मुझे यही क्रॉस चेक करना होता है किसमें, अमेरिकन ऑप्शन, कि हमें आगे जाना है कि हमें आज ही एक्सरसाइज करना है, बस ये डिसाइड करना बात। कुछ बच्चों का कहना है सर इसमें तो प्रोबेबिलिटी से, ये तो आगे पता नहीं क्या होगा, ये मिलेगा कि मिलेगा ना यार, रिस्क न्यूट्रल है, रिस्क है ही नहीं, आप पक्का पक्का मिलेगा, ठीक। तो बस यही काम करना होता है। करे एक आध, मैंने इसमें एग्जाम्पल नहीं लिया है, मैंने सीधा क्वेश्चन उठाया, दो क्वेश्चन उठाए, एक एग्जाम में आया था वो और एक स्टडी मैट में, वो भी एग्जाम में आ चुका था, दोनों ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो ठीक है सर, तो आ जाइए क्वेश्चन नंबर इलेवन पर, सीधा सीधा। क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या बोल रहा है एक बार देखो, टू पीरियड बाइनोमियल।
लिखा है a two year free for a share of stock in ABC Limited is as follows. Node one सौ रुपए है आज शेयर का प्राइस, बढ़ के 108 भी हो सकता है या 95 भी हो सकता है। कब? एक साल बाद। इट मीन्स ये टोटल पीरियड जो है ना वो दो साल का है, और दो साल के पीरियड को उसने एक साल, एक साल, एक साल, एक साल, दो भागों में बांट। तो क्या हम इसको देखकर यू निकाल सकते हैं? यस, 108 डिवाइडेड बाय 100 तो 1.08, और यहाँ सर 95 डिवाइडेड बाय 100 तो सर 0.95। ठीक, तो इसके हिसाब से क्या निकालेंगे? प्रोबेबिलिटी निकालेंगे। किसके लिए? नोड वन के लिए। ऐसे इसका भी चेक कर लो, क्या ये इसका भी यू उतना ही आ रहा है? 116.64 डिवाइडेड बाय 108। सर उतना ही तो आ रहा है, 1.08। कभी कभी अलग आता है। मेरी बात समझने की कोशिश करो, मैं क्या कहना चाहता हूँ। इंस्टीट्यूट कभी भी आपके साथ खेल खेल सकता है। मैं ये कहना चाहता हूँ सर प्रोबेबिलिटी कैसे निकलेगी? यहाँ की प्रोबेबिलिटी, यहाँ की प्रोबेबिलिटी तो ठीक है, यहाँ जो प्रोबेबिलिटी यहाँ की आएगी वो प्रोबेबिलिटी यहाँ की आएगी, ये जरूरी नहीं है हमेशा, पर 99% केसेस में प्रोबेबिलिटी एक जैसी आती है। कहना क्या चाहते हो वो मैं आपको समझाऊँगा। मैंने आपको पॉसिबल प्राइस बता दिया है, ठीक है। Consider two year American, important शब्द मुझे यही तो चाहिए था, अमेरिकन कॉल ऑप्शन, मतलब क्या बीच में भी एक्सरसाइज किया जा सकता है? यस। अगर सर कुछ नहीं लिखा रहता तो क्या मानते? मेरा दिल कहता है कि अमेरिकन मानना चाहिए, पर मेरे दिल के हिसाब से बात नहीं चलेगी। आईसीएआई यूरोपियन मान लेता है, तो सर उसको कैसे सॉल्व करेंगे? कुछ सॉल्व नहीं करना है आपको, क्रॉस चेक करना ही नहीं है आपको, सीधा मैं बताऊँगा यूरोपियन वाला भी करवाऊँगा। Consider a 2-year American call option on the stock of ABC Limited with a strike price. ये मेरे काम की चीज है क्योंकि इसी में गड़बड़ होता है। स्ट्राइक प्राइस दिया है कितना? 98। The current price of stock is rupees 100, ये तो दिया हुआ है। Risk free return is 5%, हमें वही चाहिए था risk free return. With a continuously compounding use करना, 1.05127 वैल्यू दे दिया है, नहीं दिया होता तो निकाल लेते। कैसे निकालते वो आपको पता है, 4096 वाला पता है कि नहीं पता होगा।
Assume two time period of one year each. मुझे मालूम है ना यार, ये तो यहीं से पढ़ने से समझ में आ गया। Using the binomial the probability of price moving up and down, probability निकालना, प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला पता है क्या sir? P is equal to E R T minus D और you minus D, ठीक, वही लगाया होगा। तो देखते हैं, पहले उसने यू निकाला, फिर उसने डी निकाला और आर मतलब ई आर, और फिर ये इक्वेशन निकाला E R T one point five one two seven है क्या, जीरो फाइव वन होना चाहिए, मिस्टेक हुई है यहाँ, इसको ठीक कर लेना, one point zero five one two seven और ये करके आ गया पॉइंट सेवन एट। तो यहाँ आपको ये ट्री बनाना चाहिए, आईसीएआई ने बनाया हुआ है, दिख रहा होगा आपको, मुझे पूरी उम्मीद। तो उसने लिखा point seven eight point two two, किस्मत से यहाँ भी point seven eight point two two point seven eight point three five नहीं पॉइंट टू टू, ठीक है, मिस्टेक है यहाँ भी ठीक कर लीजिएगा, पॉइंट टू टू है, ठीक है जी, दिख रहा है, ठीक है। सबसे पहला काम होगा, क्योंकि यहाँ गलती ये होती है हम लोगों को एक्सरसाइज प्राइस दिखता नहीं है, और ये है एक्सरसाइज प्राइस 98, 98 से ऊपर जाएगा तो एक्सरसाइज। तो पहले यहाँ से हम एक बार पे ऑफ लिख लेते हैं, पे ऑफ लिखने की कोशिश कर रहा हूँ। अगर 116.64 हुआ तो, तो 116.64 माइनस 98, 18.64, ये सही है। रेट कहाँ है यार? अगर 102 हुआ तो भी एक्सरसाइज होगा, तो 102.6 माइनस 98, 4.60, ये भी सही है। अगर 90.25 हुआ तो 0, ये ठीक है। अच्छा, अगर 108 हुआ तो भी तो एक्सरसाइज हो सकता है, यस, कौन सा है? अमेरिकन, तो नाइन्टी, एक सौ आठ माइनस नाइन्टी एट, तो सर दस रुपए का पे ऑफ है यहाँ। अगर हमको यहाँ एक्सरसाइज करना पड़ा तो दस रुपया मिलेगा, और यहाँ तो एक्सरसाइज हो नहीं सकता, तो यहाँ का पे ऑफ हो गया जीरो। यहाँ तक ठीक है। ये टेबल बनाया, प्रोबेबिलिटी लिख लिया और पे ऑफ लिख लिया। सर इसको सी यू यू क्यों नाम दिया? क्योंकि सी कॉल ऑप्शन है, बड़ा और बड़ा, तो हमने सी यू यू ऐसे आप लिख सकते हो अपने से, नहीं भी लिखोगे तो भी कोई समस्या ठीक है सर। अब क्या करना है, मुझे निकालना वैल्यू ऑफ ऑप्शन। अब सुनोगे वैल्यू ऑफ ऑप्शन कैसे निकलेगा इसमें, पहले इस नोड के लिए निकालोगे वैल्यू ऑफ ऑप्शन, इस नोड, इसको नोड बोला जाता है नोड टू के लिए, फिर नोड थ्री के लिए निकालो और फिर लास्ट में नोड वन के लिए निकालोगे। यहां तक ठीक? यस सर। करना क्या है, दिस ये मिलेगा, इसकी प्रोबेबिलिटी पॉइंट सेवन एट, ये भी मिलेगा, इसकी प्रोबेबिलिटी पॉइंट टू टू। तो this into this, this into this divided by present value, और मुझे यहां तक के लिए प्रेजेंट, यहां तक खींचना है, यहां तक प्रेजेंट वैल्यू निकालो। तो चलो, तो सबसे पहले कहां के लिए निकालोगे, नोड टू, ये नोड टू के लिए 18.64, कहां से आया 18.64, 18.64 और 4.60 और उसका प्रेजेंट वैल्यू, तो ये आ गया 14.7। यहाँ वैल्यू आ गया 14.71, 79 या 71 जो भी होगा। अगर हम आगे जाते हैं तो जो मिलेगा वो मिलेगा 14.7, अगर नहीं जाते हैं तो दस रुपए मिलेगा। क्या करूं, क्या दस रुपए लेकर जेब में रखकर खुश हो जाए या हिम्मत करे आगे जाए? सर ये आगे जाएगा तो पक्का मिलेगा, हाँ ना भाई, रिस्क न्यूट्रल, तो सर आगे जाओ ना। आज ऑप्शन एक्सरसाइज करोगे तो दस ही का फायदा है, आगे जाओगे तो आपको फोर्टीन रुपए मिलने वाला है। ठीक है सर, तो नोट ए, इसमें से जो भी हायर है, अगर सर ये पंद्रह रुपए होता तो मैं आगे जाता नहीं, ये कैंसिल कर देता और मेरे लिए यहाँ ऑप्शन का वैल्यू हो जाता पंद्रह रुपए, पर आगे जाने से फायदा है तो ऑप्शन का वैल्यू कितना है फोर्टीन पॉइंट, जो भी हायर होगा वो ले लेगा फोर्टीन पॉइंट सेवन नाइन, और डिफरेंस इंट्रिंसिक वैल्यू है दस रुपए, इंट्रिंसिक वैल्यू मतलब डिफरेंस, तो उस हिसाब से जो भी हायर है वो लेना पड़ेगा, तो आंसर आ जाएगा फोर्टीन पॉइंट सेवन। ठीक है जी। ऐसी अब नोट थ्री के लिए this into point seven eight, this into point two two divided by वो करोगे तो आंसर कितना आ गया थ्री पॉइंट फोर वन थ्री। आगे जाने वही एक्सरसाइज करूंगा तो कुछ फायदा तो है नहीं, तो आगे चलेंगे हिम्मत से। तो फोर्टीन पॉइंट सेवन नाइन वैल्यू आ गई कहाँ की, यहाँ की। अगर मैं कहूँ यहाँ के लिए अब मेरे काम की चीज क्या है फोर्टीन पॉइंट सेवन, और यहाँ के लिए काम की चीज क्या है थ्री पॉइंट जो भी आया था, तो ये फायदा हो सकता है इसकी प्रोबेबिलिटी है पॉइंट सेवन, ये फायदा हो सकता है इसकी प्रोबेबिलिटी है पॉइंट टू, और फिर यहाँ की वैल्यू निकाल लेंगे। याद आ रहा है मैंने जो करवाया था आपको? यस सर, fourteen point seven nine into point seven eight, three point point two two, इसको राउंडेड अप कर लिया और ये आ गया eleven point six nine. It means यहाँ के लिए वैल्यू आ गई इलेवन पॉइंट सिक्स।
ठीक है, करंट मार्केट प्राइस सौ रुपए। अच्छा, एक्सरसाइज प्राइस कितना? 98। अभी भी क्या 98 से ज्यादा 100, तो वैसे तो दो रुपए का फायदा, इंट्रिंसिक वैल्यू दो है। क्या आज एक्सरसाइज नहीं कर सकते? कर सकते, दो रुपए का, पर यार आगे चलेंगे तो ग्यारह रुपया मिलने वाला। तो सर मेरे लिए ऑप्शन का वैल्यू कितना? ग्यारह, जो भी मैक्सिमम होगा। बात समझ, मैं ग्यारह रुपए देने को तैयार। कोई मुझसे बोलेगा कि यार ऑप्शन के लिए पांच रुपए दो, तो मैं पांच रुपए देने को तैयार हूं, हालांकि अभी मुझे दो रुपए का फायदा, लेकिन यार सब कुछ कैलकुलेशन किया, आगे तक का देखा, दो साल तक का, उसका प्रेजेंट वैल्यू निकाला तो ग्यारह रुपए का फायदा है, तो मैं ग्यारह देने को तैयार हूं ना यार। बात समझ में आ रही है? मैक्सिमम ग्यारह। तो this is value of option कितना है? 11.69। ठीक है जी, थोड़ा सा है टेक्निकल टू पीरियड बाइनोमियल पर है, अच्छा है, बस रेगुलर क्लास में पढ़ाने को मिलता ना तो अलग मजा हो, पर रेगुलर क्लास आपकी है नहीं। आगे चलता हूँ जी। और एक क्वेश्चन उठाया था मैंने, अच्छा क्वेश्चन था, और इसलिए उठाया था क्योंकि रिपीट होता है ना यार ये वाला क्वेश्चन, इसी वजह से। देखा, कंसीडर ए टू ईयर कॉल, ये भी टू ईयर वाला है कॉल ऑप्शन। स्ट्राइक प्राइस कितना है? पचास, स्ट्राइक प्राइस है पचास। ऑप्शन कौन सा है? कॉल। तो सर मतलब ये हो गया पचास से ऊपर जाएगा तो exercise. On stock the current price which is also, और एस भी पचास, एस जीरो भी पचास, ठीक। Assume that there are two time period of one year and each year the stock price can move up or down by equal percent, 20% से ऊपर जाएगा या 20% से नीचे जाएगा। रिस्क फ्री रेट है seven six percent. Using binomial option model, calculate the probability of price moving up and also draw a two-step binomial tree showing price and payoff at each node. बना है, ये बना हुआ है पचास, बीस परसेंट अप, बीस परसेंट डाउन, तो ये वन ईयर लेटर आ गया साठ, और साठ से फिर बीस परसेंट अप, बीस परसेंट डाउन, बीस परसेंट अप, बीस परसेंट डाउन। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं? नहीं सर। ये एक साल हो गया और ये कितना साल हो गया सर? ये दो साल। एक्सरसाइज प्राइस कितना है? पचास। किस्मत से जो मार्केट प्राइस है वही एक्सरसाइज प्राइस है, ठीक है।
ठीक है, अब देखिए यहाँ पे ऑफ कितने का, 22, पहले प्रोबेबिलिटी निकाल दे क्या, यस, तो ये तो दिख रहा है 1.20, यू डी कितना दिख रहा है 0.8, तो निकल गया है 0.65, तो 0.65, 0.35, 0.65, 0.35, 0.65, 0.35। ठीक है जी, ठीक है सर, चले आगे। अब सुने बात को, यस। अब यार कितने का पे ऑफ, कॉल ऑप्शन है, प्राइस बढ़ा तो 22 का पे ऑफ, 22 का, अगर 48 हुआ तो ऑप्शन तो लैप्स हो जाएगा, तो 0 का पे ऑफ, तो 22 इंटू पॉइंट सिक्स फाइव और 0 into point three five divided by one point zero six, तो सर ये आ गया 13.49, तो यहाँ नोट 13.49। अब, अब सुनो बेटे सुनो, 50 रुपए, तो अगर यहाँ एक्सरसाइज करें तो कितने का फायदा, 10 का, लेकिन क्वेश्चन में कहीं भी नहीं लिखा है कि अमेरिकन ऑप्शन है कर, क्या मुझे इसको अमेरिकन मानना चाहिए? सर आईसीएआई ने क्या माना, उसने यूरोपियन बनाकर सॉल्व कर लिया, it means अब मुझे यहाँ कोई कंपैरिजन नहीं करना। यहाँ का वैल्यू आ गया 13.49, यहाँ का 0 है 0, तो यहाँ का भी कितना आ गया 0। अब 13.49 इंटू पॉइंट सिक्स फाइव और 0 into point three five divided by one point zero six करो, यहीं खत्म हो गया ये क्वेश्चन। यहाँ का 0 सीधा मल्टीप्लाई कर दिया, आंसर आ गया 1.272। कहीं कैलकुलेशन मिस्टेक हो तो देख लेना, यहाँ कुछ गड़बड़ था सर। बात क्या समझ में आ रही, बात है कि यूरोपियन है तो हम कोई कंपैरिजन नहीं करेंगे कि हम बीच में एक्सरसाइज कर ही नहीं सकते, तो हम बीच वाली बात ही क्यों करें, सीधा लास्ट का फर्स्ट ईयर और फिर वहां से जीरो पीरियड। ठीक है जी। तो बाइनोमियल मॉडल में पहला रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी अप्रोच खत्म किया। बाइनोमियल में पहला पार्ट खत्म हो गया, पहला अप्रोच खत्म हुआ जिसका नाम है रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी अप्रोच। अब हम लोग आगे चल रहे हैं और अब बात करेंगे हम ये क्वेश्चन की जिसका नाम है डेल्टा हेजिंग। डेल्टा हेजिंग की बात कर रहे हैं। डेल्टा हेजिंग के बाद पुट कॉल पैरिटी होगा, पीएसएम होगा और उसके बाद ऑप्शन स्ट्रेटजी। ठीक है जी, तो डेल्टा हेजिंग पे चलते हैं।
चलो जी, चले आ गए, थक गए। तो यहां से स्टार्ट कर रहे हैं, बाइनोमियल खत्म, बाइनोमियल में रिस्क न्यूट्रल खत्म हो गया। अब बात कर रहे हैं हम लोग डेल्टा हेजिंग। सर डेल्टा क्या है, पहले वो ये डेल्टा हेजिंग का क्वेश्चन एकमात्र क्वेश्चन है जो आपको करना है। तो सर डेल्टा हेजिंग है क्या, तो बस ये समझना पड़ेगा ध्यान से। अब मैं जो बोलने जा रहा हूं, मान लो आज शेयर का एक्सरसाइज प्राइस है 510 और आज ही मार्केट प्राइस है, market price, current market price 600, और ऑप्शन कौन सा है, ऑप्शन है कॉल, कॉल ऑप्शन है, तो क्या मैं ऐसा एरो बना सकता हूं? यस, 510 करंट मार्केट प्राइस है 600। तो यार मुझे पक्का पक्का मैंने कॉल ऑप्शन खरीदा, कॉल ऑप्शन खरीदा तो क्या मुझे प्रीमियम देना पड़ेगा? यस। वैसे तो प्रीमियम कितना आएगा एक अनुमान लगा सकते हो सर, इंट्रिंसिक वैल्यू है 90 रुपीज, तो कम से कम 90 रुपीज तो प्रीमियम आएगा, पर एक्चुअल कुछ और हो सकता है और मुझसे 100 रुपए प्रीमियम का मांगा गया। अब सुनना ध्यान से बेटे, मैं जो बोलने जा रहा हूं, मैं आपसे ये बोल रहा हूं कि आज शेयर का मार्केट प्राइस, आज मैंने कॉल ऑप्शन खरीदा, कॉल ऑप्शन खरीदा, जो ऑप्शन है वो इन द मनी है, दिख रहा है इन द मनी, तो मुझे 100 रुपए प्रीमियम का मांगा गया और बदले में मुझे एक रिसिप्ट दे दी गई। और उस रिसिप्ट का फायदा क्या है, उस रिसिप्ट का फायदा क्या है, आज से 3 माह बाद, मैं 3 माह का पीरियड ले रहा हूं, 3 माह बाद वो रिसिप्ट दूंगा और बदले में मुझे पैसे मिल जाएगा, जितना भी मेरा फायदा होगा, और मुझे मालूम है कि शेयर का प्राइस बढ़ेगा। क्या वो रिसिप्ट बेची जा सकती है? यस, यही समझाने की कोशिश कर रहा हूं। ऐसा नहीं है कि वो रिसिप्ट मैं बेच नहीं सकता, वो रिसिप्ट किसी और को बेच सकता हूं और 3 महीने बाद वो पर्सन वो रिसिप्ट जाके पैसे ले सकता है। बस इतनी सी बात। ठीक है सर। सर इसका मतलब यार रिसिप्ट का, हाँ बेटे, ऑप्शन भी खरीदा बेचा जा सकता है पब्लिक के बीच में। ठीक है सर। अब हुआ क्या, हुआ किस्मत देख लो भाई, किस्मत ये हुआ कि शेयर का प्राइस ठीक 2 दिन बाद 700 हो गया। इतना होता नहीं है, मान लो 2 दिन बाद 700 हो गया, 700 हो गया, शेयर का प्राइस बढ़ा, शेयर का प्राइस बढ़ा तो एक पर्सन आया, बोलता आपने रिसिप्ट कितने में खरीदा था? मैंने कहा 100 रुपए में। तो बोले 100 रुपए में मुझे बेच दो। मैंने कहा नहीं नहीं नहीं, नहीं, मेरी खुशी हो रही है कि शेयर का प्राइस बढ़ने से तो मुझे खुशी होगा, और खुशी हो रही तो मैं रिसिप्ट 100 में क्यों बेचूंगा, मैं बेच तो सकता हूं, ऐसा नहीं कि मैं बेच नहीं सकता, पर मैं चलो 100 बढ़ा के मत दो, कम से कम मुझे 150 तो दे दो। बात समझो, जिस रेशियो में शेयर का प्राइस बढ़ता है जरूरी नहीं है रिसिप्ट का वैल्यू भी, रिसिप्ट बोलना अच्छा नहीं लग रहा, ऑप्शन का वैल्यू भी उसी रेशियो में बढ़े। हाँ, लेकिन बढ़ेगा जरूर। तो सर इसका मतलब है कि ये कितने रुपए से बढ़ा, ये 100 रुपए से बढ़ा, तो ये कितने से बढ़ा सर, ये 50 रुपीज से बढ़ा।
सर कहने का मतलब ये हुआ कि शेयर का प्राइस हंड्रेड से बढ़ता है तो ये फिफ्टी से बढ़ता है, तो बताओ इन दोनों के बीच में रिलेशन क्या मैं फिफ्टी डिवाइडेड बाय हंड्रेड कर सकता हूं? और आंसर निकला पॉइंट फाइव। CA Final वाले बच्चे हो आप लोग, CA Final वाले बच्चे हो तो जरा सोच के बताना कि ये पॉइंट फाइव का मतलब क्या है। सर पॉइंट फाइव का मतलब ये हुआ कि शेयर का प्राइस एक रुपए से बढ़ता है तो ऑप्शन का वैल्यू पचास पैसा से बढ़ता है। This is most important, most इसी को डेल्टा बोलते हैं। कॉल ऑप्शन है, शेयर का प्राइस बढ़ने से ऑप्शन का वैल्यू तो बढ़ेगा, कितने से बढ़ेगा? आधे से, हाफ। ठीक है, एक तो ये मीनिंग हो गया डेल्टा, इसको बोलते हैं ऑप्शन डेल्टा, शेयर का ये तो समझ में आ गया। दूसरा, दूसरा जो इंपॉर्टेंट है, दूसरा इंपॉर्टेंट ये है कि यार अब एक मेरे मन में है कि यार और कैसे, इसका मतलब मैं आपसे ये बोल रहा हूं, अब सुनना ध्यान से, अगर मैं, अगर मैं पॉइंट फाइव शेयर खरीद, पॉइंट फाइव शेयर खरीद लूं या फिर एक कॉल खरीद लूं तो क्या मुझे प्रॉफिट एक बराबर आएगा? चाहे शेयर खरीदूं, लेकिन आधा शेयर खरीदूं या एक कॉल खरीदूं, या दोनों में प्रॉफिट बराबर आएगा, पे ऑफ बराबर आएगा? एक बार सोचकर तो देखते हैं, सोचते हैं। मैंने आधा शेयर खरीदा, बेटे हुआ क्या सर ये बताओ, हुआ ऐसे, अब सुनोगे, शेयर का प्राइस 800 हो गया, 800 सर आधा शेयर खरीदा जा सकता है, SFM में सब खरीदते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं। अगर शेयर का प्राइस 800 हो गया तो बताओ मुझे 100 रुपए का फायदा हुआ या मुझे, मुझे पचास, पचास रुपए, क्योंकि मेरे पास तो आधा शेयर है, एक शेयर पे 100 का फायदा है तो आधा शेयर पे मुझे 50 रुपए का फायदा हो, आधा शेयर पर। एक कॉल ऑप्शन है तो मान लो वो कितने से हो गया 200, ये 100 से बढ़ता है तो ये 50 से बढ़ता है, तो यहाँ तो मेरा पूरा की पूरा एक कॉल है ना यार, तो मेरा तो फायदा हो गया। जो रिसिप्ट मैं 150 का बेच रहा था अब तो 200 का बेच दूँगा, तो सर मुझे कितने का फायदा, मुझे भी 50 रुपए का फायदा हो जाएगा। बस पूरे SFM में डेल्टा का मतलब ये है। डेल्टा का दो मीनिंग हो गया, एक मीनिंग ये हुआ कि पॉइंट फाइव का मतलब हो गया कि ये शेयर का भाई एक रुपए से बढ़ता है तो ऑप्शन का वैल्यू कितने से बढ़ता है। दूसरा मीनिंग ये हो गया कि पॉइंट फाइव शेयर बराबर होता है एक कॉल ऑप्शन के, अगर डेल्टा एक कॉल ऑप्शन बराबर point five share, that's it. इसी से रिलेटेड है डेल्टा हेजिंग, और वो है ये। क्वेश्चन नंबर 14 पे आ जाइए जल्दी से, क्वेश्चन नंबर 14 में आपको करवाने जा रहा हूं।
ठीक है, क्वेश्चन नंबर 40 ध्यान से करना, अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आया हुआ है और यही एकमात्र क्वेश्चन है डेल्टा हेजिंग का, तो क्यों छोड़े, कर ही लेते। क्या लिखा जा रहा है, A B limited equity share are presently selling, कितने में बिक रहा है अभी, 500, 500 में शेयर बिक रहा है, शेयर का प्राइस है 500। An investor is interested in purchasing A B limited share, ठीक है, द इन्वेस्टर को लग रहा है, इन्वेस्टर को लग रहा है, इन्वेस्टर का एक्सपेक्टेशन है कि 70% चांस है कि प्राइस बढ़ के कितना हो जाएगा 650, और 30% चांस है कि प्राइस कितना हो जाएगा 450। This is most important. 650 भी हो सकता है, 450 भी हो सकता है, इस बात की प्रोबेबिलिटी कितनी है 0.7 और इस बात की प्रोबेबिलिटी कितनी है 0.3। तो सर प्रोबेबिलिटी तो दे दिया है, तो रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी से हम, अ, ऑप्शन का वैल्यू निकालेंगे? नहीं ना बच्चे, ये जो प्रोबेबिलिटी दिया है ये रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी नहीं है, बस यही बच्चे गलती कर रहे हैं, ये रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी नहीं है, ये इन्वेस्टर सोच रहा है कि यार ये हो सकता है। इसमें रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी अप्रोच से आप क्वेश्चन नहीं करोगे, कर सकते, बन सकता, पर बनाएँगे नहीं क्वेश्चन। तो सर रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी में ये वाला प्रोबेबिलिटी यूज कर ही नहीं सकते, आपको तो निकालना पड़ेगा पी वाले फॉर्मूले से, ठीक है। अभी सर ये दिया क्यों है मुझे भी नहीं मालूम, आगे बढ़े। 3 मंथ फ्रॉम नाउ, ठीक है, there is a call option, call option है on the share, uh, of the firm and that can be exercise only at the end of 3 month, और एक्सरसाइज प्राइस दिया है 550, ये हमारे काम की चीज है, एक्सरसाइज प्राइस दिया है 550, कॉल ऑप्शन है, बढ़ेगा तो फायदा, ओके। मांग क्या रहा है ये देखते हैं, यहाँ से पता लगेगा कि हमसे मांग क्या रहा है, हम तो कुछ भी हवा में नहीं कर सकते ना, बिना पढ़े लिख नहीं सकते कि हमें क्या निकालना। अब पढ़ते requirement, if the investor wants a perfect hedge, perfect hedge का मतलब यार किसी भी टाइप से लॉस नहीं होना चाहिए। What combination of share and option should be selected, this is most important. ये जो शब्द है ना, what combination of share and option should be selected, वो बोल रहा है कि ऑप्शन और शेयर का हमको कॉम्बिनेशन बनाना, जब भी ऐसा बोलेगा परफेक्ट हेज के लिए तो हमें डेल्टा निकालना पड़ेगा, डेल्टा आपको निकालना है। और डेल्टा का अगर देखा जाए फॉर्मूला क्या किया सर, फॉर्मूला ऊपर वाला चेंज मतलब change in value divided by change in price, यही तो है डेल्टा, ठीक है सर। तो देखोगे यहाँ शेयर का प्राइस 650 हो सकता है, 450 भी हो सकता है। आप एक बार कॉल ऑप्शन का पे ऑफ बता सकते हो क्या? यस सर, कॉल ऑप्शन का पे ऑफ वैल्यू सर 650 हुआ, 550 से ऊपर गया तो हमें 100 रुपए मिल सकता है। और यहाँ सर, यहाँ हमें जीरो मिल सकता है, 650 मतलब 100 भी मिल सकता है, 650 हो तो 100 भी मिल सकता है, जीरो भी मिल सकता है। अब और एक बात, वैल्यू का मतलब ऐसा भी तो हो गया, वैल्यू का मतलब जो मुझे मिलेगा वही तो मेरा वैल्यू है। जिस रिसिप्ट से मुझे जो मिलने वाला, रिसिप्ट दूंगा बदले में जो मिलेगा वही तो वैल्यू है। इट मीन्स अगर 650 शेयर का प्राइस हो जाता 650, तो मेरे ऑप्शन की वैल्यू कितनी है 100। अगर शेयर का प्राइस 450 होता है तो मेरे ऑप्शन की वैल्यू क्या है 0। तो क्या डेल्टा निकाल सकते हो? ये चेंज इन प्राइस और यह चेंज इन वैल्यू, मतलब सर 100 माइनस 0 और 650 माइनस 450, तो आंसर आ जाएगा 0.5। ठीक है, दिस इज डेल्टा। 0.5 का मतलब समझ में आता ना? हाँ सर, 0.5 का मतलब हमको रफली ये समझ में आ गया कि 0.5 डेल्टा निकला, वो, अ, सजेशन उसमें है आपके। 0.5 का मैं एक बार मतलब लिख दूं तो आपको बात समझ में जाए। 0.5 का मतलब है सर एक कॉल ऑप्शन बराबर हुआ 0.5 शेयर। यहां तक कोई दिक्कत है क्या? नहीं। पहला पॉइंट अगर खत्म हो गया, लेकिन अभी इसमें बताना है कि आपको क्या खरीदना, शेयर खरीदना है क्या, तो एक स्ट्रेटजी बना रहा है। सुनोगे, स्ट्रेटजी बना रहा है, क्या स्ट्रेटजी बना रहा है? हम एक काम कर देते हैं, हम करते हैं राइट वन कॉल ऑप्शन। हमने कर दिया right one call option. Sir क्यों किया वो मैं समझाऊंगा ना, अभी रुको। तो हमने राइट कर दिया वन कॉल ऑप्शन, मतलब ये हुआ सर सामने वाला ऑप्शन एक्सरसाइज कर सकता है। यस, कब करेगा? जब शेयर का प्राइस बढ़ेगा। तो हमें चिंता है, प्राइस कम होता तो दिक्कत नहीं, पर हमें चिंता किस बात की, प्राइस बढ़ गया तो सामने वाला एक्सरसाइज करेगा, और सामने वाला एक्सरसाइज करेगा, शेयर का प्राइस बढ़ने से मुझे दिक्कत है बस। तो शेयर खरीद के रख लो ना भाई। और हम क्या कर सकते हैं, बाय 0.5 शेयर, राइट कर दीजिए कॉल ऑप्शन। डर बढ़ेगा तो, तो चलो एक काम करते हैं, आधा शेयर खरीद लेते हैं, बात खत्म, टेंशन खत्म हो जाएगा। यहां बच्चों के डाउट्स आ रहे थे, और बच्चों का पहला जो डाउट्स आ रहा था वो ये आ रहा था, सर राइट क्यों कर रहे हैं, हम बाई भी तो करते हैं ना कॉल ऑप्शन, बाई भी कर सकते, कर सकते, उस वो भी एक स्ट्रेटजी। कोई भी स्ट्रेटजी बना लो भाई, आंसर ऑप्शन का वैल्यू यही आएगा। आप राइट भी कर सकते हैं, बाई भी कर सकते हैं, पुट ऑप्शन का भी कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। मैं बाई कॉल ऑप्शन और शॉर्ट सेल वन शेयर करके भी करवा सकता था, आंसर सेम ही आएगा। लेकिन मैं ये क्यों करवा रहा हूं, क्योंकि आईसीएआई ने सिर्फ एक स्ट्रेटजी फॉलो किया, चाहे डेल्टा हेजिंग का कोई भी क्वेश्चन है ये वाला, तो हम भी यही वाला स्ट्रेटजी फॉलो करेंगे।
पॉइंट फाइव डेल्टा निकालने में किसी को कोई दिक्कत है क्या? कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं सर। स्ट्रेटजी क्या बना रहा है? स्ट्रेटजी वही बना रहा है जो आईसीएआई ने बनाया। राइट करेंगे कॉल ऑप्शन, बाई करेंगे पॉइंट फाइव शेयर। यहाँ भी कोई दिक्कत है कि कोई दिक्कत नहीं। पॉइंट नंबर वन पे यही मांगा था, ये आपको लिखना पड़ेगा। पॉइंट नंबर वन खत्म हो गया हमारा। देखें इस तरह से बनाया गया है, फॉर्मूला डाला गया है फॉर परफेक्ट है इन्वेस्टर, ये इन्वेस्टर कर लेना, इन्वेस्टर है, investor should write one call option and, and buy point five share today. ठीक है, मिसप्रिंट है थोड़ा सा, आप ठीक करते हुए चलना यार, इतनी रिक्वेस्ट है बस। ओके सर, इस क्वेश्चन में ज्यादा टाइम लग गया, हाँ क्योंकि मुझे समझाना है ना। अब पॉइंट नंबर टू में क्या बोल रहा, पॉइंट नंबर टू में explain how the investor will be able to maintain identical position regardless of the share price. क्या कह रहा point number two? Point number two ये कह रहा कि भाई ऐसा है कि शेयर का प्राइस 650 भी हो सकता है, बोलो हाँ, 450 भी हो सकता है, हाँ, तो 650 होता है तो कितना कैश फ्लो आएगा, पोजीशन बताइए। अगर 450 होता है तो पोजीशन बताइए। और वो, वो आपसे बोल रहा कि हैज का मतलब ही है कि दोनों में एक जैसा ही कैश फ्लो आएगा। चलो देख लेते हैं। अगर शेयर का प्राइस 650 होता है तो, अगर शेयर का प्राइस 650 होता है तो हमने क्या किया है जरा सोचो। हमने सर राइट किया है, राइट कॉल। एक्सरसाइज प्राइस कितना है भाई? एक्सरसाइज प्राइस शायद 550, ऊपर जाएगा तो सामने वाला एक्सरसाइज करना पड़ेगा, हमें देना पड़ेगा। और हमने क्या खरीदा, पॉइंट फाइव शेयर खरीदा है। तो एक काम करो, पहले शेयर बेचो। शेयर कितने का बिकेगा? 650 का तो एक शेयर है, तो आधा शेयर कितने का बिकेगा? 325 का। और प्राइस बढ़ गया भाई तो सामने वाला कॉल ऑप्शन एक्सरसाइज करेगा तो वो तो हमको देना पड़ेगा, और हमें कितना देना पड़ेगा? 100 देना पड़ेगा। तो टोटल मेरे पास कैश इनफ्लो 225 रुपया आ रहा है। यहां तक ठीक है। मतलब यार 3 महीने बाद मुझे 225 रुपया मिलने वाला है। सर अगर शेयर का प्राइस 450 हो गया तो वो भी देख लेते हैं। अगर 450 हुआ तो शेयर बेचेंगे, 450 का आधा शेयर 225। और क्या कॉल ऑप्शन एक्सरसाइज होगा? नहीं, कॉल ऑप्शन तो लैप्स हो जाएगा क्योंकि प्राइस कम हो गया, सामने वाला आएगा नहीं। तो यहां भी मुझे 225 आएगा। It means point number 2 का काम खत्म हो गया। पॉइंट नंबर 2 यही बोल रहा है कि चाहे 650 प्राइस हो, चाहे जो भी हो, 450 प्राइस हो, आपको किसी भी हालत में 225 मिलेगा, मिलेगा, टेंशन ही खत्म। सर अगर शेयर का प्राइस 700 हो गया तो होगा ही नहीं, दो ही तो पॉसिबल प्राइस है बाइनोमियल के हिसाब से। ठीक है सर, पहला और दूसरे में कोई दिक्कत है क्या? कोई दिक्कत। तीसरा पॉइंट में क्या बोल रहा, if the risk free rate is 5% for 3 months period, What is the value of option at the beginning of the period. अब सुनो क्या पूछ रहा है। अब एक बात तो पक्की है, सुनना बेटे, एक बात तो पक्की है कि मुझे दो सौ पच्चीस रुपए मिलने वाला है कब? तीन महीने बाद। तीन महीने बाद दो सौ पच्चीस मिलने वाला है, ये है मेरा कैश इनफ्लो। पर आज कुछ पैसे लगाना भी तो पड़ेगा, कैसा आउटफ्लो? आज कितना नहीं लगाना पड़ेगा सर? आज शेयर खरीदना पड़ेगा, आधा शेयर। हाँ, आधा शेयर कितने का आएगा? आज शेयर की कीमत कितनी है? पाँच सौ, तो आधा शेयर कितने का आएगा? दो सौ पचास। दो सौ पचास जाएगा। लेकिन सर दो सौ पचास आप सिर्फ आधे शेयर की बात नहीं कर सकते, आपने आज ही के दिन कुछ और कर रखा, आपने राइट किया ना कॉल ऑप्शन, हाँ, तो बदले में आपको कुछ मिलेगा ना प्रीमियम, वो तो माइनस करो यहां से, कितना, वही तो निकालना है। तो माइनस क्या कर दे, एक्स, एक्स की वैल्यू निकाल लेंगे। बस एक समस्या है, ये पैसा कब जा रहा है? आज। ये पैसा कब आने वाला है? तीन महीने बाद। तो प्रेजेंट वैल्यू तो निकालना पड़ेगा। इसका प्रेजेंट वैल्यू जो भी होगा उससे हम एक्स की वैल्यू निकाल लेंगे और एक्स की जो वैल्यू आएगी उतना पैसा हम सामने वाले से ले लेंगे, कम से कम उतना पैसा सामने वाले से ले लेंगे। This is value of option as per delta hedging method. ये यहां करवाया, ठीक है। वन पॉइंट जीरो फाइव यहां था, दस परसेंट है तो उसको हमने यहां ले लिया। जो भी हो मैथमेटिक्स आप देख लेना, आंसर आ रहा थर्टी फाइव पॉइंट सेवन। कोई दिक्कत है कि यहां तक? This is value of option as per delta hedging method. एक बात और बताऊं, अगर आप risk neutral probability approach use करते तो भी आंसर थर्टी फाइव पॉइंट सेवन वन आता, आंसर तो आ जाता, नंबर जीरो मिलता आपको। ये रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी अप्रोच से नहीं करना। तो सर हमें पता कैसे लगेगा? पता कैसे लगेगा? या तो क्वेश्चन बोल दे या ना बोले, पर जहां भी कॉम्बिनेशन बोलेगा ना शेयर और ऑप्शन का, तो आपको डेल्टा हेजिंग ही करना। दूसरा, हमें पता कैसे लगेगा कि राइट करना, आपको हमेशा राइट ही करना, डेल्टा राइट करना कॉल ऑप्शन में डेल्टा हेजिंग, ठीक है। अब ये लास्ट वाला पॉइंट थोड़ा सा संभालना मुश्किल है, पर ध्यान से सुनोगे तो दिक्कत नहीं होगा। इसी में ज्यादा टाइम लग गया इस क्वेश्चन में, एक ही क्वेश्चन है और आने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा है ना, इसलिए मैं थोड़ा डिटेल में समझा रहा था। सुनोगे ध्यान से जी। ऑप्शन की वैल्यू मैंने पहले भी बताया था, ऑप्शन की वैल्यू किसी के भी एंगल से ले लो, चाहे मैं ऑप्शन राइटर हूं तो मैं वसूल करूंगा थर्टी फाइव पॉइंट सेवन, चाहे मैं ऑप्शन होल्डर हूं, ऑप्शन खरीद रहा हूं तो मुझे देना पड़ेगा thirty five point seven one. This is premium, premium देना पड़ेगा कितना? थर्टी फाइव पॉइंट सेवन वन। कब देना पड़ेगा? आज देना पड़ेगा। यहां तक कोई दिक्कत नहीं। अब अब मैं ये सोच रहा हूं, मैंने, मैंने कहा चलो दे देता हूं, मैंने दे दिया 35.71। मैं कौन हूं? इन्वेस्टर। अब शेयर का प्राइस क्या हो सकता है? 600 हो सकता है, या हो सकता है 450 हो सकता है, 650 था ये। यहाँ 100 रुपए का पे ऑफ है और यहाँ जीरो का है, और मेरे अनुमान से, मेरे अनुमान से क्या प्रोबेबिलिटी है? 70% प्रोबेबिलिटी है कि मुझे 100 रुपए का फायदा हो सकता है और 30% प्रोबेबिलिटी है कि जीरो का फायदा हो सकता है। क्या एक्सपेक्टेड प्रॉफिट निकाल सकते हो? अगर मैं आज ऑप्शन खरीद लेता हूं तो मेरे जेब से जाएगा 35.71, पर मेरे जेब में आएगा कितना? 100, 70 रुपए आएगा, 70 आएगा, 70 रुपए आएगा। तो क्या 35.71 लगाकर मुझे 70 रुपए मिलने वाला है फ्यूचर में, तो क्या मेरा एक्सपेक्टेड रिटर्न निकाल सकते हो आराम से? और वो आ गया 96.03%। ठीक, पॉइंट नंबर 4 में वही पूछा था, what is the expected return on the option. ठीक है, यहां कुछ बच्चे का ये कहना था सर कभी आप ऑप्शन राइटर बन जाते हो, कभी आप ऑप्शन होल्डर बन जाते हो, मतलब घर की खेती है यार, कभी भी कुछ भी कर रहे हो। ऐसा नहीं है। चलो अभी तो आपको पूरा फिर टाइम लगेगा ना इसमें यार, तो मैं नहीं करवा सकता, नहीं समझा सकता कि यार चलो ठीक है, यहाँ तक, यहाँ तक कोई दिक्कत है क्या? यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं, लास्ट वाले पॉइंट में दिक्कत होगी तो मैं ना, अ, लाइव आके आपसे बात करूंगा इस मैटर पे। ठीक है, अगर डाउट आता है तो रट लेते तो इससे अच्छी बात हो नहीं सकती। ठीक है जी, दिस इज डेल्टा है जी। कैसा लगा ये क्वेश्चन करके चले जाना, अच्छा क्वेश्चन। बाकी डिटेल में 2-3 घंटे का, 2 घंटे का वीडियो डाला होगा मेरा, तो वो अलग बात है, बाकी आप देख लीजिए। अच्छा, इस बच्चे, इसमें भी डाउट था बच्चों, सर सुनो ना, सुनो ना सर, ये तो 3 महीने का रिटर्न निकला ना, 3 महीने का, हमको तो एनुअलाइज निकालना चाहिए। कहाँ लिखा भाई? बस एक्सपेक्टेड रिटर्न मांगा है। कुछ बच्चे और ज्यादा दिमाग चला के इंटू ट्वेल्व बाई थ्री कर लेते हो, ऐसा कुछ मत कर लेना, दैट्स इट. एनुअलाइज कहीं नहीं पूछा, बस बोल रहा है एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालो। ठीक, ठीक है सर। और भी, और भी हद तो तब होती, कुछ बोलते सर ये तो 70 रुपए मिलेगा 3 महीने बाद, तो उसका प्रेजेंट वैल्यू निकालो। भाई क्यों प्रेजेंट, एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालना ना आपको आता है यार, बेकार बेकार का डाउट निकालो। चलो आगे चले, टॉपिक दिख रहा put call parity, put call parity, put call parity theorem. मैं इसको नहीं पढ़ाता, एक और पढ़ाता भी नहीं था, रेगुलर की बात अलग है, पर अगर मैं कहूँ रिवीजन में, पिछले रिवीजन में मैंने पुट कॉल पैरिटी नहीं करवाया क्योंकि यार इसके क्वेश्चन नहीं है, पर एक क्वेश्चन आ गया था, हालांकि वो पूरी तरह से पुट कॉल पैरिटी का नहीं था, पर आया तो था। ठीक है, इस, इस, इस पर डिपेंड है वो पूरा के पूरा क्वेश्चन, इसलिए मैं पुट कॉल पैरिटी करवाने जा रहा हूँ। बहुत डिटेल नहीं समझाऊंगा, डिटेल समझाने में बहुत टाइम लगेगा, एक क्लास पूरी चाहिए, इसलिए कोशिश करूंगा रटवाने की। और जिन्होंने क्लास देखा उन्हें तो लॉजिक पता है।
पुट कॉल पैरिटी का इक्वेशन है S zero plus P zero is equal to C zero plus present value of exercise price. इसको ही रटवाना है मुझे। इक्वेशन का डेरिवेशन कैसे हुआ वो समझाना थोड़ा सा मुश्किल है, पर मैं कुछ बोलना चाहता हूँ, जरा सुनो। मैं ये सोच रहा हूँ यार शेयर खरीद लेता हूँ। किस उम्मीद से हम शेयर खरीदते? क्योंकि शेयर का प्राइस बढ़ेगा। नहीं, उम्मीद तो यही है ना, हम शेयर क्यों खरीदते? शेयर का प्राइस बढ़ेगा, ठीक है। पर यार एक दिक्कत क्या है मालूम है? शेयर का प्राइस कम हुआ तो, कम हुआ तो कम होने से कैसे फायदा निकालोगे? सब पुट खरीद लो। यस, मैं शेयर खरीद रहा हूं इस उम्मीद से कि शेयर का प्राइस बढ़ेगा, पर शेयर का प्राइस कम हुआ तो चलो ना यार पुट ऑप्शन भी खरीद लेते, वहां से कमा लेंगे। तो हमने इसके प्राइस के गिरने को प्रोटेक्ट कर दिया। प्रोटेक्ट किससे किया? पुट ऑप्शन से। इसका नाम क्या, इस स्ट्रेटजी का नाम है protective put, protective put option, ठीक है। फिर से शेयर सब फिर से छोड़ो, हमको समझ में। दूसरा, दूसरा यार आप कॉल ऑप्शन खरीद लीजिए, बाय कीजिए कॉल, ठीक है, कॉल बाय कर लेंगे। और इसके अलावा एक काम कीजिए, इन दोनों का पे ऑफ एक जैसा है सर, मतलब इसके अलावा और एक काम कीजिए, कुछ पैसा बैंक में जमा कर दीजिए। हालांकि जीरो कूपन बॉन्ड में पैसा लगाना होता, पर आप बैंक समझ लो, कुछ पैसा बैंक में जमा, कुछ मतलब कितना, बोले जो एक्सरसाइज प्राइस है ना उसका प्रेजेंट वैल्यू। ऐसा क्यों करवा रहा हूं ये तो अभी समझाना मुश्किल है, पर मैं इसको, इस इक्वेशन को याद करवाने की कोशिश करूं। दोनों एक बराबर, क्या क्या, शेयर खरीदिए, पुट खरीद लीजिए, या फिर कॉल ऑप्शन खरीदिए और कुछ पैसा बैंक में जमा कर दीजिए। दोनों का ये काम क्यों किया, क्योंकि दोनों का मैं कैश, आज जो पैसा लगने वाला ना, दोनों का मैं बराबर करने की कोशिश करूं, ठीक। इसको बोला जाता है फ्यूडिशरी कॉल, नाम है इसका फ्यूडिशरी कॉल, ठीक, ठीक है, फ्यूडिशरी कॉल लिखा है, यस, फ्यूडिशरी कॉल आपके कॉपी में लिखा होगा, ठीक है सर। ये भी बात समझे। उन लोगों का ये कहना है कि सर कोई पर्सन अगर ये काम करता है और कोई पर्सन दूसरा पर्सन ये काम, दोनों का कैश फ्लो, दोनों का कैश फ्लो चाहे शेयर का प्राइस कुछ भी क्यों ना हो जाए, दोनों का कैश फ्लो एक बराबर आता है, ठीक है।
तो बोले दोनों में जो पैसा लगना चाहिए वो भी तो एक बराबर लगना चाहिए, ठीक है। तो फिर होगा क्या सर, हमें तो वैल्यू निकालना, वैल्यू आपको ये पता रहेगा, आपको ये पता रहेगा, आपको ये पता रहेगा, तो क्या पी जीरो निकाल सकते इक्वेशन में पुट करके आसानी से? कुछ है ही नहीं, ठीक है। अब आगे और बात कर, हमें क्या आ सकता है इसमें से, इसमें से हमें आ सकता आर्बिट्रेज निकालने के। अब वो कैसे, मान लो यहां इन दोनों का कॉस्ट है 200 और इन दोनों का कॉस्ट है 210, तो बोले करना क्या है, अब 200 निकाला इन दोनों का मिलाकर इसका 210, क्योंकि दोनों में पैसा एक जैसा मिलना चाहिए तो दोनों का कॉस्ट भी तो बराबर होना चाहिए, पर इसका कॉस्ट है कम, इसका कॉस्ट है ज्यादा। तो सीधी सीधी बात है, आप एक काम करो, आपको जो सस्ता दिख रहा ना उसे खरीद लीजिए, आप प्रोटेक्टिव पुट को खरीद लीजिए, मतलब शेयर खरीद लीजिए और पुट ऑप्शन खरीद लीजिए, और आप इसको बेच दीजिए जो ज्यादा दिख रहा है, मतलब कॉल ऑप्शन राइट कर दीजिए और इसको आप बोरो कर लीजिए, इस तरह से बोरो कर लीजिए होगा, वो पूरा नहीं मैं समझा रहा। It means अगर ये दोनों बराबर नहीं है, कॉस्ट दोनों का बराबर नहीं है, तो प्रोटेक्टिव पुट खरीद लीजिए, फिड्यूशरी कॉल बेच दीजिए, आपका कितने का प्रॉफिट हो जाएगा, 10 रुपए का प्रॉफिट हो जाएगा और पक्का होगा। इसे बोला जाता है आर्बिट्रेज के। हालांकि बहुत बड़ा प्रोसेस होता है, पर मैं इस उम्मीद से पढ़ा रहा हूं कि वैसे तो नहीं आता है, पर भगवान ना करे चिपका दिया ना क्वेश्चन, तो आप इस लायक तो हो जाओ कि क्वेश्चन बना लो, बस और कुछ नहीं। क्वेश्चन देखते हैं, एग्जांपल देखते हैं, एक एग्जांपल। तो पुट कॉल पैरिटी का equation A zero P zero C zero plus present value of exercise price. इसका नाम क्या बोला था मैंने, प्रोटेक्टिव पुट। इसका नाम क्या बोला था मैंने, फिड्यूशरी कॉल। आगे बढ़ो, एक एग्जांपल लिया है, एग्जांपल से समझने की कोशिश करते हैं। The following table provide the price of option, और यहाँ हमारे काम की चीज है, दो कंपनी दे रखा है, एक्स लिमिटेड और वाई लिमिटेड, और रेट दे रखा है 9%, ठीक। You as a financial planner are required to spot any mispricing in the quotation of option premium and stock price. Mispricing निकालना है। Suppose if find any such mispricing, then how you can take advantage of this pricing position. Sir यहां कहां लिखा है कि हम लोगों को पुट कॉल पैरिटी लगा, जहां कॉल ऑप्शन का प्रीमियम और पुट ऑप्शन का प्रीमियम दोनों दिया है तो आपको पुट कॉल पैरिटी में लगाना पड़ेगा, और मिस प्राइसिंग पूछ रहा है तो आर्बिट्रेज भी करना पड़ेगा। अगर मैं कहता हूं एक्स लिमिटेड, पीरियड कितना है, 4 मंथ, तो 4 मंथ है तो, अ, 9% का कितना जाएगा, 4.5%, ठीक। सबसे पहले एक्स लिमिटेड की बात करें, क्या ई मालूम है? यस। इसका प्रेजेंट वैल्यू, क्या एस जीरो पता है? यस। क्या सी जीरो पता है? क्या पी जीरो पता है? पुट कॉल पैरिटी का इक्वेशन लगा रहा है। इक्वेशन क्या बोलता पुट कॉल पैरिटी का? Sir S zero plus P zero, वही लगा होगा, 160 प्लस 4। दूसरा सी जीरो प्लस सौ का प्रेजेंट वैल्यू, सौ का प्रेजेंट वैल्यू, इन दोनों का डिफरेंस देख लो, कौन सा कम दिख रहा है सर? फिड्यूशरी कॉल कम, तो फिड्यूशरी कॉल क्या करेंगे? बाई करेंगे, और प्रोटेक्टिव पुट क्या करेंगे? बेचेंगे। मिसप्राइजिंग है पॉसिबिलिटी ऑफ आर्बिट्रेज, ठीक है, cost, cost of fiduciary call is less than cost of protective put, hence buy fiduciary call, ये एंड है, एंड सेल प्रोटेक्टिव पुट है, ये पुट बहुत सारे मिस्टेक है, सॉरी। इन दोनों का डिफरेंस निकाल लेना तो ये कहलाएगा आपका आर्बिट्रेज गेन। कैसे निकला, क्या निकला, क्या लॉजिक है, तो प्लीज अभी लॉजिक पे मत जाओ, एग्जाम पास में है यार, और वैसे भी ये आपको कोई करवाता नहीं, मैं करवा रहा हूँ। ऐसी वाई लिमिटेड की बात कर लेते हैं। Y limited, Y limited, Y limited, तीन महीने है तो तीन महीने तो मतलब two point two five percent, S zero सौ प्लस टू और फिर ट्वेंटी सिक्स और अस्सी का प्रेजेंट, वो यहाँ किया होगा सौ प्लस टू, और इन दोनों यहाँ कम क्या दिख रहा है सर? ये वाला कम दिख रहा है, ठीक है, तो जो करना है वो कर लोगे आप, आंसर आ जाएगा टू पॉइंट टू। एग्जाम में आएगा तो इतना भर कर लेना बस, और कुछ मत करना, ठीक है सर। सर आप बोल रहे थे एक क्वेश्चन है, हाँ मैं आपसे ये बोल रहा था एक क्वेश्चन है, वो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। ये क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है सर, और ये क्वेश्चन मैं आपको टेस्ट में भी दिया था, डेरिवेटिव का टेस्ट। अब सुनो इस क्वेश्चन में क्या देखो, the following quotes are available for three month option in respect of share price which is currently traded at तीन सौ दस, मतलब एस जीरो दिया हुआ कितना दिया हुआ थ्री वन जीरो, एक्सरसाइज प्राइस है थ्री हंड्रेड, सी जीरो और P zero. An investor devises a strategy of buying a call, call option खरीद रहे हैं, सेल कर रहे हैं क्या शेयर, सेल का मतलब कौन सा सेल हो जाएगा सर? ये शॉर्ट सेल हो जाएगा। और सेल क्या कर रहा है? Put option, put option sell कर रहे हैं मतलब राइट कर रहे हैं, प्रीमियम मिलेगा। यहाँ तक ठीक। एग्जाम में बच्चे क्या होते हैं, क्योंकि एक्स्ट्रा पढ़ लेते तो भी दिक्कत है। क्या किया था इन, इन बच्चों ने टेस्ट में क्या किया मैं आपको बता रहा हूँ, नाइन्टी परसेंट बच्चों ने टेस्ट में क्या किया, उन्होंने कहा वाओ सर ने तो हमको करवाया है, और सर ने कहा करवाया है तो उन्होंने लगाया S zero plus P zero is equal to C zero. ऐसा भाई क्यों कर रहे हो? स्ट्रेटजी आपको नहीं बनाना है और आपसे आर्बिट्रेज पूछ नहीं रहा है, वो ये कह रहा है कि हम जो बोल रहे हैं वो करो, आप अपने हिसाब से कुछ नहीं कर सकते। It means आपको कॉल ऑप्शन खरीदना है मतलब खरीदना है, ज्यादा दिमाग मत चलाओ, खरीदना है। सर कॉल ऑप्शन खरीदेंगे तो पैसा जाएगा, यस कितना जाएगा? तीस माइनस तीस। सर शॉर्ट सेल करेंगे, शॉर्ट सेल का मतलब समझ रहे हो, उधार लेकर बेचेंगे, पैसा आएगा सर। शॉर्ट सेल करेंगे तो तीन सौ दस आएगा, प्लस तीन सौ दस।
सर पुट ऑप्शन हमने राइट किया तो पैसा आएगा राइट करने से प्लस, तो टोटल हमारे पास कितना पैसा आया, और इससे क्या निकालना आपको, प्रॉफिट लॉस निकालना है। तो टोटल आज हमारे पास कितना पैसा आया, सर शॉर्ट सेल से 310 आया, बीसी आया तो 330 माइनस 30 तो सर 300 हमारे पास आज आ गया है, 300 रुपए आ गया है ये स्ट्रेटजी से। 300 का क्या करोगे आज, 3 महीने बाद 300 रुपए की जरूरत पड़ेगी, आज क्या करोगे सर, बैंक में जमा कर देंगे, और बैंक में जमा करने का रेट है 10% पर एनम, और आपको क्या लेना, आपको यूज करना है ये। बताओ इंस्टीट्यूट हम लोगों को तो बेवकूफ समझता है, हमको मालूम है 10% का 3 महीने का होता है 0.25, तो 1.025 यही आएगा। पर इंस्टीट्यूट को ऐसा लगता है कि चलो बच्चों को बेवकूफ बनाते हैं, और उन्होंने क्या किया, एक 0.25 की भी वैल्यू दे दिया। 0.25 का करेंगे क्या, 0.025 होना चाहिए, हद होती है यार। यहां तक ठीक है। तो पहला काम, पहला काम है जो आपने स्ट्रेटजी बनाया है उसका आप कैश फ्लो आज का निकाल लीजिए, और आज 300 रुपए हमारे पास है, उसका क्या करोगे, उसको इन्वेस्ट कर देंगे 10% के हिसाब से 3 महीने के लिए, ठीक है। अब 3 महीने बाद क्या हो सकता है, 3 महीने बाद क्या हो सकता है, प्राइस कुछ भी हो सकता है, तो अपने मन से कोई भी प्राइस ले लेना, एक ज्यादा लेना एक कम। तो मैंने क्या लिया, मैंने एक ज्यादा लिया एक कम लिया। आप 800 भी ले सकते हो, कुछ भी ले सकते हो, मैंने 700 और 200। और सोचते हैं अब क्या होगा 3 महीने बाद। सबसे पहले जो सौ, पहले जो इन्वेस्टमेंट किया, कितना रुपए बैंक में जमा किया था, 300, विद इंटरेस्ट पैसा मिलेगा, ये मिल गया पैसा, ठीक। दूसरा शॉर्ट सेल किया था तो 3 महीने बाद सामने वाला आएगा, कहेगा भैया मेरा शेयर वापस करो, तो मार्केट से शेयर खरीदना पड़ेगा, चाहे वो शेयर महंगा हो चाहे वो शेयर सस्ता हो, तो मेरे जेब से पैसा जाए, ठीक है यहां तक, ठीक। और इसी के तरह फिर आपने कॉल क्या किया, कॉल क्या किया था, कॉल खरीदा था, कॉल खरीदा था तो शेयर के प्राइस के बढ़ने से, और एक्सरसाइज प्राइस कितना था 300, तो 300 रुपए से बढ़ा तो यहां मुझे पैसा मिलेगा और यहां ऑप्शन लैप्स हो जाएगा। और पुट क्या हुआ था, पुट मैंने राइट किया था तो सामने वाला कॉल पुट ऑप्शन एक्सरसाइज कर लेगा यहां, और 100 रुपए का यहां मुझे देना पड़ेगा। अब दोनों का कैश फ्लो देखो तो दोनों में गेन है, तो आर्बिट्रेज गेन कितना जाएगा 7.5। मैं आपसे यही समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि स्ट्रेटजी आपको नहीं बनाना, स्ट्रेटजी उसने बना दिया है। ठीक, पॉइंट नंबर 2 पूछ रहा क्या आपका पोजीशन चेंज होगा अगर हम स्ट्रेटजी में सेल कर देते, कॉल बाई कर देते, पुट और शेयर, तो अब तो कर लोगे। दूसरा वाला स्ट्रेटजी तो आप लॉस हो जाएगा इसमें। खैर ये करके देखना, पॉइंट नंबर 2 नहीं बनेगा तो मुझसे पूछना।
तो पुट कॉल पैरिटी खत्म। तो पहला बाइनोमियल, बाइनोमियल में दो चीजें करना था, रिस्क न्यूट्रल और, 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 और बोलो डेल्टा हेजिंग। उसके बाद पुट कॉल पैरिटी जो मैं नहीं करवाता हूं पर इस बार करवाया। तीसरा बचा BSM, BSM Black Scholes model. BSM नहीं करते हैं बच्चे, आधे से बच्चे मुझसे बोलते सर बीएसएम छोड़ दे क्या, छोड़ दो, नहीं आता एग्जाम में, मैं भी बोल रहा हूँ नहीं आता, पर जब इतना कर यार पूरा डेरिवेटिव में टाइम बर्बाद कर रहे हो, मान लो एक क्वेश्चन आ गया, कुछ तो करके आओ। तो मेरा ये कहना है कि यार जो क्वेश्चन आ सकता है ऐसा एकमात्र क्वेश्चन बीएसएम का अगर हम कर ले तो समस्या क्या है। तो अब कोई मुझसे ये नहीं पूछेगा बीएसएम करे कि नहीं करे, करना है भाई बीएसएम। बीएसएम मैं थोड़ा बहुत लॉजिक यहां दे रहा हूं, कुछ समझाने की कोशिश कर रहा हूं, आप चिंता मत करो, पर प्लीज बीएसएम करके जाना, ठीक है जी, ठीक है। तो आ जाते बीएसएम, मैं समझा रहा हूं बीएसएम। चलो अब बीएसएम समझते हैं क्या, ये क्या लिखा हुआ है इसको भूल जाओ, ये क्या लिखा मुझे मतलब नहीं, बस मैं जो बोलने जा रहा हूं ठीक से। कॉल एक्सरसाइज प्राइस है 510, ठीक है। कॉल ऑप्शन कब एक्सरसाइज होगा, जब 510 से ऊपर जाएगा। पीरियड है मान लो एक साल, और एक साल बाद प्राइस हो गया छह सौ रुपए, एक साल बाद प्राइस हो गया छह सौ रुपए, कोई दिक्कत है? तो बताओ, अगर मैं कहता हूं बताओ वैल्यू ऑफ ऑप्शन क्या है सर, 600 प्राइस बढ़ा तो नब्बे रुपए, भाई नब्बे, यही तो समझ रहे हैं ना, नाइन्टी रुपीज कैसे निकाला नाइन्टी, ये शेयर का प्राइस है छह सौ माइनस पांच सौ दस, नब्बे रुपए का फायदा, तो नब्बे रुपए ऑप्शन का वैल्यू होगा। पर एक दिक्कत है, हमें प्रीमियम कब देना होता है सर? प्रीमियम तो हमें आज देना होता है, तो शेयर का प्राइस फ्यूचर का हमें थोड़ी मालूम, हमें तो आज का प्राइस लेना पड़ेगा। It means उनका ये कहना है 600 की जगह आप आज का प्राइस ले लीजिए एस जीरो, एस जीरो आज का प्राइस। सर आज का प्राइस सुनो सर, वैसे तो और एक डेफिनेशन है ना कॉल ऑप्शन का, राइट टू बाय, हम शेयर खरीद लेंगे कितने में, 510, और उसको बेच देंगे, यही मतलब होता ना राइट टू बाय, बुक का डेफिनेशन, शेयर खरीद के बेचेंगे, और शेयर हमें में खरीदना है 510 में, पर शेयर कब खरीदना है, एक साल बाद, और उसको बेचोगे कब, एक साल बाद ही, पर हम शेयर का प्राइस आज का ले रहे हैं, और एक्सरसाइज प्राइस कब का ले रहा है, एक साल बाद का, क्योंकि शेयर खरीदोगे तो एक साल बाद ही खरीदोगे, तो आज का प्राइस ले रहे हैं, ये गलत है, लेना चाहिए था एक साल बाद का प्राइस। और एक्सरसाइज प्राइस जब चलो ठीक है हम मतलब इसमें कुछ एडजस्टमेंट करके आज का प्राइस ले लिया, तो ये तो गलत है ना एक्सरसाइज प्राइस, ये तो एक साल बाद का, तो बोले इसका प्रेजेंट वैल्यू ले लेना वन प्लस are. पर बीएसएम में याद रखना कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग ही यूज होगा, बीएसएम में ई पावर आर टी यूज होता है।
ये भी गलत है, ये भी गलत है। शेयर का प्राइस लेना चाहिए बात का, आपने अभी कर लिया। एक्सरसाइज प्राइस भी बात का होना चाहिए, पर आपने उसका प्रेजेंट वैल्यू देखो दिमाग आपका। फिर उनका ये कहना है इसमें कुछ एडजस्टमेंट कर लो जिसका नाम होगा एन डी वन, और इसमें कुछ एडजस्ट कर लो जिसका नाम होगा एन डी टू, बस। और जो आएगा वो क्या आएगा, कॉल ऑप्शन का वैल्यू जाएगा S zero into N D one और ये एन डी टू। समस्या क्या है? समस्या ये है कि डी वन और डी टू निकाले कैसे। ये कुछ नहीं है, ये नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन टेबल को यूज किया जाए। और उन्होंने कहा डी वन निकालने का फॉर्मूला है, ये बच्चों को याद नहीं होता, इसे रटना पड़ता है और लॉजिक समझने में दो घंटे लग जाते हैं। पर सुनो उनका ये क्या बोले, सर हम निकालते थे z और उसमें थे, थे x minus mu divided by standard deviation. वही जेड टेबल के लिए हमें काम करना, हमें उसी का नाम उसने डी वन लिख दिया, बस उसने x को कुछ नाम दिया और x को उन्होंने नाम दिया natural log S zero divided by, और एवरेज को क्या नाम दिया, R plus variance divided by two, और एस डी को एस डी ही लिखा, ठीक। और डी टू का बड़ा सिंपल फॉर्मूला लगाया, D one minus, sir detail में समझना है, सॉरी अभी नहीं समझ सकते, ये याद करना पड़ेगा, अभी नहीं समझ सकता, रिवीजन में। ठीक है जी, चलो बनाए क्वेश्चन, और ये निकल गया तो फिर मैं आपको नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन टेबल देखना समझा दूंगा कोई। तो एकमात्र क्वेश्चन मैंने उठाया है क्वेश्चन नंबर 17, और क्वेश्चन नंबर 17 कहाँ से उठाया है, आपकी एस एम में भी ये क्वेश्चन है, प्रैक्टिस मैनुअल में भी क्वेश्चन, एक बार देख ले। From the following data for certain stock find the value of stock. ये क्या दिया हुआ सर, ये दिया एस जीरो, ये क्या दिया है एक्सरसाइज प्राइस, स्टैंडर्ड डेविएशन दिया है, और मैच्योरिटी पीरियड मतलब टाइम दिया, छह महीने को हम पॉइंट फाइव ईयर्स लिखते हैं, और रेट दिया है कितना परसेंट, बारह परसेंट, और ये कुछ दिया हुआ है यहाँ पॉइंट टू फाइव यहाँ आना चाहिए। ये नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन टेबल को यूज करना है। एरिया दिया है वन टेल, लेफ्ट और राइट। सर इसका क्या यूज होगा वो मैं आपको समझा, साथ में कुछ वैल्यू भी दिया हुआ है तो टेंशन लेने वाली बात। तो पहला काम क्या होगा सर, पहला काम होगा डी वन निकाल लेते हैं और डी टू फिर सोचेंगे क्या करना। तो चलो सबसे पहला काम इनको पुट करके फॉर्मूले में हमने डी वन निकाला, और डी वन आप देख लेना कहीं कैलकुलेशन अगर मिस्टेक हुआ होगा। याद रखना बच्चे जनरली इस क्वेश्चन में कहाँ गलती करते हैं, यहाँ वो छह परसेंट लिख देते हैं, यहाँ छह परसेंट, यहाँ पूरा बारह परसेंट लिखना, क्योंकि अल्टीमेटली ईयर से तो मल्टीप्लाई होना ही, ठीक है। यहाँ पूरा बारह, यहाँ गलती होती है। तो फाइनली आ गया point five eight two zero, इसका नाम क्या है, डी वन। ऐसे डी टू आ गया point two nine eight two, कोई दिक्कत नहीं, ये बिना टेबल के हो नहीं सकता। तो सर इसके लिए हमको टेबल देखना पड़ेगा, और टेबल पॉइंट फाइव एट कितना आया था, फाइव एट टू जीरो, तो zero point five eight two zero देखो किस किस के बीच में, पॉइंट फाइव फाइव और पॉइंट सिक्स जीरो के बीच में है। तो इंटरपोलेशन कर लोगे और इंटरपोलेशन से आप फाइनली निकाल लोगे, तो ये आ गया point two eight four zero. इसको मैं नहीं समझाऊंगा, इसको तो ये तो आपको आता है। अब point two eight zero four आया, point two eight zero four को करोगे क्या, मैं समझा रहा हूं। अब हमें इसके लिए टेबल यूज करना होता है जिसका नाम होता है जेड टेबल, और हमें किधर का एरिया देखना होता है, यहाँ का एरिया देखना होता है, ठीक। It means कभी भी बीएसएम में आपको क्यूमुलेटिव एरिया दिया हो, क्यूमुलेटिव एरिया का ही वैल्यू लिखना है। अगर सर इसका टोटल क्या होता है, ये टेबल का टोटल क्या होता है, टोटल टोटल होता है वन। अगर सर इधर का एरिया दिया है, हमें तो ये चाहिए, तो फिर वन से माइनस करना पड़ेगा। इसको कौन सा एरिया बोला जाता है, टेल एरिया बोला जाता है। चेक करो जो एरिया आपने कैलकुलेट किया है वो लेफ्ट या फिर राइट, मतलब टेल एरिया दिया हो, ये वाला एरिया दिया point two eight zero four, पर हमें तो ये वाला चाहिए, तो फिर इसको वन से माइनस करना पड़ेगा, जो मैंने किया ये आ गया N D one point seven one nine, ठीक है। ऐसे ही काम क्या करोगे, N D two one, N D two निकालोगे point six one seven six, ठीक है। फाइनली फॉर्मूला लगाएंगे और आंसर निकालेंगे थर्टीन पॉइंट नाइन सिक्स। ये क्वेश्चन प्लीज करके चले जाना। खत्म, ऑप्शन प्राइसिंग खत्म हो गया, बेसिक खत्म हो गया। ऑप्शन प्राइसिंग में बाइनोमियल रिस्क न्यूट्रल सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, डेल्टा हेजिंग भी करके चले जाना, बीएसएम का एक क्वेश्चन कर लेना, तो देखा जाए तो कुछ किया ही नहीं। अब थर्ड पॉइंट पार्ट बच, थर्ड पॉइंट बचा हुआ है ऑप्शन का, जिसका नाम है ऑप्शन स्ट्रेटजी।
सर ऑप्शन स्ट्रेटजी बहुत सारी होती हैं, straddle, strangle, strip, strap, bull, bearish, butterfly, condor. Sir exam में नहीं आती है, एग्जाम में कभी भी नहीं आएगी। होता क्या सर? होता कुछ नहीं है। अगर हमें ऐसा लग रहा है कि प्राइस बढ़ने वाला है तो कॉल, प्राइस कम होने वाला है तो पुट। हमें ऐसा लगना रहा कुछ बड़ा होने वाला, बड़ा, बहुत बड़ा कुछ होने वाला, तो क्या करें सर? बड़ा मतलब बढ़ने, बढ़ भी सकता है, कम भी हो सकता है। सर कॉल और पुट दोनों खरीद लेते हैं ना यार, या तो बढ़ेगा तो कॉल एक्सरसाइज करेंगे, पुट जाता है तो जाए, या तो फिर पुट एक्सरसाइज कॉल जाता है तो जाए। तो इस तरह से स्ट्रेटेजी बनाया जाता है। हालाँकि इसका नाम स्ट्रेडल भी हो सकता है, स्ट्रैंगल्स भी हो सकता है। आज तक की हिस्ट्री में कभी नाम नहीं पूछा। हमें क्वेश्चन आते हैं कि आते हैं, पर वो बताकर बना देता है स्ट्रेटजी। आपको क्वेश्चन में भी वही बता देगा कि हमने ये, ये किया भैया, आप नेट पे ऑफ निकाल, ठीक है। इसलिए मैं स्ट्रेटजी लिख तो दिया यहाँ स्ट्रेगल थोड़ा बहुत, पर मैं नहीं, नहीं करवा रहा हूँ। स्ट्रेटजी स्ट्रेडल स्ट्रैंगल्स लिख दिया था मैं बहुत सारे, मैं सिर्फ और सिर्फ एक क्वेश्चन पे आ रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर 23। आप भी आ जाइए क्वेश्चन नंबर। ये क्वेश्चन जो है ये आईसीएआई का फेवरेट क्वेश्चन है। इंस्टीट्यूट इसी क्वेश्चन को घुमा घुमा कर देता है, इसी क्वेश्चन को बार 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 याद रखना। सर ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लिख ले कि हाँ बताओ, पहला क्वेश्चन मैं आपको इंपॉर्टेंट लिख। हम जैसा डेरिवेटिव मुश्किल समझते थे तो भैया मुश्किल वाला पार्ट आता ही नहीं है, क्यों कर रहे हो? जो इजी आता उसको तो कम से कम अच्छे से कर लो। ये क्वेश्चन आपको अच्छे से करना है। कहाँ आया? आरटीपी में 2022 का क्वेश्चन लिया हूं, हालाँकि एग्जाम में कई बार ऐसे क्वेश्चन करे एक बार पढ़ो। मिस्टर पी ने एस्टैब्लिश किया एक spread on the coastal corporation stock. Sir spread क्या होता है? स्प्रेड अलग चीज होती है, स्ट्रेटेजी अलग होती है, पर वहाँ अभी हमारे काम की चीज नहीं है भैया, इस पर फोकस मत करो, इस पर फोकस करो। तो मिस्टर पी आपने क्या किया? बोले हमने परचेस किया है 3 मंथ कॉल ऑप्शन, ठीक है, बाय किया है कॉल। प्रीमियम कितना गया? प्रीमियम जा रहा है सर छह रुपए पचास पैसे। एक्सरसाइज प्राइस कितना? 110। मतलब सर ये वो 110 से ऊपर जाएगा तो एक्सरसाइज होगा, यस। बोले इसके अलावा उसने और एक काम किया, क्या किया? परचेस और एक किया, पुट भी परचेस कर लिया, हद हो गई। बाय किया है पुट, प्रीमियम कितना जा रहा है 10, और ये कितना 90, तो इससे नीचे जाएगा तो एक्सरसाइज, ये तो तब पता है। तो सर उस हिसाब से टोटल मिलाकर हमारे जेब से ये स्ट्रेटेजी बनाने में जा कितना रहा है? हमारे जेब से जा रहा है सोलह रुपए पचास। ठीक है जी, ठीक है।
टोटल मिलाकर। अब आपसे क्या बोल रहा है, बोले अभी सौ रुपए का शेयर बिक रहा है, ये हमारे काम का नहीं। आपको प्रॉफिट और लॉस निकालना, अगर शेयर का प्राइस सौ रुपए ही रहता है तीन महीने बाद, तो सोच समझ के बताओ कॉल एक्सरसाइज होगा कि पुट एक्सरसाइज होगा। कॉल या पुट, एक सौ दस से ऊपर कॉल और नब्बे से ऊपर, नब्बे से नीचे, नाइन्टी से नीचे पुट, ना तो कॉल एक्सरसाइज। तो हुआ क्या, बोले मेरा प्रीमियम चला गया है कितना, सोलह रुपए पचास पैसे का मेरा लॉस हो गया, ना तो कॉल एक्सरसाइज हो रहा ना पुट एक्सरसाइज हो रहा। ठीक, अगर प्राइस सत्तर रुपए हो जाता तो पुट एक्सरसाइज होगा, नब्बे माइनस सत्तर, सर बीस रुपए का ग्रॉस पे ऑफ माइनस सोलह रुपए पचास पैसे कर देंगे, बीस माइनस सोलह रुपए पचास पैसे, तो सर तीन रुपए पचास पैसे का प्रॉफिट। ठीक, तीसरा अगर वन थर्टी एट है तो कॉल एक्सरसाइज हो जाएगा, तो वन थर्टी एट माइनस एक सौ दस, तो ट्वेंटी एट रुपए का ग्रॉस पे ऑफ माइनस सोलह रुपए पचास पैसे, तो सर ग्यारह रुपए पचास पैसे का प्रॉफिट। बस लास्ट में बोले आप एक हजार शेयर लेना, एक शेयर में नहीं एक हजार शेयर में, तो सब में एक हजार से मल्टीप्लाई कर देना, जो भी आए ये उसने किया होगा। पहले में सोलह हजार पांच सौ का लॉस, दूसरे में तीन हजार पांच सौ का प्रॉफिट, और तीसरे में लास्ट में ग्यारह हजार पांच सौ का प्रॉफिट। क्वेश्चन कितने नंबर का आएगा, आठ नंबर का। आपको मिलेंगे कितने, दो नंबर, तीन नंबर। सर क्यों, मैं आपको बता रहा हूं, सच्चाई यही है। CA Final वाले बच्चे लिखना पसंद नहीं करते कि यार पैराग्राफ कौन लिखे यार, बस आप भी जानते हो सच्चाई कि ये दो लाइन में खत्म हो गया। जब हमने कैलकुलेटर में क्वेश्चन खत्म कर दिया तो दो लाइन में खत्म हो जाएगा क्वेश्चन। साहब पैराग्राफ लिखो, पैराग्राफ आप लिखोगे नंबर कैसे मिलेंगे? आंसर सही है, मैं मना नहीं कर रहा हूं, आंसर तो सही है आपका, कुछ था ही नहीं क्वेश्चन में, पर नंबर आठ नंबर का क्वेश्चन है, मिलेंगे तीन। क्यों तीन मिलेंगे? उसकी वजह है कि आप लिखते नहीं हो, प्रेजेंटेशन खराब है आपका, सॉरी। पर प्लीज करो करो करो, लिखो इसको, लिखोगे तो नंबर मिलेगा, नहीं लिखोगे तो नहीं मिलेगा। तो ऑप्शन स्ट्रेटजी खत्म, वाह, बस और कुछ नहीं करना। इसके ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन है, इसको कर लो सफिशिएंट, पर थोड़ा लिख लो, प्रैक्टिस कर लो, कम से कम थोड़ा लिख कर करो। आगे चले, यस। ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, मुझे इसको नहीं करवाना चाहिए। ये क्वेश्चन बिल्कुल गंदा क्वेश्चन, एम्बिगियस क्वेश्चन बोला जाता है इसको, पर पता नहीं इस क्वेश्चन में मेरा दिल आ गया, आ गया ना तो किसी से नहीं बनने वाला, इसलिए करो कि होमवर्क दे दूं, करवा दो सर, करवा दो, चलो। Call and put on the same stock, each of the which exercise price कितना, सिक्सटी।
मार्केट प्राइस दे रखा 55, मार्केट प्राइस ऑफ कॉल दे रखा 9, मार्केट प्राइस ऑफ पुट दे रखा। Calculate the expiration date cash flow, investment value and net profit from. अगर आप कॉल खरीदते हो, राइट करते हो कॉल, बाई करते हो पुट, राइट करते हो पुट। अब समस्या आ गई, शेयर का प्राइस अगर पचास रुपए होता, पचपन होता, साठ होता, पैंसठ होता और सत्तर होता। अब इस क्वेश्चन में सबसे बेकार चीज ये है एक्सपायरेशन डेट कैश फ्लो। मतलब क्या है सर? मतलब सुनो, एक्सरसाइज में बाय कॉल की बात कर रहा हूं, बाय कॉल, कॉल ऑप्शन मतलब साठ रुपए एक्सरसाइज प्राइस है और ये है पचास रुपए। कॉल ऑप्शन का मालूम एक मीनिंग और क्या है? राइट टू बाय। हम शेयर खरीद लेंगे और शेयर कब खरीदेंगे? जब साठ से ऊपर जाएगा, हम शेयर खरीद के मार्केट में बेच देंगे। राइट टू बाय, ऐसा बुक का डेफिनेशन, बुक का डेफिनेशन। तो सर अगर शेयर का प्राइस पचास हुआ तो हम शेयर खरीदेंगे ही नहीं, तो हमारी जेब से कुछ जाएगा कि मैच्योरिटी को हम खरीदेंगे नहीं, बात करता हूं कुछ नहीं जाएगा, तो उसको बोल दिया उसने जीरो। सर अगर 55 हुआ तो भी हम ऑप्शन एक्सरसाइज नहीं करेंगे, शेयर खरीदेंगे नहीं, तो भी कितना जाएगा हमारा? जीरो। सर अगर 60 हुआ तो भी नहीं खरीदेंगे, जीरो। अब सुनो सर, अगर मार्केट में 65 प्राइस हुआ तो खरीदेंगे, कितने में खरीदने का राइट है? साठ, साठ रुपए में खरीदेंगे तो मेरे जेब से साठ जाएगा। सर आएगा भी ना, वो कंसीडर ही नहीं किया भाई, आएगा वो वाला कंसीडर नहीं किया। It means हम जो शेयर खरीदेंगे ना बस उसी को कंसीडर किया, तो कितना जाएगा? साठ। सर मतलब, मतलब कुछ कहना नहीं चाहता, मैं बोल रहा हूं स्टॉक एक्सचेंज से अगर एक्सरसाइज प्राइस से ऊपर गया तो मैं शेयर खरीदूंगा। स्टॉक एक्सचेंज मतलब किसी और से, श्याम से। इसका मतलब यार श्याम बेचेगा शेयर, यस, मतलब अगर आप राइट कर रहे हो तो श्याम के पास पैसा आएगा, यस, और पैसा कब आएगा? जब सामने वाला शेयर ले जाएगा, शेयर ले जाएगा, पैसा दे देगा। बस इस तरह से ये उन्होंने बताया एक्सपायरेशन डेट कैश। दूसरा क्या बोला? Investment value. इन्वेस्टमेंट वैल्यू को मतलब यहां उन्होंने ग्रॉस पे ऑफ निकाला, gross pay off. Sir investment value मतलब ग्रॉस पे ऑफ मतलब मैंने जो ऑप्शन खरीदा है उसकी वैल्यू क्या है, इन्वेस्टमेंट वैल्यू नाम दिया उसने। मैच्योर प्रीमियम को अभी कंसीडर, बिना प्रीमियम के मैच्योरिटी को उसका वैल्यू क्या है, ऐसा बोला, ऐसा मैं रटवा रहा हूं, ये गलत क्वेश्चन है टोटल। और नेट प्रॉफिट का मतलब क्या होता है? नेट पे ऑफ। ये वाला ठीक है, ये वाला भी गलत है, ये वाला भी पर करना पड़ेगा। तो आप कर लीजिएगा इस क्वेश्चन को। इन्वेस्टमेंट वैल्यू मतलब ग्रॉस पे ऑफ निकाल लेना और नेट प्रॉफिट मतलब नेट पे ऑफ हो जाएगा। ये वाला मैंने थोड़ा सा हल्का सा आइडिया।
एक छोटा सा थियरी है, पता नहीं ऐसा क्यों लग रहा है कि एग्जाम में आ सकता है, इसलिए मैं ये करवा रहा हूं। इसके बाद ऑप्शन खत्म हो जाएगा, बात खत्म करेंगे कि यार ऑप्शन जो है, ऑप्शन का वैल्यू किस पर डिपेंड करता है। मैंने आपको एक नाम दिया था जिसका नाम दिया था डेल्टा। डेल्टा का मतलब, डेल्टा का मतलब सर मान लो कॉल ऑप्शन है तो कॉल ऑप्शन में शेयर का प्राइस बढ़ेगा, शेयर का प्राइस बढ़ेगा तो ऑप्शन का वैल्यू भी बढ़ेगा। शेयर के प्राइस के बढ़ने से ऑप्शन के वैल्यू में चेंज होता है और जिस रेट से चेंज होता है उसको बोलते हैं डेल्टा। एक होता है गामा। सर गामा क्या होता है? गामा ऐसे ही बनता ना यार, गामा, हाँ ऐसे ही तो बनता है गामा। सर गामा है क्या? देखा सुनोगे, 500 से 600 हुआ तो यहाँ 100 से 150 हुआ, मतलब ये 100 से, तो यहाँ डेल्टा कितना निकला 0.5। अब ये 600 से 700 हुआ तो ये 150 से मान लो 170 हो गया, या फिर ऐसा समझ लो 150 से 230 हो गए। तो अब की बार 230 माइनस 150, अस्सी रुपए 100, तो ये कितना आ गया? अब की बार डेल्टा चेंज हो गया, पहले डेल्टा था 0.5, अब डेल्टा हो गया 0.3। शेयर के प्राइस के चेंज होने से डेल्टा में जो चेंज होता है उसको बोला जाता है गामा। फिर से शेयर के प्राइस चेंज होने से, शेयर के प्राइस चेंज होने से वैल्यू ऑफ ऑप्शन में चेंज होता है उसको बोलते हैं डेल्टा। शेयर के प्राइस होने से डेल्टा में जिस रेट से चेंज होता है उसको बोलते हैं गामा। ठीक है सर, ये तो बात समझ में है, डेल्टा हो गया। टाइम के एक बात बताओ, हम टाइम वैल्यू भी तो देते हैं, जैसे जैसे टाइम हम ज्यादा पैसे देते हैं, प्रीमियम से ज्यादा पैसे देने की वजह क्या है? एक तो इंट्रिंसिक वैल्यू और एक कौन सा होता है टाइम वैल्यू। टाइम वैल्यू समझ रहे हो ना, क्यों? क्योंकि टाइम ज्यादा है, जैसे जैसे टाइम बीतते जाता है, टाइम बीतते ऑप्शन का वैल्यू कम होता है। तो टाइम के बीतने से जब लास्ट आ जाएगा तो हम जो डिफरेंस है ना वही देंगे बस। टाइम के बीतने से ऑप्शन का वैल्यू कम होता है, उसे क्या बोला जाता है? Theta, T for theta, T for time. Volatility, बहुत ज्यादा वॉलेटिलिटी है तो हम पैसे ज्यादा देंगे, हम चाहते हैं कि फ्लक्चुएट हो, जितना फ्लक्चुएट होगा हम प्रीमियम ज्यादा देंगे। तो वॉलेटिलिटी के चेंज होने से ऑप्शन की वैल्यू में जो चेंज होता है उसको बोला जाता है vega, vega, V for volatility, volatility vega. और रेट ऑफ इंटरेस्ट के चेंज होने से ऑप्शन की वैल्यू में चेंज होता है उसे क्या बोला जाता है? रो। तो ये आपको करना पड़ेगा, डेल्टा, दूसरा क्या बोला था गामा, थीटा, वेगा और रो। 4 नंबर का क्वेश्चन आ सकता है, इसलिए करवाया। ऑप्शन खत्म हो गया। ऑप्शन थोड़ा सा मुश्किल टॉपिक होता है समझाने में, इसलिए ज्यादा टाइम लगा। कोशिश ये रहेगी फ्यूचर जल्दी खत्म हो जाएगा। तो ये था पार्ट नंबर 1। पार्ट नंबर 2 कोशिश करूंगा आज ही अपलोड कर दूं, टेंशन खत्म। ठीक है जी, थैंक यू।